Hi everyone. Hello ji. A very very good morning. A very very good morning to all of you. I am hoping I am clearly audible, I am clearly visible. स्वागत है आप सबका Physics के महाप्रलय क्रैश कोर्स में एक और क्लास, एक और दिन जिसके अंदर हम लोग Physics के एक चैप्टर को बिल्कुल अच्छे से निपटाने वाले हैं। इसका मतलब हम लोग ये वाली क्लास से, सुबह वाली क्लास की हेल्प से सारे के सारे कंसेप्ट्स को क्लियर करने वाले हैं, लेकिन फिर तीन बजे वाली क्लास में हम लोग प्रैक्टिस सेशन की हेल्प से क्वेश्चंस को किस तरीके से सॉल्व किया जाता है, कंसेप्ट्स को किस तरीके से अप्लाई किया जाता है आंसर तक पहुँचने के लिए, वो हम करने वाले हैं। तो बिल्कुल धमाकेदार, बिल्कुल फुल पैकेज Physics का क्रैश कोर्स हमारा महाप्रलय क्रैश कोर्स, जिसके अंदर हम लोग Physics को थर्टी डेज में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए सुबह वाली क्लासेस हो गई जिसके अंदर हम लोग थियरी भी कर रहे हैं, जिसके अंदर हम लोग कुछ क्वेश्चंस भी कर रहे हैं, लेकिन जो मेजर क्वेश्चन प्रैक्टिस है वो तीन बजे वाले सेशन में ही होगी, जहां पर हम S L Arora, H C Verma, D C Pandey, selected previous year questions, selected NCERT example, selected NCERT exercise questions कर रहे हैं, है ना, कि सुबह वाली क्लास में कंसेप्ट्स क्या है वो पता लगे, और फिर, अ, जो दोपहर वाली क्लास है उसे ये पता लगे कि ये जो कंसेप्ट्स हम लोगों ने सीखे हैं इसको अप्लाई किस तरीके से किया जाता है। I am hoping everyone is very very excited for this session, because बच्चों ये जो सेशन है ना, बेसिस बनेगा तुम्हारी मैकेनिक्स का बेसिस बनेगा। अगर मानो तुम्हें vectors नहीं आता है तो तुम्हें बिल्कुल, तुम्हें पूरी मैकेनिक्स नहीं आ रही, मैकेनिक्स का एक भी ऐसा चैप्टर नहीं है जिसमें वेक्टोरिकल नॉलेज नहीं है, तुम्हें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स नहीं आ रही, तुम्हें मैग्नेटिक Physics नहीं आ रही, और अगर तुम्हें मोशन इन वन डायमेंशन नहीं आता तो तुम्हें मोशन इन टू डायमेंशन नहीं आ रहा। और अगर मैं motion in one dimension and motion in two dimension के ऊपर कलेक्टिवली बात करूँ ना, तो ये ए-, एक ऐसा चैप्टर है, मतलब ऐसा कलेक्शन है दो चैप्टर्स का, जहाँ से चार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जहाँ से पांच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मतलब ये आज वाली क्लास और कल वाली क्लास हमारी इतनी इंपॉर्टेंट है कि तुम यहीं से इन दोनों क्लासेस के हेल्प से ही ट्वेंटी मार्क्स को ग्रैब कर सकते हो। तुम लोग बच्चों सिक्सटीन मार्क्स को ग्रैब कर सकते हो। तो motion in one dimension basis बनेगा मोशन इन टू डायमेंशन का, और उसी तरीके से जो vectors है वो बेसिस बनेगा तुम्हारी पूरी की पूरी मैकेनिक्स, पूरी मैग्नेटिक Physics और पूरी की पूरी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का। तो मेरा एम यही रहेगा कि ये वाली क्लास की हेल्प से मैं तुम्हें बिल्कुल अच्छे से समझा दूं कि भाई what are the concepts of the vectors, what are the concepts of motion in, uh, one dimension, है ना। कल वाली सुबह वाली क्लास की हेल्प से बता दूं what are the concepts of motion in two dimension, what are the concepts of projectile motion, circular motion, और तीन बजे वाले सेशन में हम लोग धाड़ धाड़ प्रैक्टिस कर सकें।
ठीक है। अच्छा, अभी जब हमारा कल का प्रैक्टिस सेशन हुआ था ना, तो कुछ बच्चों ने मुझे बोला था कि दी क्वेश्चन नंबर आप बढ़ा दो प्लीज़, कि जो प्रैक्टिस सेशन है वो दो घंटे का करो, एक और आधे घंटे का मत करो, और नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ा दो। तो तुम लोगों ने बोल दिया है, एक टीचर के लिए ये सुनने से ज़्यादा बढ़िया क्या ही होगा कि बच्चा बोल रहा है कि दी और क्वेश्चंस लेके आओ। तो अब आज से जो हमारे प्रैक्टिस सेशंस होंगे बच्चों, वो एक और आधे घंटे के नहीं होंगे, वो हमारे दो घंटे के हुआ करेंगे। इसका मतलब जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है 25% इंक्रीज हो जाएंगे। अगर हम लोगों ने कल वाली क्लास में देख लो, अगर कल वाली क्लास में हम लोगों ने 10 क्वेश्चंस किए हैं तो आज वाली क्लास में हम लोग 13 क्वेश्चंस करेंगे। अगर पिछली क्लास में हम लोगों ने 20 क्वेश्चंस किए हैं, आज वाली क्लास में हम लोग 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्योंकि ये चीज़ तुम लोगों ने बोली है। अल्टीमेटली Physics के महाप्रलय क्रैश कोर्स का एक सिंगल एम ये है, रिजल्ट आना चाहिए, बच्चों को समझ आना चाहिए। अगर वो आधा घंटा एक्स्ट्रा लगाना पड़ रहा है, एक्स्ट्रा भी क्या है, चार और आधे घंटे तो मैंने मांगे ही थे, लेकिन अगर वो आधा घंटा और लगाना पड़ रहा है तुम्हारी, अ, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए, तुम्हें ये बताने के लिए कि क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है, then be it, let us do that. We are a team, एक हम टीम है, हमारा एक कॉमन गोल है और उस कॉमन गोल को अचीव करने के लिए I know तुम भी सब कुछ करोगे और मैं भी सब कुछ करूंगी। ठीक है, जितने भी डीपीपीज हैं बच्चों और क्लास का जो पीडीएफ है तुम लोगों को ये वाले टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगा। अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लो। इसी के ऊपर हमारी Physics खत्म होगी 30 डेज में, इसी के ऊपर 30 प्रैक्टिस सेशंस लगेंगे। ठीक है, और सारे के सारे डीपीपीज और पीडीएफ्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। The link to this Telegram channel is available in the description of the video. ठीक है जी, I am hoping everyone is ready. Shall we begin? सब बच्चे फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे and let me see some hearts in the comment section. देखो यार, you guys have my respect. तुम लोग सुबह 7 बजे उठ रहे हो Physics पढ़ने के लिए, you have my respect. I know you are gonna be doing it right now. अब की बार तुम लोग ये करके ही दिखाओगे, अब की बार तुम लोग Physics के ऊपर जंग को जीत के ही दिखाओगे, क्योंकि तुम सुबह 7 बजे उठ रहे हो, शाम को 7 बजे Physics नहीं कर रहे हो, तब तक मन थक जाता है, सुबह को उठ के पढ़ रहे हो। Let me see some hearts in the comment section, let me see some likes on this session. सब बच्चे लाइक कर देंगे सेशन को। जो हमारा बच्चों 3 बजे वाला सेशन है जिसके अंदर हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, वो वाला लिंक मैंने पिन करवाया हुआ है। और उसी तरीके से जो हर संडे 12 बजे टेस्ट होंगे वो वाला लिंक भी तुम लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। मंडे टू फ्राइडे हमारी क्लासेस होती है, सैटरडे तुम्हें ऑफ मिलेगा और संडे को तुम्हारा टेस्ट होगा। तो ये टेस्ट होगा, अ, अड्डा 247 के ऐप के ऊपर। It is completely free of cost. बस जो तुम्हें लिंक दिखे उस लिंक के ऊपर क्लिक करके, अ, बस एनरोल कर लो। That is it, you don't have to do anything else. तुम एनरोल हो जाओगे, 12 बजे टेस्ट दे देना। ये वाला जो ये संडे होगा उस टेस्ट का सिलेबस हो जाएगा vectors, motion in one dimension, motion in two dimension and units and dimensions.
ठीक है, चलिए जी, तो शुरू करते हैं फिर बच्चों हम लोग आज की इस धमाकेदार क्लास को। I am hoping everyone is ready. ठीक है, शुरू से लेके एंड तक सब बच्चे बैठेंगे और मैं प्रॉमिस करती हूँ आपको vectors भी बिल्कुल अच्छे से समझ आएगा। देखो let me show the slides. Vectors भी अच्छे से समझ आएगा, जिसमें हम लोग स्केलर्स और vectors के बीच में क्या डिफरेंस होता है, vectors को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, vectors के कैसे कंपोनेंट बनाते हैं, यूनिट vectors किस चिड़िया का नाम है, अगर मैं वेक्टर को एक पॉजिटिव नंबर या नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या होता है, वेक्टर को रिजॉल्व कैसे किया जाता है, क्या कोई इजी वे है vectors को ऐड करने का, या फिर हम लोगों को वही फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा जो हमें रटना पड़ता है कि this is the formula whenever we need to add two vectors. Vectorial subtraction क्या होता है, triangular law of vectorial addition क्या होता है, ये मैं तुम लोगों को सब आज की क्लास में बताऊंगी। और ऑब्वियसली बात है क्वेश्चंस भी करेंगे, तुम लोगों ने देखा बीच में क्वेश्चंस भी हैं और एक्सट्रीम क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाएगी हमारे तीन बजे वाले सेशन में। फिर motion in 1D के ऊपर चलेंगे। motion in 1D अगर तुम्हें आ गया ना तो motion in 2D यूं आ जाएगा, क्योंकि जैसे फर्स्ट टॉपिक यहाँ पर डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट है, वहां पर भी first topic distance and displacement है। जैसे यहाँ पर डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट के बाद स्पीड ऑफ वेलोसिटी आता है, वहां पर भी स्पीड और वेलोसिटी आता है। जैसे कि बच्चों यहाँ पर इंस्टेंटेनियस स्पीड इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी आता है, वहां पर भी आता है। जैसे कि यहाँ पर एक्सेलरेशन आता है, वहां पर भी आता है। जैसे यहाँ पर काइनेमेटिक इक्वेशंस आती है, वहां पर काइनेमेटिक इक्वेशंस के इस्तेमाल से सर्कुलर Motion आता है और प्रोजेक्टाइल Motion आता है। और फिर हम लोग यहाँ पर बात करेंगे रिलेटिव Motion के बारे में। ये हमारी जो आज की क्लास है चलने वाली है साढ़े नौ बजे तक, और मैं ये सारी की सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से कंप्लीट करा दूंगी। मेन फोकस रहेगा तुम्हारी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के ऊपर। और अब मैं हमारी आज की इस क्लास की शुरुआत करना चाहूंगी। I am hoping all your queries have been answered. Now I would like your focus and now let us begin with today's class everyone. ठीक है, हाँ जी, let us start. तो देखो, अगर मानो सबसे पहला टॉपिक वेक्टर है, तो तुम्हारा तो यही समझना इंपॉर्टेंट है कि दी ये वेक्टर किस चिड़िया का नाम है। तो मैं तुम्हें बता रही हूँ जनरली कि हमारे पास जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज है ना, जैसे लास्ट वाले क्लास में हम लोगों ने नहीं किया था कि फिजिकल क्वांटिटीज क्या होती हैं, है ना। तो ये जो फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं that are infinite in number, जिसको हम लोग मेजर कर सकते हैं, जैसे फोर्स हो गया, प्रेशर हो गया, वेलोसिटी हो गया, मास हो गया, टाइम हो गया। तो ये जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज है ना, एक्चुअली ये तीन तरीके की होती है। एक होती है टेंसर, जिसके बारे में हमें पढ़ना नहीं है, एक होता है स्केलर और एक होता है वेक्टर। तो हम लोगों को स्केलर और वेक्टर के बारे में पढ़ना है। तो मैं बेसिकली बोल रही हूँ, अगर देखो कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है तो इतना तो हम लोगों ने कल की क्लास में भी सीखा है। कल की क्लास में नहीं आए थे तो भी मैं अच्छे से जानती हूँ, तुम्हें पता है कि मानो अगर मैं फोर्स की बात करूँ तो तुम क्या करते हो, यहाँ पर नंबर लिखते हो और उसके बाद यूनिट लिखते हो, है ना। अगर मानो मैं मास की बात करूँ तो तुम क्या करते हो, यहाँ पर नंबर लिखते हो, यहाँ पर यूनिट लिखते हो। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि अगर मानो उस नंबर की डायरेक्शन हो, अगर मानो उस फिजिकल क्वांटिटी की डायरेक्शन हो तो वो वेक्टर कहलाया जाता है, अगर मानो उसके कोई भी डायरेक्शन नहीं है तो उसको स्केलर कहलाया जाता है। So when I talk about the magnitude, तो मैग्नीट्यूड तो ऑब्वियसली बात है, मैग्नीट्यूड तो दोनों का होगा। देखो जो मैग्नीट्यूड है वो तो वेक्टर का भी होगा, क्योंकि चाहे किसी भी तरीके की फिजिकल क्वांटिटी हो ना, उसका यूनिट है ना, उसका यूनिट और मैग्नीट्यूड तो होता ही है, भले उसका यूनिट यूनिटलेस हो, है ना, भले उसका यूनिट जीरो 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 हो, but whatsoever physical quantity magnitude multiplied by unit होता है। तो मैग्नीट्यूड तो स्केलर का भी होगा, मैग्नीट्यूड तो वेक्टर का भी होगा। बात बस ये है बच्चों कि जो स्केलर है ना, स्केलर की कोई डायरेक्शन नहीं होती, लेकिन vectors की डायरेक्शन होती है। If I have to give you an example, तो देखो जो, जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी की डायरेक्शन है। तुम अगर बोल रहे हो कि यार हमारी गाड़ी की वेलोसिटी चार मीटर पर सेकेंड है, गलत स्टेटमेंट है। वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है। तुम बोलोगे हमारी गाड़ी चार मीटर पर सेकेंड से इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, मतलब हमारी गाड़ी की वेलोसिटी चार मीटर पर सेकेंड की इस डायरेक्शन में है। अगर तुम बोलो फोर्स दो न्यूटन का है, वो तुम्हारा इनकम्प्लीट स्टेटमेंट है। तुम बोलोगे कि दो न्यूटन का फोर्स है जो इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो ये जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज हैं, अ, जिनका मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है, जैसे कि बच्चों वेलोसिटी हो गया या फिर फोर्स हो गया या फिर मानो एक्सेलरेशन हो गया, ये सारी ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज है जिनकी डायरेक्शन है। फिर ऐसे भी फिजिकल क्वांटिटीज होती है जिनकी डायरेक्शन होती है। कमेंट सेक्शन में इंटरेक्शन चाहिए मुझे, जैसे कि अगर मानो मैं मास की बात करूँ, मास का तो कोई डायरेक्शन नहीं है। अगर वॉल्यूम की बात करूँ, इसका कोई डायरेक्शन नहीं है, है ना। या फिर मानो अगर मैं प्रेशर की बात करूँ, इसका कोई डायरेक्शन नहीं है। मानो मैं टेम्परेचर की बात करूँ, इसका कोई डायरेक्शन नहीं है। तो जिन फिजिकल क्वांटिटीज़ का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन है वो वेक्टर है। उसी तरीके से जिन फिजिकल क्वांटिटीज़ का मैग्नीट्यूड तो है, क्योंकि वो तो फिजिकल क्वांटिटीज़ का होता ही है, लेकिन डायरेक्शन नहीं है, वो स्केलर है। अब मैं तुम्हें ये बोल रही हूँ कि यार अगर मानो डायरेक्शन है तो ऑब्वियस सी बात है फिर हम उनको नॉर्मली ऐड क्यों करेंगे। जैसे कि देखो मैं बच्चों स्केलर्स को तो नॉर्मली ऐड कर सकती हूँ, तुम खुद देखो, मानो अगर मैं बोलूँ कि भाई ये एक बैग है, यहाँ पर ना एक सेब है, सेब के एक, अ, मतलब एक सेब का मास है दस के जी, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है अगर मानो मैं यहाँ पर दो सेब रखूँ तो टोटल मास बीस के जी आ गया, अगर तीन सेब रखूँ तो तीस के जी आ गया, चार सेब रखूँ तो चालीस के जी आ गया। तो मैं बोल सकती हूँ यार कि जो जिन फिजिकल क्वांटिटीज़ का मैग्नीट्यूड होता है लेकिन डायरेक्शन नहीं होती, उन क्वांटिटीज़ के साथ डील करना सबसे ज़्यादा ईजी है। उन क्वांटिटीज़ के साथ डील करना सबसे ज़्यादा ईजी है, which is why electric potential and capacitance is a comparatively easy chapter than electric charges and fields. तो जो भी स्केलर क्वांटिटीज़ होती है उनको हम लोग नॉर्मली ऐड करते हैं। नॉर्मली ऐड करने का मतलब जिस तरीके से हम लोग एल्जेब्रिक एडिशन करते हैं, वन प्लस टू थ्री हो गया ऑलवेज, थ्री प्लस फोर सेवन हो गया ऑलवेज, अ, या फिर सेवन प्लस टेन सेवनटीन हो गया ऑलवेज। लेकिन मानो अगर मैं यहाँ पर वेक्टर क्वांटिटीज़ की बात करूँ तो vectors की तो डायरेक्शन होती है। जैसे कि मानो तुम्हारा, तुम यहाँ पर इस तरीके से बैठे हो, तुम्हारा दोस्त यहाँ पर धक्का दे तुम्हें दस न्यूटन से, यहाँ पर दूसरा दोस्त भी धक्का दे दस न्यूटन से, तुम नहीं हिलोगे। तुम अपने स्कूल में एक बार तो ऐसे बैठे होगे ना जहाँ पर यहाँ से भी धक्का दस न्यूटन का आ रहा हो, यहाँ से भी धक्का दस न्यूटन का आ रहा हो, जब एक ही बेंच पे तीन दोस्त बैठे हैं तो तुम इसी तरीके से रहोगे ना, तो तुम यहाँ पर खिसकोगे ना तो तुम यहाँ पर खिसकोगे। तो नॉर्मल एडिशन तो नहीं हो रही है। देखो नॉर्मल एडिशन तो नहीं हो रही है क्योंकि अ, अगर मैं टेन प्लस टेन कर दूं तो तुम्हारे ऊपर तो ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स लगा है, तो तुम किसी डायरेक्शन में तो जाने चाहिए, लेकिन तुम तो किसी भी डायरेक्शन में नहीं जा रहे हो। तो ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जिनका मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है, इनको हम लोग नॉर्मली ऐड नहीं करते बच्चों, इनको हम लोग वेक्टोरिकली ऐड करते हैं। किस तरीके से वेक्टोरिकली ऐड करते हैं उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन अभी के लिए I am hoping that the general sense of scalars and vectors is clear. Obviously बात है, there are infinite examples of scalars, there are infinite examples of vectors. आपको फोकस करना है बिल्कुल कंसेप्ट पे। यहाँ पर इस क्लास का एम है तुम्हारी कंसेप्चुअल क्लैरिटी। तो जिनकी, जिनका मैग्नीट्यूड है लेकिन डायरेक्शन नहीं है उनको मैं नॉर्मली ऐड करूंगी, लेकिन जिनका मैग्नीट्यूड और जिनकी डायरेक्शन है उनको मैं नॉर्मली ऐड नहीं करूंगी, उनको मैं वेक्टोरिकली ऐड करूंगी। तो अभी ना तो हमारा ये वाला जो टॉपिक है वो टेंसर्स को समझने के लिए है, ना ही स्केलर्स को समझने के लिए, हमें समझना है vectors. तो vectors के ऊपर आते हुए एक एक करके vectors को पत्ता गोभी के पत्तों की तरह खोलेंगे। जैसे कि सबसे पहले वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है कि दी माना फोर्स एक वेक्टर है, लेकिन मानो अगर मुझे एक पीस ऑफ पेपर पे बनाना हो कि राइट हैंड साइड के ऊपर फोर्स लग रहा है चार न्यूटन का, तो मैं कैसे बनाऊंगी? तो वो हम एरो से बनाते हैं, ठीक है। डायग्राम में कभी भी तुम लोगों को वेक्टर को रिप्रेजेंट करना हो तो तुम लोग एरो के हेल्प से रिप्रेजेंट करोगे, जिसके अंदर इसको तुम लोग बोल दोगे टेल ऑफ द वेक्टर, इसको तुम लोग बोल दोगे हेड ऑफ द वेक्टर। तो ऑब्वियसली बात है जो हेड ऑफ द वेक्टर है वो तुम लोगों को क्या दे रहा होगा, वेक्टर की डायरेक्शन दे रहा होगा। जैसे कि मानो मैं बोलूँ कि एक वेक्टर इस डायरेक्शन में है, तो मैं तुम्हें ये बोल रही हूँ कि ये क्या मेरे पास आ गया, ये देखो ये मेरे पास टेल आ गया, ठीक है, और ये मेरे पास क्या आ गया, हेड आ गया। तो मैंने तुम्हें बता दिया कि जो हेड ऑफ द एरो है वो डायरेक्शन को सिग्निफाई करता है, और उसी तरीके से जो लेंथ ऑफ द एरो है वो मैग्नीट्यूड को सिग्निफाई करता है। क्लास के दौरान कोई भी बच्चा नोट्स नहीं बनाएगा, ठीक है ना। क्लास के दौरान नोट्स नहीं बनाने, तुम्हें क्लास के नोट्स मिल जाएंगे जैसे क्लास खत्म हो जाती है टेलीग्राम चैनल के ऊपर, जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। आपको सिर्फ क्लास में सुनना है, आपको सिर्फ Physics विजुअलाइज करनी है, आपको सिर्फ अपने कंसेप्ट्स क्लियर करने हैं। So this is what I am talking about. क्या बोला मैंने कि अगर मानो मैं एक एरो की हेल्प से वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, तो ये तो दी हमें समझ आया कि जो, जो ये हेड है, है ना, ये जो इस तरीके से पॉइंटी नेचर है एरो का, वो हमें बताता है वेक्टर किस डायरेक्शन में है। लेकिन ये आपने क्या बोला है, तो तुम मुझे खुद बताओ, थोड़ा सा सोचना।
तुम यहाँ पर खड़े हो, मैं तुम्हें बोलूं तुम्हारे दोस्त ने इतना फोर्स लगाया है और तुम्हारे दोस्त ने इतना फोर्स लगाया है, तो ऑब्वियसली बात है सबकॉन्शियसली भी तुम लोग यही सोच रहे होगे कि यार यहाँ पर बड़ा फोर्स लगा है। तो वो जो बड़ा फोर्स होता है या फिर जो छोटा फोर्स होता है डायरेक्शन से एसोसिएटेड नहीं होता, वो बड़ा फोर्स या फिर छोटा फोर्स मैग्नीट्यूड से एसोसिएटेड होता है, जिसकी वजह से हम लोग बोलते हैं कि अगर मानो मैं वेक्टर को ये वाले एरो से रिप्रेजेंट करूँ तो इसकी जो लेंथ है, ऐसा नहीं कि चार मीटर की लेंथ है तो चार न्यूटन का वेक्टर है, नहीं, कंसेप्ट क्लियर कीजिए। रिलेटिव स्टेट में मतलब दो vectors को अगर मैं कंपेयर करने लगूं तो जिस वेक्टर की जितनी ज्यादा बड़ी लेंथ उसका मैग्नीट्यूड उतना ही ज्यादा। कि मानो अगर ये वाले, ये वाला वेक्टर चार के मैग्नीट्यूड का है, सो विदाउट एनी डाउट ये वाला जो वेक्टर है पांच के, चार से बड़े मैग्नीट्यूड का होगा, ये वाला जो वेक्टर है चार से बड़े मैग्नीट्यूड का होगा, ये वाला जो वेक्टर है चार से बड़े मैग्नीट्यूड का होगा। क्योंकि डायरेक्शन का मैग्नीट्यूड से कोई लेना देना नहीं है, मैग्नीट्यूड का डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं है। तो अभी हम लोग सिर्फ बात कर रहे हैं कि हम लोग डायग्राम में वेक्टर को किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। अब अगर मैं बात करूं कि हम लोग मैथमेटिक्स में, मतलब मानो जब मैं मैथमेटिकल फॉर्मूला लिख रही हूँ तो उसमें वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, तो बस उस फिजिकल क्वांटिटी के ऊपर ना ऐसे एरो बना देना। जैसे कि देखो मैं ना, मुझे अच्छे से पता है मास वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, तो मैं मास के ऊपर इस तरीके से कभी भी एरो नहीं बना सकती, क्योंकि मैं ये बोल रही हूँ कि मास की डायरेक्शन है लेकिन मास की कोई डायरेक्शन नहीं होती। मैं बच्चों वॉल्यूम के ऊपर इस तरीके से वेक्टर का साइन नहीं बना सकती क्योंकि वॉल्यूम की कोई डायरेक्शन नहीं होती। But when I talk about the force, force की डायरेक्शन होती है। When I, when we talk about the acceleration, acceleration की डायरेक्शन होती है। When we talk about the momentum, momentum की डायरेक्शन होती है। तो कभी भी डायग्राम में रिप्रेजेंट करना हो तो एरो से रिप्रेजेंट करेंगे, और कभी भी मानो अगर तुम्हें मैथमेटिकल इक्वेशन, इक्वेशन में रिप्रेजेंट करना हो तो तुम इस तरीके से रिप्रेजेंट करोगे कि मानो मैं बोल रही हूँ वेक्टर ए, तो तुम लोगों ने इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया कि ये ए है और उसके ऊपर आ गया वेक्टर, कि ये ए का वेक्टर है, ठीक है। अब मैं बच्चों तुम लोगों को यहाँ पर ये बोल रही हूँ कि वेक्टर के दो कंपोनेंट्स होते हैं and we have just had this discussion. अभी हम लोगों ने बात की है कि वेक्टर के दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है उसकी डायरेक्शन और एक होता है उसका मैग्नीट्यूड। मैं बोल रही हूँ उसका दोनों का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं है। जैसे कि मानो अगर मैं बोलूँ कि यार एक एग्जाम को क्लियर करने के लिए तुम्हारा एक तो ए सब्जेक्ट अच्छा होना चाहिए और बी सब्जेक्ट अच्छा होना चाहिए, इसका मतलब जब दोनों अच्छे हैं तो ही तुम्हारा क्लियर होगा, वरना नहीं होगा, है कि नहीं? जब दोनों अच्छे होंगे तभी तुम्हारा क्लियर होगा, वरना वो नहीं क्लियर होगा। उसी तरीके से एक वेक्टर के दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है मैग्नीट्यूड, एक होता है डायरेक्शन। तो जब ये दोनों सेम है तभी तुम दो vectors को सेम बोल पाओगे, वरना तुम लोग दो vectors को सेम नहीं बोल पाओगे।
Do you understand me? जैसे कि, अ, जिन बच्चों ने काइनेमेटिक्स किया हुआ है तो हम लोग ये बोलते हैं कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी चेंज करती है, जबकि मानो यहाँ पर वेलोसिटी ऐसे 5 मीटर पर सेकंड की हो गई, यहाँ पर वेलोसिटी ऐसे 5 मीटर पर सेकंड की हो गई। ये कल करेंगे, अभी जिन बच्चों ने किया हुआ है उसके बारे में बात कर रही हूँ, उनसे बात कर रही हूँ, ये 5 मीटर पर सेकंड हो गई। सो वाई डू वी से कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के अंदर वेलोसिटी चेंज हो रही है? क्योंकि एक वेक्टर सिर्फ और सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड नहीं है, एक वेक्टर जितना उसका मैग्नीट्यूड है उतना ही उसकी डायरेक्शन भी है। तो भले ही हम लोग यहाँ पर मानते हैं कि भाई जो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड है वो सेम रह रहा है, लेकिन वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हो रही है। तो अगर एक वेक्टर का या तो सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड चेंज हो, या फिर सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन चेंज हो, या फिर दोनों चेंज हो, तो मैं बोल दूंगी वेक्टर में चेंज आ रहा है। तो दो कंपोनेंट होते हैं, अ, वेक्टर के, एक हो जाता है मैग्नीट्यूड, एक हो जाता है डायरेक्शन। देखो अभी इनको, इसको रिप्रेजेंट किस तरीके से किया जाता है बच्चों। जैसे कि मानो मैं बोलूं कि भाई ये मेरे पास ए वेक्टर है, तो ए वेक्टर को अगर मुझे मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करना हो तो ऐसे रिप्रेजेंट करूंगी। ये कंसेप्ट नहीं है, You already know what is magnitude, everyone. Just because I have denoted it in this way does not mean I have complicated the concept for you. तुम्हारे दिमाग में जो मैग्नीट्यूड, जब मैं मैग्नीट्यूड बोलती हूँ और मैग्नीट्यूड आता है तो वही मैग्नीट्यूड का मतलब यहाँ पर भी है, बस उसकी मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन ये है। तो मैथमेटिकली कभी भी मुझे मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करना हो तो मैं ऐसे कर दूंगी, और मैथमेटिकली मुझे कभी भी डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करना है तो मैं वेक्टर को टोपी पहना दूंगी कि मानो मुझे बताना है कि भाई ये मोमेंटम का वेक्टर है, अगर मानो मैं मोमेंटम के वेक्टर की डायरेक्शन को लिख, लिखना चाहूँ एक इक्वेशन में, तो उस इक्वेशन, तो उसको मैं ऐसे लिखूंगी। अगर मानो एक इक्वेशन में मैं फोर्स की डायरेक्शन को लिखना चाहूँ तो मैं उसको इस तरीके से लिख सकती हूँ। इन्हीं को यूनिट vectors बोला जाता है। एक एक करके हम सारी चीजें निपटाएंगे। तुम देख लो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट हो रहा है, जैसे यूनिट्स एंड डायमेंशन स्टार्ट हुआ था वैसे ही हम लोग vectors की भी शुरुआत कर रहे हैं। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि वेक्टर के दो कंपोनेंट हो गए, एक हो गया उसका मैग्नीट्यूड, एक हो गया उसकी डायरेक्शन। तो ये समझने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि एक वेक्टर हो जाता है उसका मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाइड बाय उसकी डायरेक्शन। बच्चों के बिल्कुल इस तरीके से दिमाग घूम जाता है जैसे ये वाली इक्वेशन आती है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। हमारे फर्स्ट पेज से हम लोगों ने शुरू किया है कि वेक्टर हो जाता है मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाइड बाय डायरेक्शन। तो वेक्टर का रिप्रेजेंटेशन ये है, उसके मैग्नीट्यूड का रिप्रेजेंटेशन ये है और उसकी डायरेक्शन का रिप्रेजेंटेशन ये है, है ना। तो अभी सबसे पहले ना इस डायरेक्शन को समझते हैं, क्योंकि मैग्नीट्यूड तो नंबर है, मैग्नीट्यूड में किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मानो अगर मैं बोलूं 6 न्यूटन का फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, अरे भाई किसी भी डायरेक्शन में लग रहा हो, जैसे ही मैंने बोला 6 मतलब 6 उसका मैग्नीट्यूड है। It is about understanding this direction कि यार दी ये वाला डायरेक्शन वाली चीज़ ना हमारे थोड़ा सा दिमाग के ऊपर से गई, तो थोड़ा सा आप इसके ऊपर एम्फसाइज कीजिए और वो मैं अभी करने वाली हूँ।
देखो कितनी जेन्युइन है ये चीज़ है, मैं बिल्कुल इसको दाल चावल बनाना चाहती हूँ तुम लोगों के लिए ताकि तुम्हारे कंसेप्ट्स बिल्कुल स्ट्रांग हो जाए। अगर मानो मैं तुम्हें बोलूँ बच्चों कि भाई मेरे पास ना इस तरीके से एक बैग है और इस बैग के अंदर ना पाँच रुपए हैं, ठीक है, इस बैग के अंदर पाँच रुपए हैं, मतलब एक रुप-, एक रुपए का सिक्का, एक रुपए का सिक्का, एक रुपए का सिक्का, एक रुपए का सिक्का, एक रुपए का सिक्का है। तो मैं बोल दूंगी कि यार अगर मैं मानूं तो मैं बोलूं कि यार ये वाले पाँच रुपए किस तरीके से प्रेजेंट है, तो तुम बोलोगे दी एक रुपए हैं, फिर एक रुपए हैं, फिर एक रुपए हैं, फिर एक रुपए हैं, फिर एक रुपए हैं, यही बोलोगे ना। मानो अगर एक बच्चे के थ्री ट्वेंटी मार्क्स आ जाए बायो में, है ना, वन एटी मार्क्स आ जाए फिजिक्स में, one eighty marks let us assume कि केमिस्ट्री में आ जाए, तो ये तुम्हारे टोटल कितने होंगे, सिक्स एटी मार्क्स हो गए। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि अगर मैं उनसे पूछूं कि भाई तेरे सिक्स ए, सिक्स एटी मार्क्स कैसे आए हैं, तो वो सिक्स एटी को अपने इंडिविजुअल कंपोनेंट्स में बताएगा। वो बोलेगा कि यार देख फिजिक्स में इतने हैं, केमिस्ट्री में इतने हैं, बायो में इतने हैं। तो ये स्केलर्स हैं। तो मैं बोल रही हूँ कि अगर कोई कंसेप्ट तुम्हें स्केलर में आता है, I know वो थोड़ा सा मॉडिफाई हो जाता है वेक्टर में, लेकिन डिफिकल्ट नहीं होता। अब मानो मुझे वेक्टर को तोड़ना हो तो ऑब्वियसली बात है मैं डायरेक्शन को भी कंसिडर करूंगी। Let us assume मैं बोलूंगी भाई ये वाली डायरेक्शन में तीन के मैग्नीट्यूड का वेक्टर है। मानो मैं तुम्हें बोलूं कि इस डायरेक्शन में तीन के मैग्नीट्यूड का वेक्टर है, तो मैं इसको कंपोनेंट्स में नहीं तोड़ सकती। मैं ऐसे नहीं बोल सकती यहाँ पर आ गया एक के मैग्नीट्यूड का वेक्टर, यहाँ पर आ गया एक के मैग्नीट्यूड का वेक्टर, यहाँ पर आ गया एक के मैग्नीट्यूड का वेक्टर, तीनों ने बना दिया तीन के मैग्नीट्यूड का वेक्टर। कि ये आ गया वन के मैग्नीट्यूड का एक ही डायरेक्शन में, ये मेरे पास आ गया वन के मैग्नीट्यूड का एक ही डायरेक्शन में, ये मेरे पास आ गया वन के मैग्नीट्यूड का एक ही डायरेक्शन में। और जब मैं इन तीनों को ऐड कर दूं तब बन जाता है तीन के मैग्नीट्यूड का एक ही डायरेक्शन में। That is it. This is known as resolution of a vector. हमें कॉम्प्लेक्स करना ही नहीं है। देखो अभी हम क्या कर रहे हैं, vectors को उसके कंपोनेंट्स में तोड़ रहे हैं। एक और बार देखो नीचे वाला एग्जाम्पल देखना। मानो मैं तुम्हें बोलूं कि भाई इस डायरेक्शन में बी का वेक्टर है और बी का मैग्नीट्यूड पांच का है, तो इसमें क्या बड़ी बात हो गई कि मैं ये बोलना चाहती हूँ कि भाई एक तो इस डायरेक्शन में हो गया एक के मैग्नीट्यूड का बी की डायरेक्शन में, एक दोबारा से इस डायरेक्शन में हो गया एक के मैग्नीट्यूड का बी की डायरेक्शन में, दोबारा से एक के मैग्नीट्यूड का बी की डायरेक्शन में, दोबारा से देखो एक के मैग्नीट्यूड का बी की डायरेक्शन में, दोबारा से एक के मैग्नीट्यूड का बी की डायरेक्शन में। और जब मैं बच्चों इन सारे के सारे वेक्टर्स को जोड़ दूं तब बनता है पांच के मैग्नीट्यूड का बी की डायरेक्शन में। तो तुम ये देख पा रहे हो, ये जो तुम डायरेक्शन बोल रहे हो ना, that is a unit vector. देखिए that is a unit vector. How do I make it complex? मैं तुम्हें भाई स्टेटमेंट्स में लेके ही नहीं जाना चाहती हूँ, सब डायग्राम में है, वेक्टर सिर्फ और सिर्फ डायग्राम में है। ये देखिए, तो तुम ये जो इस तरीके से बना रहे हो ना, इन्हीं को यूनिट वेक्टर बोला जाता है।
तुम्हें कोई एग्जामिनर ये नहीं बोलेगा कि बताओ एस एल अरोरा में यूनिट वेक्टर की डेफिनेशन क्या है, नहीं पता हमें डेफिनेशन क्या है यूनिट वेक्टर की एस एल अरोरा में, लेकिन हम आपको बता सकते हैं यूनिट वेक्टर क्या है। तो ये जो तुम लोग vectors देख रहे हो, ध्यान दीजिएगा, ये जो तुम लोग vectors देख रहे हो जिनका मैग्नीट्यूड वन का है, ठीक है, और जो डायरेक्शन को सिग्निफाई कर रहे हैं, जो क्या कर रहे हैं, डायरेक्शन को सिग्निफाई कर रहे हैं, इन्हीं को यूनिट वेक्टर बोला जाता है। तो यहाँ पर मैं बोल सकती हूँ what is this, this is unit vector of A. English में मत फंसना बच्चों, what is this, this is the unit vector of A. A का यूनिट वेक्टर मतलब ए की डायरेक्शन में एक के मैग्नीट्यूड का वेक्टर। सो यूनिट vectors वो vectors होते हैं जिनके मैग्नेट, जिनका मैग्नीट्यूड वन का होता है, जिसकी हेल्प से हम लोग डायरेक्शन ऑफ द वेक्टर को सिग्निफाई करते हैं। अब जैसे कि मानो किसी बच्चे के दिमाग में आ रहा है कि दी इस, इसको हम लोग एक और तरीके से तो तोड़ सकते हैं कि यहाँ पर मैं ले लूँ दो के मैग्नीट्यूड का एक ही डायरेक्शन में, फिर यहाँ पर मैं ले लूँ एक के मैग्नीट्यूड का एक ही डायरेक्शन में। और बिल्कुल सही बात है तुम्हारी, बिल्कुल you can also do that. अभी बस म-, मेरा इंटेंशन तुम लोगों को यूनिट वेक्टर समझाना है, इसलिए मैं उसको एक के मैग्नीट्यूड में तोड़ रही हूँ, क्योंकि दो के मैग्नीट्यूड का वेक्टर कभी भी यूनिट वेक्टर नहीं होता। तुम देखो ना, यूनिट वेक्टर एक ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड यूनिटी है, एक ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड वन है। तो यूनिट vectors ऐसे vectors होते हैं जो वन के मैग्नीट्यूड के होते हैं, जिसकी हेल्प से हम लोग सिर्फ डायरेक्शन को सिग्निफाई करते हैं। ऑब्वियसली बात है, जीवन में या फिर यूनिवर्स में इन्फानाइट डायरेक्शंस हैं, so there are infinite unit vectors, there are infinite unit vectors ना। मानो मैं बोलूँ कि बी का वेक्टर ऐसे है, मानो मैं तुम्हें बोलूँ सी का वेक्टर ऐसे है, मानो मैं तुम्हें बोलूँ डी का वेक्टर ऐसे है, तो ऑब्वियस सी बात है बी का यूनिट वेक्टर आ गया इस डायरेक्शन में, डी का यूनिट वेक्टर आ गया इस डायरेक्शन में, सी का यूनिट वेक्टर आ गया इस डायरेक्शन में। So there are infinite directions, there are infinite unit vectors. बात बस इतनी सी है बच्चों कि, अ, देखना, बात बस इतनी सी है कि तुम्हें एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस वाले यूनिट vectors के बारे में स्पेशली पता होना चाहिए। देखो, this is very logical. Whenever you have a problem to solve, you make it easier for you to solve the problem. जैसे कि मानो अगर तुम्हें अच्छे से पता है कि भाई तुम्हें Physics करनी है, ठीक है, तुम्हें Physics समझनी है, तुम्हें अब की बार Physics अपनी स्ट्रेंथन करनी है, तो हम लोगों ने क्या किया, सुबह क्लासेस लगा ली। So we made it easier for us to understand physics by conducting the classes in the morning. वैसे मैं तुम्हें बोल रही हूँ डायरेक्शंस तो इन्फानाइट है, लेकिन अभी क्लास इलेवेंथ में ही तो vectors इंट्रोड्यूस हुआ है, तो अभी से थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटीज में जाएँगे कि इस डायरेक्शन में ये रिप्रेजेंट होती है, इस डायरेक्शन में ये रिप्रेजेंटेशन होती है। हमें समझना है सिर्फ एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस को। Understood? There are infinite unit ve-, vectors because there are infinite directions. But if we focus just on the x axis, y axis and z axis as per your syllabus, तो इन यूनिट vectors को स्पेशल नाम दे दिया गया है कि मानो जो यूनिट वेक्टर, देखना ये जितने भी vectors वन के मैग्नीट्यूड के हैं और x की डायरेक्शन में हैं, उनको आई कैप से डिनोट किया जाता है।
सिर्फ रिप्रेजेंटेशन है। ये जितने भी vectors वन के मैग्नीट्यूड के एक्स की डायरेक्शन में होते हैं उनको आई कैप से डिनोट किया जाता है। अगर मानो बच्चों ये मेरे पास वन के मैग्नीट्यूड के नेगेटिव एक्स की डायरेक्शन में है तो ऑब्वियस सी बात है उसको मैं नेगेटिव आई कैप से रिप्रेजेंट करूंगी। उसी तरीके से एक स्पेशल रिप्रेजेंटेशन है उन vectors का जो वन के मैग्नीट्यूड के हैं और वो है बच्चों हमारे वाई की डायरेक्शन में। इसको जे कैप से रिप्रेजेंट किया जाता है। एक यूनिट वेक्टर जिसका वन का यूनिट वेक्टर का तो वन का ही मैग्नीट्यूड होगा, लेकिन एक ऐसा यूनिट वेक्टर जो जे जो वाई के डायरेक्शन में है उसको जे कैप से रिप्रेजेंट किया जाता है, और एक ऐसा यूनिट वेक्टर जो इस तरीके से नेगेटिव वाई के डायरेक्शन में है उसको नेगेटिव जे से रिप्रेजेंट किया जाता है। ध्यान देना, एक ऐसा यूनिट वेक्टर जो वन के मैग्नीट्यूड का है जेड की डायरेक्शन में उसको के से डिनोट किया जाता है। ऑब्वियसली बात है कैप, कैप की हेल्प से हम लोग डायरेक्शन को सिग्निफाई करते हैं। और उसी तरीके से एक ऐसा वेक्टर जो वन के मैग्नीट्यूड का है लेकिन नेगेटिव एक्स की नेगेटिव जेड की डायरेक्शन में है उसको नेगेटिव के कैप से डिनोट किया जाता है। जब तक vectors नहीं खत्म हो रहा तुम्हें पूरी कहानी कभी नहीं समझ आएगी। ये वो वाला टॉपिक नहीं है जिसके अंदर हम लोग हम लोगों ने जैसे कि लास्ट वाली क्लास में हम लोगों ने एरर्स वगैरह पढ़ लिया, फिर हम डायमेंशनल एनालिसिस पे गए, तो एरर की अंडरस्टैंडिंग के ऊपर बेस्ड डायमेंशनल एनालिसिस नहीं था ना। यहाँ पर ऐसा नहीं है vectors के सिनेरियो में, जब तक वेक्टर चलेगा तब तक तुम्हें यूनिट वेक्टर समझ आ रहा है, तब तक तुम्हें कंपोनेंट समझ आ रहा है, तब तक तुम्हें रिप्रेजेंटेशन समझ आ रही है। तो बिल्कुल बिल्कुल सुनते जाना, तुम्हारा गोला जो है जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक जाना चाहिए। तो मैंने क्या बोला, there are infinite directions, I need the interaction everyone, और अच्छे से इंटरैक्ट करेंगे। तो मैंने बोला there are infinite directions, so there are infinite unit vectors, but for our sake we are going to represent only the vectors with specific, with specific, with special denotations that are in the x direction, y direction and z direction. जैसे कि तुम लोग यहाँ पर देख लो, ठीक है। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूं कि यार ये वेक्टर को बनाओ, मैंने तुम्हें बोला कि एक वेक्टर है a vector which is four i का, इस वेक्टर को बनाओ कैसे बनेगा, तो कॉम्प्लेक्स नहीं करना है हमें। तुम देखो ये चार के मैग्नीट्यूड का है और एक्स की डायरेक्शन में है, तुम देखो ना इसका मतलब क्या, इसका मतलब चार बार आई कैप आएगा, तो चार बार आई कैप को ले आओ। ये देखो एक बार मैं आई कैप को ले आई, ये देखो एक बार आई कैप को ले आई, ये देखो एक बार आई कैप को ले आई, ये देखो एक, एक और बार आई कैप को ले आई। देखिए एक बार, तो ये मेरे पास बन गया फोर आई कैप। आपने मुझे बोला फोर आई कैप को ड्रॉ करो, ये लो मैंने फोर आई कैप को ड्रॉ कर दिया। अब मानो मैं तुम्हें बोलूं माइनस टू जे कैप को ड्रॉ करो, तो इसका मतलब समझो बच्चों, डिकोड करो। वेक्टर हमेशा मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाइड बाय डायरेक्शन होता है, मैग्नीट्यूड कभी नेगेटिव नहीं होता। मैग्नीट्यूड एक नंबर है, वो हमेशा पॉजिटिव होगा, चाहे वो पॉजिटिव जीरो पॉइंट वन हो या फिर वो पॉजिटिव हंड्रेड हो, magnitude is always in positive. Negative और पॉजिटिव हमेशा डायरेक्शन से एसोसिएटेड होता है। जैसे कि मानो अगर आप मुझे बोलो कि B vector negative two J cap है, इसका मतलब मैग्नीट्यूड दो का है और डायरेक्शन नेगेटिव जे कैप है।
इसका मतलब क्या, दो बार नेगेटिव जे कैप आएगा। तो ये मेरे पास आ गया एक बार नेगेटिव जे कैप, ये मेरे पास आ गया एक बार नेगेटिव जे कैप। अब ये जो वेक्टर बना है वो आ गया मेरे पास two times of negative J cap, जिसको मैं इस तरीके से नेगेटिव टू जे कैप की टर्म्स में भी लिख सकती हूँ। Vector has not, uh, magnitude has nothing to do with the direction, direction has nothing to do with the magnitude. दोनों को लिंक करने की बिल्कुल भी कोशिश मत करना, वरना घूमते रहोगे, ठीक है। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि जो मैग्नीट्यूड है it is always a number. वो तो ये नंबर हमें बताता है कि यूनिट वेक्टर कितनी बार आ रहा है। जैसे कि यहाँ पर फोर आई कैप था, तो इससे हमें पता लगा कि आई कैप चार बार आ रहा है। यहाँ पर नेगेटिव टू जे कैप था, तो हमें पता लगा कि नेगेटिव जे कैप दो बार आ रहा है। So this is what I am talking about. Here two and four are what? They are the magnitudes. Magnitudes are represented by numbers. और यहाँ पर जो आई कैप है या फिर यहाँ पर जो नेगेटिव जे कैप है, they are signifying the direction. Such vectors that have the magnitude of one and signifies the direction are unit vectors. इससे ऊपर कुछ नहीं है, यही यूनिट वेक्टर है, इन्हीं को यूनिट वेक्टर बोला जाता है। तो अब मानो अगर मैं थोड़ा सा और इस चीज को समझाने की कोशिश करूं, है ना, तो मैंने अभी तुम्हें क्या बोला, मैंने अभी तक तुम्हें ये समझाया कि भाई देखो ये जो हमारे वेक्टर है इसके दो कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है। एक आ जाता है इसका मैग्नीट्यूड, ध्यान दीजिएगा, एक मेरे पास क्या आ जाता है, एक मेरे पास आ जाता है मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड हमेशा एक नंबर होगा, ठीक है, वो कोई भी नंबर हो सकता है, वो नंबर वन हो सकता है, वो नंबर वन बाई टू हो सकता है, वो नंबर थ्री बाई फोर हो सकता है, वो नंबर हंड्रेड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, थाउजेंड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है नंबर। तो ये हमेशा नंबर होगा, it will not be in minus. Magnitude is a number which is greater than zero. अब अगर मानो मैं डायरेक्शन की बात करूं तो डायरेक्शन को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं यूनिट वेक्टर की हेल्प से। ये यूनिट वेक्टर पॉजिटिव की डायरेक्शन में भी हो सकता है और नेगेटिव की डायरेक्शन में भी हो सकता है। जैसे कि इसी चीज को मैं समझाना चाहती हूँ ये वाले पॉइंट से कि क्या होगा अगर मानो मैं एक वेक्टर को पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई करूँ या फिर नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करूँ। जैसे कि मानो let us take an example, example के पर्सपेक्टिव से चलेंगे। मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई मेरे पास ऑलरेडी एक वेक्टर था टू आई कैप, ठीक है, मैंने उसको मल्टीप्लाई कर दिया पॉजिटिव के नंबर से, लेट अस अज्यूम मैंने उसको तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये मेरे पास आ जाएगा three times of two I cap. और बाद में हम लोग क्या करते हैं, उसको एक नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये लो नेगेटिव थ्री से अब की बार मैंने मल्टीप्लाई कर दिया टू आई कैप को। लेट अस अज्यूम कि मैंने भाई ये इस तरीके से कर दिया, तो तुम देखो ना ये बेसिक मल्टीप्लिकेशन नहीं है, ये मेरे पास आ गया सिक्स आई कैप, ये मेरे पास आ गया negative six I cap, magnitude आ गया छह का, डायरेक्शन आ गई आई कैप, मैग्नीट्यूड आ गया छह का, डायरेक्शन आ गई नेगेटिव आई कैप।
ये रटने वाली बातें नहीं होती। अगर आप ये भूल जाए ना तो आप सिंपल मल्टीप्लिकेशन कीजिए। What is this? 3 multiplied by 2 i cap, 6 i cap. What is negative 3 multiplied by 2 i cap? It is negative 6 i cap. तो मैंने तुम्हें यही तो बोल रही हूँ कि मा-, कि वेक्टर में एक मैग्नीट्यूड होता है, एक डायरेक्शन होती है, दोनों को रिलेट मत करो। मैग्नीट्यूड नंबर होता है, नंबर उठा लो, नंबर 6 का है, बचा हुआ डायरेक्शन है, आई कैप डायरेक्शन है। नंबर उठा लो 6, 6 का मैग्नीट्यूड है, बचा हुआ डायरेक्शन है, नेगेटिव आई कैप डायरेक्शन है। So basically what I want to say is whether I multiply if that if I am multiplying it with a positive number, मैंने डायरेक्शन तो नहीं छेड़ी, मैग्नीट्यूड तो दोनों में चेंज होगा। देखो मैग्नीट्यूड तो दोनों में चेंज होगा, दोनों सिनेरियोज में तुम लोग देख पा रहे हो magnitude is increasing by a factor of 3। पहले मैग्नीट्यूड 2 था, फिर चाहे मैं 3 से मल्टीप्लाई करूँ या नेगेटिव 3 से मल्टीप्लाई करूँ, मुझे नंबर पे फोकस करना है, तो मैग्नीट्यूड तो 3 से इंक्रीज हो रहा है। But what is important to understand is, अगर मानो मैं उसको पॉजिटिव नंबर से ही मल्टीप्लाई कर रही हूँ, I am not changing the direction, direction यहाँ पर हमारे वेक्टर की सेम रहेगी। कंक्लूजन है ये, तुम देख लो। पहले था मेरे पास 2 आई कैप, तो ये लो I cap I cap 2 I cap, फिर है 6 आई कैप, तो I cap I cap I cap I cap I cap I cap, KD direction change. ये आ गया मेरे पास पहले जो वेक्टर था, ये आ गया मेरे पास बाद में जो वेक्टर था, इन दोनों की तो नहीं है डायरेक्शन चेंज, इन दोनों, ये दोनों तो बिल्कुल सेम है। अब की बार मानो पहले 2 आई कैप था, तो देखो पहले इस तरीके से I cap I cap 2 I cap था, अब 6 बार नेगेटिव आई कैप है, negative I cap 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 negative I cap, देख पा रहे हैं? तो यहाँ पर डायरेक्शन क्या हो गई, यहाँ पर डायरेक्शन चेंज हो गई। तो मैं बेसिकली ये डिस्कशन क्यों कर रही हूँ, मैं ऐसा कौन सा कंसेप्ट है, ठीक है, जो मैं तुम्हारा क्लियर करना चाहती हूँ, वो ये है बच्चों कि नेगेटिव पॉजिटिव, नेगेटिव पॉजिटिव हमेशा डायरेक्शन से एसोसिएटेड होंगे, नंबर मैग्नीट्यूड से एसोसिएटेड होगा। In both the scenarios the magnitude is increasing by a factor of 3, ठीक है। लेकिन अगर मानो उसके साथ मैं नेगेटिव लेके आ रही हूँ तो डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। तुम समझे कि अगर मानो 6 आई कैप, या फिर मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ 6 ए कैप इस डायरेक्शन में है, so without any doubt negative 6 A cap इस डायरेक्शन में होगा। अगर मानो फॉर एग्जाम्पल मैं तुम्हें बोलूं 3 पी कैप इस डायरेक्शन में है, so without any doubt negative 3 P cap इस डायरेक्शन में होगा। अगर मानो मैं तुम्हें बोलूं क्यू कैप इस डायरेक्शन में है, so without any doubt negative Q cap इस डायरेक्शन में होगा। तो नेगेटिव जो है वो क्या करता है, डायरेक्शन को छेड़ता है। नेगेटिव का कोई भी मैग्नीट्यूड से लेना देना नहीं है, नंबर का मैग्नीट्यूड से लेना देना है, पॉजिटिव और नेगेटिव का डायरेक्शन से लेना देना है।
तो अभी मैंने तुम लोगों को ब-, बताया कि किस तरीके से तुम लोग Vectors को कंपोनेंट्स में तोड़ सकते हो, है कि नहीं। और अगर मानो मैं उन सारे के सारे कंपोनेंट्स को ऐड कर दूं तो मुझे दोबारा से वही वेक्टर मिल जाता है। जैसे कि देखना, मानो मैं तुम्हें बोलूं कि भाई ये मेरे पास ना इस तरीके से ए वेक्टर था, तो मैं इसको बहुत तरीकों से तोड़ सकती हूँ। अभी हमारा जितना भी डिस्कशन था वो हमारी कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए था कि भाई यूनिट वेक्टर होते क्या हैं। अब हम लोग इसी नॉलेज के ऊपर रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर के ऊपर जा रहे हैं कि यार वेक्टर को जरूरी थोड़ी मैं वन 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 में तोड़ूं। मानो मैं तुम्हें बोलूं कि पांच रुपयों को, रुपयों को तोड़ो, जरूरी थोड़ी तुम one plus one plus one plus one plus one में तोड़ो। क्या पता तुम ये बोलो कि दी हमारे पास एक तो दो रुपए का सिक्का है, तीन हमारे पास एक रुपए के सिक्के हैं। ऐसा भी हो सकता है कि दो हमारे पास दो रुपए के सिक्के हैं, एक मेरे पास एक रुपए का सिक्का है। ऐसा भी हो सकता है एक हमारे पास दो रुपए का सिक्का है, एक हमारे पास तीन रुपए का सिक्का है। और बात तुम्हारी बिल्कुल सही होगी कि यार तोड़ा तो किसी भी फॉर्मेट में जा सकता है ना, there is no, uh, rules to आप किन किन फॉर्म्स में तोड़ सकते हैं, तोड़ तो हम किसी भी तरीके से सकते हैं। और तुम्हारी बात बिल्कुल सी ठीक है। देखो अगर मानो ए का वेक्टर ऐसे है तो इसका मतलब क्या कि ये वेक्टर यहाँ से शुरू होके यहाँ पर खत्म हो रहा है, तो आप इसको कितने भी कंपोनेंट्स में तोड़िए, बस स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट सेम होना चाहिए। जैसे कि मानो आप इसको ऐसे दो कंपोनेंट में तोड़ रहे हैं, एक आ गया ये वाला कंपोनेंट, एक आ गया ये वाला कंपोनेंट, दोनों ऐड होके ए ही देंगे तुम्हें। ये देखो अगर मानो मैं इसको ए वन से रिप्रेजेंट करूं और इसको मैं ए टू से रिप्रेजेंट करूं, तो मैं बोल रही हूँ कि जब तुम ए वन और ए टू को वेक्टोरिकली ऐड करोगे ना तो तुम्हें ए का वेक्टर ही मिलेगा। मानो मैं इसको एक और तरीके से, अ, दूसरी तरीके से तोड़ूं, अब के बाद मैं इसको ऐसे तोड़ रही हूँ तो नहीं तोड़ सकती, मैं बिल्कुल तोड़ सकती हूँ। तुम देखो ना इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट सेम ही तो है। तो अब की बार मैंने ए को तोड़ा, एक तो इस वेक्टर में मानो इसको मैंने बी वन रिप्रेजेंट कर दिया, इसको मैंने बी टू रिप्रेजेंट कर दिया, इसको मैंने बी थ्री रिप्रेजेंट कर दिया। तो मैं बोल रही हूँ कि है तो मेरा इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट सेम ही ना, तो क्या हुआ अगर मैंने उसको तीन टुकड़ों में तोड़ दिया। अब भी जब मैं इन तीन टुकड़ों को ऐड करूंगी, because मेरा इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम है, तो ये तीनों के तीनों टुकड़े ऐड करके मुझे ए का वेक्टर ही देंगे। मैं तो इसको अब की बार देखना बच्चों, मैं इसको छह कंपोनेंट्स में तोड़ूंगी। एक कंपोनेंट ऐसे आया, एक कंपोनेंट ऐसे आया, एक कंपोनेंट ऐसे आया, एक कंपोनेंट ऐसे आया, एक कंपोनेंट ऐसे, एक कंपोनेंट ऐसे, एक कंपोनेंट ऐसे, एक कंपोनेंट ऐसे, कोई फर्क नहीं पैंदा। You can resolve a vectors into infinite components. You can resolve a vector in infinite ways. देखना, मानो मैं इसको बोल दूं सी वन, इसको बोल दूं सी टू, इसको बोल दूं सी थ्री, इसको बोल दूं मैं सी फोर, इसको बोल दूं मैं सी फाइव, इसको बोल दूं मैं सी सिक्स, इसको बोल दूं मैं, अ, सी सेवन और इसको मैं बोल दूं सी एट।
तो अब भी जब मैं सी वन को सी टू से, फिर सी थ्री से, फिर सी फोर से, फिर सी फाइव से, फिर सी सिक्स से, फिर सी सेवन से, फिर सी एट से जब मैं ऐड करूंगी ना, तो दोबारा से मुझे एक ही वेक्टर मिलेगा जो कि है A vector. So what I am saying is, like I made a point earlier in the slides that there are infinite directions. So because there are infinite directions, you can resolve a vector in infinite ways. Because there are infinite directions, so there are infinite unit vectors. Now I want to make a point that you can resolve a vector into in infinite numbers of ways and you can resolve the vector in infinite components. बात बस बताऊं, बताऊं कितनी है? बात बस इतनी है कि जैसे कि there are infinite directions, but to make things easier for all of us, we only talk about the x axis, y axis and z axis. उसी तरीके से because we can, uh, uh, resolve a vector in infinite ways, in infinite numbers, for making things easier for all of us, we can, we will always resolve it into perpendicular components. The reason being कि perpendicular components को add करने के लिए हमें सिर्फ पाइथागोरस लगाना पड़ता है। समझे? तुम देखो ना, मैं तो इस वेक्टर को किसी भी तरीके से रिजॉल्व कर सकती हूँ। बात बस ये है कि परपेंडिकुलर Vectors को अगर मैं कभी भी वेक्टोरिकली ऐड करूँ ना, तो मुझे सिर्फ और सिर्फ पाइथागोरस लगाना पड़ता है। तो ऑब्वियसली बात है, फिर मैं वही करना चाहूंगी ना, मैं नहीं याद करना चाहती कि रिजल्टेंट का square it is equal to A का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos of theta. मानो मैं भूल जाऊं एग्जाम में, so I should not be able to solve. क्यों भाई, I should be able to solve. So because it is extremely easy, तुम्हें सिर्फ बेसिक पाइथागोरस लगानी है जब भी दो Vectors परपेंडिकुलर हो। इसलिए सबसे बेस्ट होता है कि अगर तुम्हें कभी भी वेक्टर को रिजॉल्व करना हो, परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करो। जैसे कि देखना, मानो ये मेरे पास ए का वेक्टर है, तो मैं इसको परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजॉल्व कर लूंगी। एक ले लूंगी जो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में है, एक ले लूंगी जो वाई एक्सिस की डायरेक्शन में है। इसका मैग्नीट्यूड आ गया ए एक्स, डायरेक्शन आ गई एक आई कैप। इसका मैग्नीट्यूड आ गया ए वाई, डायरेक्शन आ गई जे कैप। तो ये आ गया ए वेक्टर का वो वाला कंपोनेंट जो एक्स की डायरेक्शन में है, ये आ गया ए वेक्टर का वो वाला कंपोनेंट जो वाई की डायरेक्शन में है। तो ऑब्वियस सी बात है, I can say ना कि भाई मैंने वेक्टर को दो कंपोनेंट्स में तोड़ा है, तो जब मैं इन दोनों कंपोनेंट्स को ऐड कर दूंगी तो मुझे ए का वेक्टर मिल जाएगा। बात बस इतनी सी है कि because यहाँ पर ए एक्स और ए वाई इस तरीके से परपेंडिकुलर है, तो इनको ऐड करने के लिए मुझे सिर्फ और सिर्फ सिंपल पाइथागोरस लगाना है कि अगर मानो मुझे ए का मैग्नीट्यूड निकालना हो, मैग्नीट्यूड की टर्म्स में, कि मानो अगर मुझे ए का मैग्नीट्यूड निकालना हो तो मुझे यहाँ पर ए एक्स और ए वाई के बीच में सिर्फ और सिर्फ सिंपल पाइथागोरस लगाना है। So don't you feel like कि यार फिर तो हम लोग हमेशा ही ऐसा करेंगे दी, फिर तो हम लोग वो वाला फॉर्मूला भी हमें जरूरत नहीं उस फॉर्मूला की। And what I want to say is yes, you don't have the need of that formula, that formula of the vectorial addition. वो अलग बात है, तुम्हें याद होगा तो चीजें जल्दी हो जाएगी, लेकिन जरूरत नहीं है, आप उसके बिना अपंग नहीं है।
कि किसी भी वेक्टर को मैं कितने भी वेज में, कितने भी नंबर ऑफ कंपोनेंट्स में रिजॉल्व कर सकती हूँ, लेकिन अप, लेकिन अपने लिए चीज़ों को इजी करने के लिए मैं हमेशा उसको रिजॉल्व करूंगी परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में, क्योंकि परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को ऐड करके रिजल्टेंट निकालने के लिए, कम परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को ऐड करके हमारे फाइनल वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालने के लिए मुझे सिर्फ और सिर्फ पाइथागोरस लगानी पड़ रही है। जैसे कि यहाँ पर देखना, जैसे कि let me give you this scenario, ठीक है। यहाँ पर मैं दो क्वेश्चन की हेल्प से समझाती हूँ। अभी कंसेप्ट के ऊपर फोकस करना बच्चों, ठीक है। अभी कंसेप्ट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चन के लिए तो हमारे पास दो घंटे का तीन बजे वाला सेशन है ही है, लेकिन अगर तुम्हारे कंसेप्ट हिल गए क्वेश्चन हेल्प नहीं कर पाएंगे। And I can see such such a great response in the comment section. मुझे लग रहा है काफ़ी बच्चों ने इस तरीके से पहली बार पढ़ा है वेक्टर को। देखना, जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोल दूं कि भाई मेरे पास एक वेक्टर है, मैंने तुम्हें ये दिया, ठीक है। मैंने तुम्हें बोला कि भाई एक वेक्टर है three i cap plus two j cap, और मैंने तुमसे पूछा कि भाई बताओ ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है। तो तुम देख पा रहे हो मैंने ए वेक्टर के कंपोनेंट दे दिए। मैंने तुम्हें बोला कि यार ए वेक्टर तब बनता है जब आप पहले तीन के मैग्नीट्यूड से चलते हैं एक्स की डायरेक्शन में, और फिर बाद में जब आप दो के मैग्नीट्यूड से चलते हैं वाई की डायरेक्शन में। तो तुम देखो मैं इसको ऐसे कदम बोलती हूँ कि मैं ओरिजिन पे थी, तीन कदम चली मैं एक्स एक्सिस के ऊपर क्योंकि थ्री आई कैप था, दो कदम चली मैं वाई एक्सिस के ऊपर क्योंकि टू जे कैप था। तो आप देखिए ना बच्चों, तुम देखो तो कि तुम लोग पहले कहाँ पर खड़े थे, बाद में कहाँ पर खड़े हो। तुम पहले यहाँ पर खड़े थे, फिर तुम यहाँ पर खड़े हो, यही तो रिजल्टेंट है, यही तो ए का वेक्टर है। So what I'm saying is, it is extremely easy to deal with perpendicular components of vectors. क्योंकि अभी अगर आप मुझसे ए का मैग्नीट्यूड पूछोगे तो मेरे लिए करना बहुत ईजी है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ए का मैग्नीट्यूड क्या आएगा, uh, इन दोनों को मैं जब वेक्टोरिकली ऐड करूंगी तब आएगा ए का magnitude. What I am saying is to vectorically add two vectors that are perpendicular to one another is extremely easy. तो इसका मैग्नीट्यूड मैं सिंपल पाइथागोरस से निकाल सकती हूँ कि भाई देखो इसका मैग्नीट्यूड आ जाएगा अंडर रूट ऑफ थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, जो मेरे पास आ गया अंडर रूट ऑफ थर्टीन। तो मैं इसको बोल सकती हूँ कि भाई जो ए वेक्टर है इसका मैग्नीट्यूड थर्टीन का है और डायरेक्शन आ गई ए का। देखो दिस इज ए कैप ना, ये देखो दिस इज ए कैप कि मैग्नीट्यूड है अंडर रूट ऑफ थर्टीन का, डायरेक्शन आ गई इसकी ए कैप। ए कैप को मैंने डायग्राम में बना दिया है। इसको मानो अगर मैं एक और तरीके से कराऊं, जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूं कि भाई यहाँ पर मेरे पास इस तरीके से ए का वेक्टर है और मैंने तुम्हें बोला कि ए के वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है वो दस है और मैंने तुम्हें ये वाला एंगल दे दिया थर्टी डिग्री। अब मानो मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि भाई बताओ कि ए का एक्स एक्सिस में जो कंपोनेंट है कितना है, बताओ ए का वाई एक्सिस में जो कंपोनेंट है तो कितना है।
तो ये सारी चीज़ें क्वेश्चंस हैं, बच्चे रटते हैं, बेस पे ये आएगा, ऑपोजिट पे ये आएगा। तुम देखो ना, अगर मानो मैं तुम्हें क्वेश्चन, आई एम होपिंग सब बच्चे समझ गए, ये वेक्टर दे दिया है मैंने तुम्हें, मैंने बोला है ए की, ए का ऐसा वेक्टर है, डायरेक्शन 10 है, एक्स एक्सिस के साथ 30 डिग्री का एंगल बना रहा है, ठीक है। तो अभी तुमसे यहाँ पर ये पूछा हुआ है कि जो एक्स एक्सिस में जो ए का कंपोनेंट है वो बताओ और वाई एक्सिस में जो ए का कंपोनेंट है वो बताओ। डायरेक्शन क्यों इग्नोर करूँगी शिफा, कहाँ डायरेक्शन इग्नोर की है, डायरेक्शन बनाई तो है, डायरेक्शन को नंबर की फॉर्मेट में थोड़ी लिख पाओगे तुम, यहाँ पर इस तरीके से डायग्राम के फॉर्मेट में लिख पाओगे, है कि नहीं। देखो तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि मानो तुम्हें बोला जाए कि एक्स एक्सिस का कंपोनेंट लिखो, तो ठीक है भाई, we'll deal with one thing at a time. मानो अगर मैं सबसे पहले इसके लिए सॉल्व करूँ, इसका मतलब ए का कितना कंपोनेंट है एक्स की डायरेक्शन में, तो ए का ये कंपोनेंट है ना एक्स की डायरेक्शन में, तो तुम थीटा से निकाल लो, एक बेस है और एक हाइपोटेनियस है, साइन थोड़ी इस्तेमाल करोगे, टैन थोड़ी इस्तेमाल करोगे। बेस और हाइपोटेनियस के बीच में क्या रिलेशनशिप होता है तुम नहीं लिखोगे, cos of 30 degree is going to be given by base by hypotenuse। तो नहीं आया तुम्हारे पास ax, ax का मैग्नीट्यूड कितना आ गया, 10 cos of 30 degree which gives me 5 under root 3। तो अगर आपने मुझसे पूछा था ax vector क्या है, तो मैं बोल दूंगी कि भाई देखो ax vector का मैग्नीट्यूड इतना है और डायरेक्शन आई कैप है। There are no formulas everyone, कोई नया फॉर्मूला मैंने तुम्हें यहाँ पर नहीं सिखाया, मैं बस तुम्हें बोल रही हूँ कि जब भी दो vectors एक दूसरे से परपेंडिकुलर हो, उस सिनेरियो में वेक्टोरिकली ऐड करना सबसे इजी होता है, आपको सिर्फ पाइथागोरस लगाना होता है। अगर तुम्हें ये पता है तो तुम पूरा वेक्टर कर जाओगे, तुम्हारा वेक्टोरिकल सब्ट्रैक्शन हो जाएगा अगर तुम्हें इतना पता है तो। उसी तरीके से यहाँ पर देखो एक और बार अगर मैं रिपीट करके दूसरा निकालूंगी, भाई वाई एक्सिस में कंपोनेंट निकालो, तो वाई की डायरेक्शन तो मुझे पता ही है, मुझे बस क्या करना है, हाँ जी मुझे सिर्फ क्या करना है, मुझे सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना है। तो आओ मैग्नीट्यूड निकालते हैं, करो साइन 30 डिग्री, साइन 30 डिग्री क्या हो जाएगा, साइन 30 डिग्री हो जाएगा opposite divided by the hypotenuse. नहीं आया तुम्हारे पास, ए वाई की वैल्यू कितनी आ गई, 10 साइन ऑफ 30 डिग्री, तो ये मेरे पास आ गया 5। तो तुम बोलोगे कि अगर ए वाई पूछा हुआ है तो बच्चों ए वाई वेक्टर है, ये गलती मत करना, बिकॉज अगर मैं एक एग्जामिनर होती तो मैं तुमसे ए वाई दे के ए वाई पूछती और ऑप्शन नंबर 1 रखती 5, ऑप्शन नंबर बी रखती 5 जे कैप, और तुम क्या करते, जस्ट बिकॉज ये ऑप्शन नंबर ए है तुम बी पे जाते ही नहीं। सो डोंट डू दैट। अगर वेक्टर पूछा हुआ है, तुम देखो वेक्टर पूछा हुआ है तो मैग्नीट्यूड भी बताना है और डायरेक्शन भी बतानी है, तो डायरेक्शन तो सॉर्टेड है वाई की डायरेक्शन में, मुझे तो मैग्नीट्यूड निकालना था, तो आई कैन से कि मैग्नीट्यूड आ गया, आ गया भाई मेरे पास 5 का और डायरेक्शन आ गई मेरे पास J cap. Don't complicate, tan कर सकते हैं, कॉस कर सकते हैं, सेक कर सकते हैं, तुम जो मर्जी कर लो अगर तुम्हारा आंसर आ रहा है तो। दिस इज बेसिक ट्रिगोनोमेट्री, मैंने कोई नई चीज तुम लोगों को नहीं सिखाई है।
नया नजरिया दे रही हूँ बस, क्योंकि कंसेप्ट क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। सबको पता है साइन थीटा क्या होता है, सबको पता है कॉस थीटा क्या होता है, सबको पता है अगर आपको हाइपोटेनियस और बेस को रिलेट करना है you can not use tan, अगर आपको ऑपोजिट और हाइपोटेनियस को यूज करना है you can not use sec, everyone knows this. तो यहाँ पर ना इस तरीके से ना मैं एक कंक्लूजन दे सकती हूँ कि बेटर कि ऑब्वियस सी बात है you don't have to memorise this, but in case you want to, in case you want a conclusion कि दी आप क्या ये कह रहे हैं कि मानो अगर ये एक ए वेक्टर हो और ए वेक्टर यहाँ पर थीटा एंगल बना रहा हो, तो ये तुम आज की आज आके नहीं सीख रहे, और अगर तुम्हें नहीं पता है तो 2025 के लिए प्रिपेयर करो कि ऑपोजिट की बेस और हाइपोटेनियस को लिंक करते हुए कॉस आता है। अगर आपको ये नहीं पता है स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर 2022, क्योंकि आप Physics में फिर जीरो के ऊपर भी नहीं है, आप Physics में नेगेटिव 300 पे चल रहे हैं, नेगेटिव 180 पे भी नहीं, नेगेटिव 300 पे। There is only one trigonometric function. There should be no confusion. There is only one trigonometric function to link base with the hypotenuse, which is cos. तो ये मेरे पास क्या आ गया, A का magnitude multiplied by cos of theta. This is what? This is the magnitude, direction आ गई I का। उसी तरीके से एक कंपोनेंट आ गया ये, तो तुम देखो ऑपोजिट और हाइपोटेनियस को लिंक करता हुआ एक ही है, दो तीन ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन नहीं है, साइन। तो ये इसका मैग्नीट्यूड कितना आ गया, ए साइन थीटा, डायरेक्शन आ गई जे कैप। तो मैं तुम्हें बस यही बोल रही हूँ कि ए वेक्टर को देखो किस तरीके से तुम लोगों ने मस्त ऐसे ए एक्स आई कैप और ए वाई जे कैप में रिजॉल्व किया है, ठीक है। ये जरा सा देखिए, this is what I was talking about. तुम चाहे ये अभी भूल जाओ यार, देयर इज अ रीजन कि मैंने ये पहले और ये बाद में नहीं कराया है, क्योंकि फिर तुम्हें लगता है ये याद रखने की बात है। मैं तो बोल रही हूँ तुम सिंपल ट्रिगोनोमेट्री लगा दो, तुम्हें वहीं पे पता लग जाएगा कहाँ पर साइन आएगा कहाँ पर कॉस आएगा। इसकी डायरेक्शन आई कैप है, इसकी डायरेक्शन जे कैप है। ये, ये we have had this discussion, ये डिस्कशन करते हुए भी काफी टाइम हो चुका है। मानो मैं इसको एक क्वेश्चन की हेल्प से कराना चाहूँ, मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई एक वेक्टर है थ्री आई कैप, ध्यान दीजिएगा, एक वेक्टर है three I cap plus J cap. मैंने तुमसे बोला कि इसका मैग्नीट्यूड बताओ, मैंने तुम्हें बोला इसका मैग्नीट्यूड बताओ, तो बताओ। एक ऐसा वेक्टर है जिसके लिए तुम्हें तीन कदम चलना पड़ेगा एक्स एक्सिस के ऊपर, तो तुम देखो तीन कदम चल लिए एक्स एक्सिस के ऊपर, तीन के मैग्नीट्यूड से चल लिए एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में, यही होता है ना vector. Why will I ignore the direction? Direction will not be ignored anywhere, you can not ignore the direction of the vector in any scenario. तो मैंने बोला तीन के मैग्नीट्यूड से चली मैं एक्स की डायरेक्शन में, तो ये मेरे पास आ गया इस वेक्टर का एक्स एक्सिस में कंपोनेंट।
फिर बाद में मैं चली एक के मैग्नीट्यूड से वाई की डायरेक्शन में, तो तुम यहाँ पर ये देखो इस तरीके से आ गया मेरे पास जे कैप, सिर्फ एक ही मैग्नीट्यूड से चली हूँ, तो ये आ गया ए वेक्टर का वाई एक्सिस की डायरेक्शन में जो कंपोनेंट वेक्टर है। तो अब तुमसे यहाँ पर पूछा हुआ है ए का मैग्नीट्यूड कितना है, तो भाई मैंने तुम्हें बता तो दिया, मैंने तुम्हें बता तो दिया कि दो वेक्टर जब परपेंडिकुलर हो तब तो मैग्नीट्यूड तक यूँ आया जाता है। ये तो मैंने डायग्राम बनाया तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग के लिए, लेकिन मैग्नीट्यूड यूँ नहीं निकलेगा। बताओ अगर ए है थ्री आई का प्लस जे कैप, तो ऑब्वियस ही बात है ए का वेक्टर आ जाएगा मेरे पास, ए के वेक्टर का मैग्नीट्यूड आ जाएगा थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, तो ए के वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना, कितना आ गया, अंडर रूट ऑफ टेन, है ना। और कंसेप्चुअल क्लैरिटी लेके आऊं इसकी हेल्प से कि मानो मैं तुम्हें बोलूं एक वेक्टर है थ्री आई का, दूसरा वेक्टर है मेरे पास, ध्यान दीजिएगा, दूसरा है, दूसरा वेक्टर है मेरे पास आई का प्लस जे का। अब मानो मैं तुम्हें बोलूं कि एक तीसरा वेक्टर बताओ, ध्यान से देखना, एक तीसरा वेक्टर बताओ जिसका मैग्नीट्यूड तो बी का हो और जहाँ पर डायरेक्शन एक ही हो। सिर्फ आप vectors को कॉम्प्लिकेट कर सकते हैं क्योंकि वेक्टर कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। देखो अभी तक मैंने तुम्हें कोई फॉर्मूला नहीं बताया जो तुम्हें याद रखना है, पाइथागोरस तुम लोग पहले से कर रहे हो। तो मैंने तुम्हें क्या बोला, मैंने तुम्हें एक और कोई दूसरा इंडिविजुअल वेक्टर बोला जिसका मैग्नीट्यूड बी का है, ध्यान से देखिएगा, जिसका मैग्नीट्यूड बी का है और जिसकी डायरेक्शन एक ही है। तुम्हें बोला हुआ है एक ऐसा वेक्टर बताओ जिसका मैग्नीट्यूड बी का है, मानो ये वेक्टर सी है, मानो ये जो वेक्टर है इसको मैं सी से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, तो इन्होंने बोला इसका मैग्नीट्यूड बी का है और डायरेक्शन एक ही है, तो निकालो। देखो what is the magnitude of B, what is the magnitude of B, तो इसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स गिवन तो हैं, तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स अगर गिवन है तब तो आप सीधा सीधा पाइथागोरस लगाते हैं अंडर रूट ऑफ वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर ही आ गया अंडर रूट टू, तो बी का मैग्नीट्यूड आ गया अंडर रूट टू। अब अगर आप बोल रहे हैं कि ए की डायरेक्शन है तो ए की डायरेक्शन तो आई कैप है, तो यहाँ पर आ गया I cap and this gives you the answer. Only you can complicate it. अब ऑब्वियसली बात है यार, हमें vectors के ऊपर ही नहीं लगे रहना है, हमारी ये जो क्लास है सिर्फ और सिर्फ कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए है। इसके ऊपर एक्सट्रीम क्वेश्चन प्रैक्टिस होगी हमारी तीन बजे वाली क्लास में। तो मैं तुम्हें ये बोल रही हूँ there are many many directions, there are many many directions, लेकिन कभी भी तुम्हें vectors को ऐड करना हो तो सबसे बेस्ट होता है परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स बनाओ, सबसे बेस्ट होता है। क्योंकि देखो जैसे कि मानो मैं vectors को ऐड करने की बात करूं कि भाई मैं vectors को कैसे ऐड करूँगी, तो हमने देखा परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को कैसे ऐड किया जाता है। अब पैरेलल कंपोनेंट्स को देख लो। मानो मैं तुम्हें बोलूं कि भाई दो vectors हैं, एक वेक्टर है चार के मैग्नीट्यूड का इस डायरेक्शन में जिसको मैंने ए वेक्टर बोल दिया, दूसरा आ गया वन के मैग्नीट्यूड का इस डायरेक्शन में जिसको मैंने बी वेक्टर बोल दिया। अब मानो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि ए और बी को ऐड करके बताओ मैग्नीट्यूड कितने का आएगा, तो क्या दिक्कत की बात है, ये आया एक वेक्टर, ये आया उसके बाद दूसरा वेक्टर।
तुम इन दोनों को ऐड करो, इसका मतलब पहले एक लेके आओगे फिर दूसरा लेके आओगे ना। हाँ जी, अगर मानो मैं बोल रही हूँ फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं तुम्हें बोल रही हूँ three I cap plus J cap करो, इसका मतलब पहले तीन कदम चलो एक्स एक्सिस में, फिर एक कदम चलो वाई एक्सिस में, तो ये है आपका वेक्टर इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाता हुआ। तो अभी मैंने तुम्हें बोला इन दोनों vectors को ऐड करो, तो करो भाई, ये लो। तो सबसे पहले हम लोग चार कदम चले इस डायरेक्शन में, फिर बाद में हम लोग एक कदम चले इस डायरेक्शन में, तो यही तो है, यही तो है मेरे पास ए प्लस बी। और क्या है इसका मैग्नीट्यूड? पांच का मैग्नीट्यूड है। हाँ जी, यहाँ पर ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड कितना है? पांच का मैग्नीट्यूड है, दिख नहीं रहा। अगर तुम पहले चार कदम चलो फिर उसी डायरेक्शन में एक कदम चलो तो तुम टोटल पांच कदम चले हो। उसी तरीके से मानो अगर मैं एंटी पैरेलल vectors ले लूं कि एक मैं पहले बोल दूं कि ए का वेक्टर इस डायरेक्शन में है चार के मैग्नीट्यूड का, बी का वेक्टर इस डायरेक्शन में एक के, ए के, एक के मैग्नीट्यूड का, दोनों को ऐड करो। और फिर तुमसे पूछा हुआ है कि मानो अगर तुम लोग दोनों को ऐड करते हो तो बताओ फिर जो रिजल्टेंट है, वेक्टर को ऐड करने से जो फाइनल वेक्टर आता है उसको रिजल्टेंट बोला जाता है, रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड पूछा हुआ है, तो क्यों कॉम्प्लिकेट करूं भाई मैं कर, देखो सबसे पहले एक वेक्टर ले आई, तो पहला वेक्टर ले आई ऐसे चार के मैग्नीट्यूड का था इस डायरेक्शन में, फिर मैं ले आई दूसरा वेक्टर जो एक के मैग्नीट्यूड का है इस डायरेक्शन में। सो रिजल्टेंट मेरा इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाता हुआ ये हुआ ना। This is what I am talking about. जितना मैं रिपीट करूंगी, जैसे कि जो बच्चे बिल्कुल शुरू से प्रेजेंट है ना, उसको उनको अच्छे से पता है हमारी क्लास की सेकेंड स्लाइड तक रिपीट हो रही है, क्योंकि सारी एक ही कहानी है। ऐसा नहीं है एक टॉपिक खत्म हो गया, यूनिट वेक्टर अभी हम लोगों ने खत्म कर दिया, टॉपिक नंबर सिक्स पे आ गए तो यूनिट वेक्टर नहीं है, यूनिट वेक्टर नहीं है ये। देखो अभी डायरेक्शन के बारे में बात करें, आपको ए प्लस बी करना तो पहले ए लेके आइए, तो ए आ गया चार के मैग्नीट्यूड का इस डायरेक्शन में, फिर बी लेके आऊं तो यहाँ से मैं बी लेके आऊंगी तो एक के मैग्नीट्यूड का आ गया इस डायरेक्शन में, तो तुम देखो कितना चले हो, ऐसे चले हो ना। डायरेक्शन तो तुम्हें दिख ही रही है यार, अब देखना कैसे सिखाऊं मैं तुम्हें। एस ये है इसकी डायरेक्शन पहले वाले की, ये है डायरेक्शन दूसरे वाले की। तो ये मेरे पास मैग्नीट्यूड के ऊपर बात करूं, मैग्नीट्यूड कितना आया, आया ना तीन का, तो ये मेरे पास क्या आ गया, सिर्फ मैग्नीट्यूड पूछा हुआ है, डायरेक्शन तो पूछी भी नहीं हुई है। तो ये मेरे पास आ गया थ्री, देखो ये मेरे पास आ गया थ्री। अगर मानो मैं इन दोनों को यार इस तरीके से परपेंडिकुलर ले लेती, कि मानो मैं तुम्हें बोलती कि भाई ए का वेक्टर है ऐसे, ए के वेक्टर का मैग्नीट्यूड है छः, और मानो बी का वेक्टर है ऐसे, बी के वेक्टर का मैग्नीट्यूड है तीन, और फिर बाद में सी वेक्टर है ऐसे, सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड है एक। मानो मैं तुम्हें बोलूं कि बताओ A plus B plus C अगर मैं कर दूं तो फिर बाद में आंसर का मैग्नीट्यूड कितना आता है। अब तुम अगर यहाँ पर डायरेक्शन में फंस रहे हो, it is your fault ना, you are answering a question that is not asked to all of you.
है ना एक लेवल neet का। तो तुम यहाँ पर जरा सा देखिए, तुमसे पूछा हुआ है A plus B plus C करो और फिर बाद में आंसर बताओ मैग्नीट्यूड की टर्म्स में, बताओ। ये देखो, आओ ओरिजिन से शुरू कर दें, ओरिजिन से शुरू करेंगे। सबसे पहले मैं ए ले आई, देखना तुम्हें सिर्फ चलना है, तो ओरिजिन से शुरू करूं, सबसे पहले ए ले आओ। तो अब मैं ए को लेके आऊं तो मैं चार कद, तो मैं छह कदम चली हूँ एक्स एक्सिस में, सॉरी वाई एक्सिस में, छह कदम चल ली वाई एक्सिस में, मैंने सिर्फ मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट किया है। फिर बाद में क्या, फिर बाद में मैं ये, फिर बाद में मैं तीन कदम चल ली एक्स एक्सिस में, तो ये देखो मैं इस तरीके से तीन कदम चल ली एक्स एक्सिस में, और फिर बाद में मैं एक कदम चल ली नेगेटिव वाई की एक्सिस में, तो ये देखो मैं एक कदम चल ली नेगेटिव वाई की एक्सिस में। तो अभी तुमसे पूछा जाए कि इसका रिजल्टेंट क्या है, तो भाई इसका रिजल्टेंट यही है ना, क्या बड़ी बात होगी, आप यहाँ से शुरू होके यहाँ पर खत्म कर रहे हैं। ये मोशन इन वन डायमेंशन से एसोसिएटेड भी नहीं है, दिस इज, अभी तो हम टू डायमेंशन पे आ चुके हैं, वरना वेक्टर यूं खत्म कर देते, लेकिन कल मुझे वेक्टर के ऊपर दोबारा डिस्कशन नहीं चाहिए। This is everything that you will ever need for a vector. ये हम शुरू से कर रहे हैं, अभी से नहीं कर रहे हैं, जब क्लास के दस मिनट शुरू हुए थे तब से कर रहे हैं कि एक वेक्टर का मतलब क्या होता है, आप एक वेक्टर को रिजॉल्व कैसे करते हैं कि मानो अगर पहले मैं ऐसे चलूं, फिर मैं ऐसे चलूं, फिर मैं ऐसे चलूं, गई तो मैं यहाँ से लेके यहाँ तक हूं ना, this is the resultant vector. तो रिजल्टेंट वेक्टर पहले वेक्टर की टेल से आखिरी वेक्टर के हेड तक जाता है, इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाता है। तो तुम्हें दिख नहीं रहा है, ये देखो, मतलब हाउ इजी इज दिस, तुम्हें दिख नहीं रहा है कि तुम अल्टीमेटली तीन कदम चले हो एक्स एक्सिस में और तुम लोग यहाँ पर अल्टीमेटली चले हो पांच कदम वाई एक्सिस में। देखो तुम लोग अल्टीमेटली तीन कदम चले हो एक्स एक्सिस में, अल्टीमेटली पांच कदम चले हो वाई एक्सिस में। तो मैंने तुम्हें बताया ना, calculating the magnitude of the vectors that are perpendicular to one another after adding them is the easiest. कि जो vectors परपेंडिकुलर हैं उनको ऐड करके मैग्नीट्यूड निकालना तो सबसे इजी बात है। तो मैंने क्या किया ना, डायग्राम ही ड्रॉ कर लिया, तो मुझे पता लग गया कि भाई अगर मानो मैं ऐसे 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 चल रही हूँ तो मुझे जानना है ना मैम मैग्ने, हाँ जी, अगर मुझसे ये पूछा हुआ है कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है तो पहले मैं वेक्टर तो देखूंगी कि ये वेक्टर कैसा है। तो मैंने पहले पूरा डायग्राम बनाया, जब मैंने पूरा का पूरा डायग्राम आया तो मुझे समझ आ रहा है कि मैं एक्स एक्सिस में तीन कदम चली हूँ, वाई एक्सिस में पांच कदम चली हूँ। अब जैसे मैंने तुम्हें बताया, दो vectors को ऐड करना जो एक दूसरे से परपेंडिकुलर है, आंसर का मैग्नीट्यूड निकालना सबसे इजी है कि अगर मानो ये रिजल्टेंट है तो रिजल्टेंट को मैं लिख सकती हूँ थ्री आई का प्लस फाइव जे का, तो ये मेरे पास रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड कितना आया, अंडर रूट ऑफ थ्री का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर। तो ये वाली वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, अंडर रूट ऑफ कितना, अंडर रूट ऑफ थर्टी फोर।
देखिए बाकी मैथमेटिकली तो इसको सॉल्व कर ही सकते हो यार, लेकिन बात ये है मैथमेटिक्स आना और vectors आने में दिन रात का फर्क है। जैसे कि देखो ये वाले क्वेश्चन के लिए अभी दूसरा अप्रोच मेरे पास क्या हो सकता था, ये वाले क्वेश्चन के लिए दूसरा अप्रोच ये हो सकता था कि, अ, मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, ए बी और सी को ऐड कर रही हूँ, ध्यान देना ए बी और सी को ऐड कर रही हूँ, तो ए आ गया मेरे पास छः आई कैप, बी मेरे पास आ गया, सॉरी ए मेरे पास आ गया छः जे कैप, बी मेरे पास आ गया तीन आई कैप, सी मेरे पास आ गया नेगेटिव जे कैप। तो but this is not understanding vectors. I know this is easy and I would request you to follow the same strategy जब तुम एग्जाम में जाओ, but right now our main motive is not to get to the answer. मेरा ये मोटिव प्रैक्टिस सेशन कंडक्ट कराना थोड़ी है, मैं तुम्हारी कंसेप्ट्स क्लियर कर रही हूँ और वो कंसेप्ट्स इसमें नहीं है, वो कंसेप्ट सिर्फ और सिर्फ डायग्राम में है। That what is the meaning of the vector, कैसे हम लोग वेक्टर में एक कदम से लेके दूसरे कदम से तक चलते हैं, क्योंकि यहाँ से तो आंसर निकालना बहुत ईजी है। ये देखो कितना आ गया, ये मेरे पास आ गया ना five J cap plus three I cap, बिल्कुल सेम चीज। और जब इस तरीके से एक वेक्टर परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में गिवन हो तो उसका मैग्नीट्यूड निकालना तो बहुत ही ईजी होता है। This is not understanding vectors, this is understanding vectors. इसीलिए फोकस ऑन द डायग्राम। तो यहाँ पर मैं तुम्हें ये बोल रही हूँ कि चलो हमने देखा कि दो vectors को कैसे ऐड करते हैं अगर दोनों सेम डायरेक्शन में हो, दो vectors को कैसे ऐड करते हैं अगर वो ऑपोजिट डायरेक्शन में हो, दो vectors को कैसे ऐड करते हैं अगर वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हो। अब की बार मानो कि दो ऐसे vectors हैं जिनके बीच में कोई और एंगल है, मैंने तुम्हें बोला अब की बार मानो दो vectors हैं जिनके बीच में कोई और एंगल है, अब ऐड करो और मानो तुम डायग्राम भूल जाओ। So this is exactly what I am talking about, draw the perpendicular components. जैसे कि मानो अगर एक वेक्टर ऐसा है, एक वेक्टर ऐसा है, मानो ये वेक्टर बोल रहा है कि एक्स एक्सिस में तीन कदम चलो, वाई एक्सिस में एक कदम चलो। ये वाला वेक्टर बोल रहा है एक्स एक्सिस में दो कदम चलो, वाई एक्सिस में चार कदम चलो। मतलब इन्होंने कलेक्टिवली मुझे ये बोला है कि एक्स एक्सिस में पांच कदम चलने हैं और वाई एक्सिस में भी पांच कदम चलने हैं। सो दिस इज ईजियर कि कभी भी दो vectors के बीच में कोई भी एंगल हो, मैं हमेशा उनको परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स मतलब X axis, Y axis, Z axis में रिजॉल्व करूंगी। फिर देखूंगी नेट कितने कदम चली हूँ एक्स एक्सिस में, नेट कितने कदम चली हूँ वाई एक्सिस में, नेट कितने कदम चली हूँ जेड एक्सिस में। तो एक बार ये रिजल्टेंट का एक्स एक्सिस का कंपोनेंट, वाई एक्सिस का कंपोनेंट, जेड एक्सिस का कंपोनेंट आ जाता है, तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को इन रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स के साथ डील करना तो सबसे ज्यादा ईजी है, है ना। जैसे कि देखो मैं तुम्हें एक क्वेश्चन की हेल्प से समझाती हूँ। मानो मैं तुम्हें बोलूँ ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, मैंने तुम्हें बोला ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड बताओ, है ना। मैंने तुम्हें बोला, अ, ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड बताओ, मतलब मैंने तुम्हें बोला कि भाई यहाँ पर तुम ऐसा करो रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड बताओ। फिर मैंने बोला रिजल्टेंट का कितना कंपोनेंट है एक्स डायरेक्शन में वो भी बताओ। मैंने तुम्हें बोला रिजल्टेंट का कितना कंपोनेंट है वाई डायरेक्शन में वो भी बताओ, बता देंगे।
हाँ जी, एक बार जरा सा देखिए, बता देंगे। I know this can be solve very easily. ये प्रैक्टिस सेशन नहीं है, मैं तुम्हारे कंसेप्ट्स क्लियर करना चाहती हूँ। प्रैक्टिस सेशन तो तीन बजे होगा, वहां पर हम लोग डेडिकेटेडली बात करेंगे, लेकिन अभी हमें सिर्फ हमारे कंसेप्ट क्लियर करने कि वेक्टर किस चिड़िया का नाम है। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि इसको ऐसे देखो ना, पहले मानो ए वेक्टर आया। ए वेक्टर कैसे आया? ए वेक्टर आया जब आप एक्स एक्सिस में चले हैं दो कदम, ध्यान से देखना, जब आप एक्स एक्सिस में चले हैं दो कदम और जब आप वाई एक्सिस में चले हैं तीन कदम, तब आया ना ए वेक्टर। हाँ जी, तब आया है ना ए वेक्टर, मतलब ये ए वेक्टर है, this is a vector. A खत्म होते ही तुम्हें बी लेके आना है, क्यों-, क्योंकि तुम क्या कर रहे हो, तुम ए प्लस बी कर रहे हो ना, रिजल्टेंट का मतलब ए प्लस बी होता है। तो तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, ए प्लस बी कर रहे हो, करो ए प्लस बी। तो पहले तुम ए ले आए, अब तुम बी को लेके आओ। मानो अब की बार अगर मैं बी को इस तरीके से ब्लू में रिप्रेजेंट करूं, तो ब्लू वाला बोल रहा है कि यार एक्स एक्सिस में चार कदम चलो, तो ये लो एक्स एक्सिस में मैं चार कदम चल गई। और ये बोल रहा है वाई एक्सिस में एक कदम चलो, तो ये लो वाई एक्सिस में मैं एक कदम चल गई। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये आ गया मेरे पास बी वेक्टर, ये आ गया मेरे पास B vector. This is vectors. Vector is not in your equations, vector is in your diagram. ये क्वेश्चन आंसर तक पहुंचने के लिए नहीं है, आंसर तक कैसे पहुंचा जाता है, how do we look at the vectors, ये उसके बारे में है। तो रिजल्टेंट कब हमें मिलेगा? रिजल्टेंट हमें तब मिलेगा जब हम ए प्लस बी करें, तो ये है ना रिजल्टेंट, ये देखो ये है रिजल्टेंट। तो तुम्हें दिख नहीं रहा है कि रिजल्टेंट तब आएगा जब तुम एक्स एक्सिस में छह कदम से चलते हो और जब तुम वाई एक्सिस में चार कदम से चलते हो। दिख नहीं रहा है तुम्हें? दिख रहा है हमें। So this is what I was talking about. चाहे आप इसको डायग्राम से कीजिए या इक्वेशन से कीजिए, आंसर तो आएगा। देखो इक्वेशन से भी मैं कर सकती थी कि भाई रिजल्टेंट वेक्टर कब मिलेगा, जब मैं ए प्लस बी करूं, ठीक है। तो ए मेरे पास क्या आ गया, ए मेरे पास आ गया two I cap plus three J cap, और उसी तरीके से बी मेरे पास क्या आ गया, ये मेरे पास आ गया four I cap plus J cap. तो देखो अल्टीमेटली आ तो यही रहा है मेरे पास six I cap plus four J cap. इसको आप डायग्रामेटिकली देखिए तो तुम देख पा रहे हो ना, तुम्हें दो vectors को ऐड करना था, तो तुमने उसके क्या किए, उसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स का इस्तेमाल किया। फिर तुमने देखा कि भाई कितना रिजल्टेंट है एक्स की डायरेक्शन में, तुमने देखा कितना रिजल्टेंट है वाई की डायरेक्शन में। And this is exactly the discussion that all of us were having, that it is that the best way to resolve a vector is in its perpendicular components. तो अगर मानो मेरे पास इस रिजल्टेंट के परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स आ, आ जाते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ, तो यहाँ से प्रोसीड करना कोई बड़ी बात नहीं है। रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड आ गया अंडर रूट ऑफ छः का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर।
किसी भी मेथड से चलिए, इसका कोई मतलब नहीं है किस मेथड से चलो, सारे के सारी तुम्हारी Physics है, किसी भी मेथड से चलो, सब मेथड से आंसर आएगा। बात बस ये है, मैं तुम्हें क्वेश्चन कैसे सॉल्व होते हैं मैं वो नहीं बता रही हूँ, मैं तुम्हें vectors की कंसेप्चुअल क्लैरिटी दे रही हूँ। This is not a practice session कि चलो vectors के ऊपर बैठ के दस क्वेश्चन करते हैं समझने के लिए। मैं तुम्हें vectors बता रही हूँ, vectors क्या होते हैं, वेक्टर से रूबरू करा रही हूँ कि किस तरीके से मैं तुम्हें समझा रही हूँ vectors को कैसे ऐड किया जाता है। ऑब्वियसली बात है, जब तीन बजे वाला प्रैक्टिस सेशन होगा तब और क्लैरिटी आएगी, क्योंकि तब हम इसको एक्चुअली में बहुत सारे क्वेश्चंस की हेल्प से अप्लाई कर रहे होंगे। अभी हम लोग सिर्फ समझ रहे हैं। एक और एग्जाम्पल, अच्छा ये सब हम लोग अब बाद में करेंगे। हाँ जी, एक बार जरा सा देखना। अब की बार मानो बच्चों मैं तुम्हें बोलूं कि भाई मेरे पास ना दो vectors हैं, ठीक है, ये दो vectors हैं, ये आ गया ए वेक्टर, ये आ गया बी का वेक्टर। मानो मैं तुम्हें बोलूं कि भाई इन दोनों के बीच में एंगल है थीटा, और मैं तुम्हें बोलूं कि अब मानो मैं तुम्हें बोलूं कि इन दोनों को ऐड कर दो। अब तुम बोलो कि यार दी अब कैसे ऐड करेंगे हम लोग आपके मेथड से। आपने बोला कि best way to add two vectors is what, दोनों वेक्टर का, दोनों वेक्टर के एक्स और वाई के डायरेक्शन में परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स निकालो, है ना। उसकी हेल्प से resultant in the x direction निकालो, resultant in the y direction निकालो। Resultant in the x direction and resultant in the y direction के बीच में पाइथागोरस कर दो। यही है ना, देखो मैंने यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्टली सेम चीज लिखी है कि अगर मानो दो vectors के बीच में कोई भी दूसरा एंगल हो, हम क्या करेंगे, उसको परपेंडिकुलर कंपोनेंट, दोनों को परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखो, इसको इसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजॉल्व किया, इसको इसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजॉल्व किया। फिर हम ये देखेंगे रिजल्टेंट एक्स डायरेक्शन में और वाई डायरेक्शन में कितना है, और फिर इनके बीच में पाइथागोरस लगाएंगे। तो मैं तुम्हें बोलूँ यहाँ पर भी सेम चीज हो रही है। मानो अगर मैं बोलूँ कि ए और बी के बीच में थीटा का एंगल है, ठीक है, तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले दोनों को इस तरीके से परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करना है। तो देखो मानो अगर मैं ए के लिए येलो का इस्तेमाल करूं तो येलो भाई तो हमारे ऑलरेडी एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में है, ये देखो। और अब अभी अगर ए खत्म हो गया, अब मैं बी को लेके आऊंगी तो तुम देखो ना बी एक्स एक्सिस में कितना आएगा, बी एक्स एक्सिस में आ गया मेरे पास बी कॉस थीटा और बी वाई एक्सिस में मेरे पास आ गया B sine theta. So I want to add both the vectors. What did I do? I resolved them into x axis and y axis component. कि ये मेरे पास A है, A खत्म होते ही B आएगा, लेकिन मुझे वो डायग्राम नहीं बनाना है, मुझे x axis और y axis के कंपोनेंट में बनाना है। तो मेरे पास A तो x axis की डायरेक्शन में था ही। अब जब मैं B को मैं यहाँ पर x और y की डायरेक्शन में बनाने लगी तो तुम देखो ना इसका x axis में कंपोनेंट है b cos theta, y में है b sin theta. So instead of drawing A and B like this, I drew A, y axis में इसका कोई कंपोनेंट नहीं है, B का x axis में कंपोनेंट और B का y axis में कंपोनेंट। तो तुम क्या बच्चों यहाँ पर देख नहीं पा रहे हो, यही तो रिजल्टेंट है।
This is my resultant ना, इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाता हुआ, यही तो रिजल्टेंट है। तो अभी मानो रिजल्टेंट को मैं इक्वेशन में लिखूं तो मैं बोलूंगी रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड एक्स की डायरेक्शन में इतना है, डायरेक्शन ये आ गई, रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड वाई की डायरेक्शन में इतना है और डायरेक्शन ये आ गई। तो अभी अगर मानो मुझे रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड निकालना है तो जो कंपोनेंट एक्स की डायरेक्शन में आ रहा है और उसी तरीके से जो कंपोनेंट वाई की डायरेक्शन में आ रहा है, मुझे उसके बीच में पाइथागोरस लगाना है। ये चीज दस बार बता दी होगी अभी क्लास में। यहीं से आता है वो वाली इक्वेशन, आर का square it is equal to A का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos of theta. तो मैं बस ये बोल रही हूँ, I am not focusing in this, I want all of you to focus on this. Definitely if you have this equation things become very easy. If you have the angle between the two vectors and the magnitude of both the vectors, to calculate the resultant becomes very easy. This is the equation of calculating the resultant between two vectors. कुछ तो तुम लोगों ने भी दो साल में पढ़ा होगा, क्लास इलेवेंथ का टॉपिक है ये, कुछ तो पढ़ा होगा दो साल में, थोड़ा तो वेक्टर पढ़ा होगा, क्योंकि ये वेक्टर हर जगह है, पता होना चाहिए तुम्हें ये। मेरा काम सिर्फ तुम्हारे कंसेप्ट्स को क्लियर करना है, because this is a basic mathematical tool. Chapter नहीं है ये वेक्टर, मैं तुम्हारा बेसिक मैथमेटिकल टूल करा रही हूँ एग्जाम के 45 डेज पहले, एग्जाम के 60 डेज पहले। नहीं पता तुम्हें इसके बारे में, ऐसे थोड़ी पढ़ेंगे कि दो साल है हमारे पास vectors को समझने के लिए। ये मैं तुम्हें बोल रही थी, ठीक है। और अगर मानो मैं अभी वेक्टोरिकल सब्ट्रैक्शन की भी बात करूं, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर वेक्टोरिकल एडिशन में क्या किया कि हम एक वेक्टर लेके आ रहे हैं फिर दूसरा वेक्टर लेके आ रहे हैं, चाहे दोनों के बीच में कोई भी एंगल हो। अगर आप बोलते हो आप इन दोनों वेक्टर को ऐड करो, तो मैं पहले एक के वेक्टर को लेके आई फिर दूसरे वेक्टर को लेके आई। इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक मेरा रिजल्टेंट था। अगर आप इन दोनों vectors को ऐड करने को बोलो तो मेरा अप्रोच थोड़ी चेंज होगा, मैं पहले एक वेक्टर को लेके आऊंगी फिर मैं दूसरे वेक्टर को लेके आऊंगी, इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक मेरा रिजल्टेंट है। अगर आप बोल रहे हो कि इन तीनों को ऐड करो, तो तुम देखो मैं पहले एक वेक्टर को लेके आई, फिर मैं दूसरे वेक्टर को लेके आई, फिर मैं तीसरे वेक्टर को लेके आई, इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक ही तो रिजल्टेंट है। कहाँ मेरा अप्रोच बदला है? अगर मैं तुम्हें बोलूं पहले ये वेक्टर को ले आओ फिर ये वेक्टर को ले आओ और ऐड करो, मुझे अगर बोला गया इन दोनों को ऐड करो तो मेरा अप्रोच कहाँ चेंज हुआ है? एंगल्स बदलते जा रहे हैं, सिचुएशंस बदलती जा रही है, मेरा अप्रोच कब चेंज हुआ? मैं पहले ए वेक्टर को लेके आई फिर मैं बी वेक्टर को लेके आई, इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाऊं, वही तो मेरा रिजल्टेंट होता है। अगर आप मुझे बोल रहे हो कि इन दोनों vectors को ऐड करो, तो पहले मैं एक वेक्टर को लेके आऊंगी फिर मैं दूसरे वेक्टर को लेके आऊंगी, इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाऊं, वही तो मेरा रिजल्टेंट है। What has changed? Nothing has changed.
चाहे दो vectors के बीच में किसी भी तरीके का एंगल हो, अगर आपको बोला गया है ऐड करो, चाहे वो दो vectors को ऐड करने को बोले, चार vectors को ऐड करने को बोले, एक वेक्टर लेके आते फिर दूसरा वेक्टर, फिर तीसरा वेक्टर, फिर चौथा वेक्टर, फिर इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाते हैं रिजल्टेंट को निकालने के लिए। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ बेस्ट वे बताऊं क्या है, बेस्ट वे है वेक्टर को रिजॉल्व करो एक्स और वाई एक्सिस वाले कंपोनेंट में। तो ये मेरे पास आ गया टोटल रिजल्टेंट जो एक्स डायरेक्शन में है, ये मेरे पास आ गया टोटल रिजल्टेंट जो वाई डायरेक्शन में है। मैं तुम्हें ऑलरेडी बता चुकी हूँ सबसे बेस्ट होता है इस वे से सॉल्व करना, क्योंकि इन दोनों के मैग्नीट्यूड के बीच में मुझे सिर्फ पाइथागोरस लगाना है ये वाले मैग्नीट्यूड को निकालने के लिए। This is not a practice session, we are understanding vectors. उसी तरीके से मानो अगर मैं वेक्टोरिकल सब्ट्रैक्शन करूं तो वेक्टोरिकल सब्ट्रैक्शन कोई और चीज नहीं है, vectorial subtraction is vectorial addition. गौर फरमाइएगा, और इसके बाद मोशन इन वन डायमेंशन को हम लोग शुरू करेंगे। This is not a practice session. अगर तुम्हें बोला जाए वेक्टोरिकल सब्ट्रैक्शन करो तो वेक्टोरिकल सब्ट्रैक्शन भी एक तरीके का वेक्टोरिकल एडिशन ही तो है। जैसे कि मानो अगर मुझे बोला जाए ए माइनस बी करो, नहीं करूंगी मैं, ए माइनस बी नहीं करूंगी, मैं ए में ऐड करूंगी माइनस बी, मतलब मैं ए में बी को नहीं ऐड करूंगी, मैं ए में ऐड करूंगी एक ऐसा वेक्टर जो बी के मैग्नीट्यूड का है लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में। अगर मुझे बोला जाता है बी माइनस ए करो, मैं नहीं करूंगी, क्योंकि मैंने वेक्टोरिकल एडिशन सीख लिया भाई, अब मैं बार बार डिफरेंट डिफरेंट चीजें थोड़ी सीखूंगी। So I will not, you know, I will not खर्चा my brain in understanding vectorial subtraction because I have understood a lot uh, about vectorial addition. तो अगर मुझसे बोला जाता है b minus a करो, मैं b minus a नहीं करूंगी, मैं ऐड करूंगी, मैं b में ऐड कर दूंगी एक ऐसा वेक्टर जो a के मैग्नीट्यूड का है ऑपोजिट की डायरेक्शन में। जैसे कि देखना यहाँ पर मैं तुम्हें बोलूं कि a का वेक्टर इस डायरेक्शन में है, ठीक है, ध्यान से देखना, a का वेक्टर इस डायरेक्शन में है छह के मैग्नीट्यूड का, और मैं कुछ भी ले सकती हूँ। मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि बी का वेक्टर इस डायरेक्शन में है दो के मैग्नीट्यूड का, ठीक है, let me give you an example, क्योंकि अगर तुमने वेक्टोरिकल एडिशन सीख लिया, vectorial subtraction is vectorial addition, पांच, पांच या दो मिनट का टॉपिक है ये। क्यों? क्योंकि एक और आधे घंटे हम लोगों ने सिर्फ vectors और वेक्टोरिकल एडिशन पे बात की है। Concepts will not be change. For example if I give you, देखना अगर मानो मैं तुम्हें बोलूं, let us take an example, मैं तुम्हें बोलूं ए प्लस बी करूं, तो तुम पहले ए लेके आओगे, ये देखो तुम ए ले आए, फिर तुम बी लेके आओगे, ये देखो बी ले आए, तो वही इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाना, ये तुम्हारे पास आ गया ए प्लस बी। मानो मैं तुम लोगों को बोलूं ए माइनस बी करो, तो भाई मेरे कंसेप्ट्स नहीं चेंज हो रहे। ए माइनस बी का मतलब मैं ए के अंदर बी को नहीं ऐड करूंगी, मैं ए के अंदर एक ऐसे वेक्टर को ऐड करूंगी जिसका मैग्नीट्यूड तो बी का है लेकिन जिसकी डायरेक्शन ऑपोजिट है।
तो मैं सबसे पहले ए को लेके आई, देखो पहले ए को लेके आना है फिर नेगेटिव बी को, तो सबसे पहले मैं ए को लेके आई, छः का मैग्नीट्यूड का है इस डायरेक्शन में, फिर मैं बी को नहीं लेके आ रही, मैं बी के मैग्नीट्यूड को लेके आ रही हूँ बी की ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो ये देखो, ये है मेरे पास A minus B, initial point से लेके फाइनल पॉइंट। अगर मानो तुम मुझे बोलो कि दी आप ऐसा करो बी माइनस ए करो, तो ठीक है, पहले मैं क्या, बी माइनस ए का मतलब क्या, मैं बी में ऐड करूंगी किसको, एक ऐसे वेक्टर को जिसका ए का मैग्नीट्यूड है लेकिन उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में है। तो पहले बी को लेके आओ, ये देखिए vectorial subtraction is vectorial addition. देखना अब के बाद मैं क्या करूंगी, अब के बाद मैं यहाँ पर बी को लेके आऊंगी सबसे पहले। तो ये देखो मैं बी को ले आई सबसे पहले, बी को लाने के बाद मैं ए को नहीं लेके आऊंगी, बी के, बी को लाने के बाद मैं लेके आऊंगी एक ऐसे वेक्टर को जिसका ए का मैग्नीट्यूड है लेकिन जो ए की ऑपोजिट डायरेक्शन में है। तो ये देखो इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाओ, तुम्हारे पास आ जाएगा तुम किस में किसको ऐड कर रहे थे। तो जैसे मैं बी में नेगेटिव ए को ऐड कर रही थी तो बी, बी माइनस ए कर रही थी। These are your vectors. Do you all understand me? So vectors are always subtracted using the, uh, using the concepts of vectorial addition. बाकी अब, अब ये तो मैंने देखो जितना भी अभी मैंने फोकस किया है सिर्फ कंसेप्ट्स पे किया है। मैथमेटिक्स बहुत ईजी है, मैथमेटिक्स बहुत ईजी है कि तुम्हें बोला जाए कि भाई इस तरीके से तुम्हारे पास दो vectors हों ए और बी, दोनों के बीच में एंगल है थीटा, मैथमेटिक्स इज ईजी। लेकिन मैथमेटिक्स आना और vectors आने में दिन रात का अंतर है। अगर मानो मैं तुम्हें बोलूं कि भाई ए प्लस बी करो और उसका मैग्नीट्यूड निकालो, मैथमेटिक्स इज ईजी, वो आ जाता है अंडर रूट ऑफ ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos of theta. अगर मानो मैं तुम्हें बोलूं कि ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड निकालना, निकालो, दैट इज ऑल्सो ईजी, ये मेरे पास आ जाता है अंडर रूट ऑफ ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B cos of theta. अब हर चीज को प्रूव थोड़ी करते चलेंगे एग्जाम से साठ दिन पहले। This is easy to apply, mathematics is easy. पूरे के पूरे तुम्हारे Physics के सिलेबस में जनरली तुम्हें मैथमेटिक्स ही दिखेगी, लेकिन अगर vectors नहीं आता है तो हमेशा कुछ कुछ छोटी छोटी चीजों में फंसते रहोगे और तुम्हें कभी समझ नहीं आएगा क्यों फंस रहे हो। Do you understand me? तुम्हें कभी नहीं समझ आएगा क्यों फंस रहे हो। तो तुम इसीलिए फंस रहे थे क्योंकि ये नहीं आता था। I am hoping that the entire vectors topic is clear. Dot product, cross product, kinematics का पार्ट नहीं है। हाँ जी, एक बार देखो, these are the concepts of vectors everyone. The mathematics is easy. ये है मैथमेटिक्स जो तुम लोगों को vectors में, जिस मैथमेटिक्स को तुम लोग अप्लाई करने वाले हो, तो क्या एक ही स्लाइड रखूं क्या? This is mathematics, but this is what the mathematics is based on. जैसे मैंने बोला है, ये प्रैक्टिस सेशंस नहीं है, ये हमारे कंसेप्चुअल बिल्डिंग सेशंस हैं।
ये ऐसे सेशंस हैं कि तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग इंक्रीज होनी चाहिए कि यार हमें vectors ऐसे नहीं विजुअलाइज हुआ था कभी भी। किन किन बच्चों को लगता है कि उनकी विजुअलाइजिंग पावर बढ़ चुकी है, क्योंकि ये कोई भी कर लेगा कि छः के मैग्नीट्यूड का है, चार के मैग्नीट्यूड का है, दोनों के बीच में थर्टी डिग्री एंगल है, ऐड करो। ये करना सबके लिए इजी है। सिक्स का स्क्वायर, फोर का square, two times of six multiplied by four cos of thirty degree, कोई भी कर सकता है। This is not knowing physics. Knowing physics is exactly what we have focused on on this class, in this class. तो अब इसके ऊपर हम लोग मस्त क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। अब इसके ऊपर हम लोग खूब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे हमारे शाम को तीन बजे वाले सेशन में। अभी हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ vectors को समझना था। वेक्टर में क्रॉस प्रोडक्ट आता है, डॉट डॉट प्रोडक्ट आता है। क्रॉस प्रोडक्ट हम लोग करेंगे छोटा सा ही वर्क एनर्जी पावर वाले क्लास में, क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे रोटेशनल मैकेनिक्स वाली क्लास में। यहाँ पर कोई क्रॉस प्रोडक्ट, कोई डॉट प्रोडक्ट नहीं प्रेजेंट है। तो ये दिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। I am hoping ये दिखा है तुम लोगों को। और ये हमारा जो vectors है बच्चों, ये देखो क्लियर होता हुआ। मेरा बिल्कुल मन नहीं था vectors को कराने का, because I believe कि मतलब ऐसे बच्चे तो नहीं दे neet जिन्होंने पिछले दो साल में vectors नहीं पढ़े हैं ना, वो बच्चे कैसे क्रैक करेंगे neet 2024 बताओ। क्योंकि अगर उन्होंने वेक्ट, मतलब vectors is the entire basis of three units of your syllabus, तो दो साल में अगर चार घंटे देके vectors नहीं किए हैं, I am being very honest with all of you, तो वो बच्चे फिर कैसे डिजर्व करते हैं neet 2024 क्रैक करना। मेरा बिल्कुल मन नहीं था ये करने, ये करवाने का, बट ठीक है, लॉन्च के दौरान तुम लोगों ने बोला कि दी बेसिक मैथमेटिकल टूल भी करा दो, तो ये भी मैंने करा दिया है। और ये हमारा जो vectors है खत्म होता हुआ, इस नॉलेज के बिना मैकेनिक्स नहीं आएगी। ऑल्दो इतनी कॉम, मतलब हम लोगों ने बहुत ही बेसिक्स से बात की है, तो बेसिक्स क्लियर हो जाने चाहिए। ठीक है जी। Now let us take a quick break और मिलते हैं अभी हम लोग एट, मिलते हैं अभी हम लोग एट फोर्टी ए एम के ऊपर। ठीक है। Motion in 1D, do not worry, motion in 1D क्या, motion in 1D को आधे घंटे में कंप्लीट करा दूंगी, कंसेप्ट ही तो कराने हैं। मेजर क्वेश्चन प्रैक्टिस तो हमारी तीन बजे ही होगी ना, तो ये जो क्लासेस हैं वो तो सिर्फ और सिर्फ कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए है ना, कंसेप्ट्स के ऊपर है ना, कुछ कुछ क्वेश्चंस करते हैं हम सिर्फ क्लास में। मेजर क्वेश्चन प्रैक्टिस तो हमारी शाम को ही होनी है, मतलब दोपहर को ही होनी है। सो फोर एट फोर्टी ए एम के ऊपर जो हमारी क्लास है रिज्यूम होगी। आराम से पानी वानी पी लो, मस्त रेस्ट करो और मिलते हैं eight forty, eight forty A M के ऊपर। नहीं चलो इसको थोड़ा सा कम कर देती हूँ, ज़्यादा हो गया। एट थर्टी सिक्स ए एम, चार मिनट का ब्रेक ले लो।
ठीक है जी, चलो okay, I will be back. Like कर देंगे बच्चे सारे के सारे, अ, बच्चे इस सेशन को, अगर तुम्हें vectors की अंडरस्टैंडिंग तुम्हारी इंक्रीज हो गई है, अगर तुम्हें अच्छा लगा है कि इस पूरे मेरे स्केड्यूल में एक और आधा घंटा मैंने सिर्फ तुम्हारे लिए ऐड किया है वेक्टर समझाने के लिए। Okay, now let us meet at 8:36 AM.
Hi everyone, I am back. एक बार जरा सा बता दो, am I clearly audible and visible? हाँ जी, फटाफट से बताइए, am I clearly audible and visible, एक बार बता दो और फिर बाद में हम लोग शुरू करते हैं। अरे ये क्या हुआ, और फिर बाद में हम लोग रिज्यूम करते हैं हमारे बच्चों ये वाली क्लास को, ठीक है। मोशन इन वन डायमेंशन हम लोग करने वाले हैं। इतना छोटा चैप्टर है। देखो कुछ बच्चे बोल रहे थे कि दी काइनेमेटिक ग्राफ्स कब होंगे, तो देखो मोशन इन वन डायमेंशन के साथ मैंने vectors कराए हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कुछ तो मैं मोशन इन टू डायमेंशन के साथ भी कराऊँगी ना। तो मोशन इन वन डायमेंशन के साथ vectors करा दिए, मोशन इन टू डायमेंशन के साथ तुम लोगों को काइनेमेटिक ग्राफ्स करा दूँगी। Don't worry, nothing is going to be left out. जो भी चैप्टर में है हम सारी की सारी चीजों को कवर करने वाले हैं, ठीक है। अब बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा बच्चों, क्योंकि अभी हम लोग शुरू कर रहे हैं। एक घंटे में मोशन इन वन डायमेंशन के सारे कंसेप्ट्स को डिस्कस कर लेंगे, कुछ कुछ क्वेश्चंस कर लेंगे, और इसके ऊपर आज जो हमारा क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन होगा, मैक्सिमम क्वेश्चन ऑब्वियसली बात है इसी के ऊपर रहेंगे, क्योंकि आपके vectors की डीपीबी आपकी पूरी मैकेनिक्स है, पूरी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, पूरी मैग्नेटिक Physics है। तो आज जो दो घंटे का सेशन होगा उसमें आधा घंटा वेक्टर के ही क्वेश्चंस करेंगे और एक और आधा घंटा हम लोग सिर्फ काइनेमेटिक्स के क्वेश्चंस करने वाले हैं। So don't worry about it. I'm hoping I'm clearly audible and visible. I'm hoping I can begin with the class. I, I'm hoping I can start with motion in one dimension. तो मोशन इन वन डायमेंशन जिस, अ, जिसके इसको समझने के लिए जो मैथमेटिकल टूल रिक्वायर्ड था vectors, वो हम लोगों ने कर लिया है, ठीक है। अब मानो अगर मैं मोशन के ऊपर आ जाऊं तो मोशन का मतलब क्या होता है? मोशन का मतलब एक जगह से लेके दूसरी जगह तक जाना। ऑब्वियसली बात है, एक जगह से लेके दूसरी जगह तक जाना, इसी को मोशन बोला जाता है। अब वो मोशन लाइन में भी हो सकता है और वो मोशन ना ऊपर नीचे भी हो सकता है। मतलब देखो, वो मोशन लाइन में भी हो सकता है, स्ट्रेट लाइन में, उसको मोशन इन 1D बोला जाता है, जो हमारे आज का टॉपिक है।
वो मोशन एक प्लेन में भी हो सकता है जहां पर एक्स एक्सिस भी आ रहे हो और वाई एक्सिस भी आ रहे हो। मतलब आज की क्लास में ऐसे वेक्टर से हम लोग डील ही नहीं करेंगे जो या तो एक दूसरे से पैरेलल या फिर एक दूसरे से एंटी पैरेलल ना हो। वो आ गया है ना, वो आ गया वन डायमेंशन जहां पर एक लाइन है। जहां पर इस तरीके से एक्स वाई प्लेन में हो मोशन, वाई जेड प्लेन में हो, वो मोशन इन टू डायमेंशन है, और जो थ्री डी स्पेस में हो वो थ्री डायमेंशन है। हमें इसके बारे में बिल्कुल बात नहीं करनी है। ये हमारा कल का चैप्टर है, ये हमारा आज का चैप्टर है। बहुत ही प्यारा चैप्टर है ये। देखो सबसे पहले ऑब्वियसली बात है, अगर मोशन के बारे में बात कर रही हूँ तो मैं एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक जा रही हूँ। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई मैं ना यहाँ पर ऐसा कर रही हूँ, ए से लेके सी तक जा रही हूँ, तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि तुम जैसे खिसक रहे हो या फिर तुम जैसे मूव कर रहे हो उसको बताने के दो तरीके हैं। या तो तुम डिस्टेंस को डिफाइन कर दो या तुम डिस्प्लेसमेंट को डिफाइन कर दो। डिस्टेंस होता है तुम कितने कदम चले उस बेसिस के ऊपर कि एक्चुअली में तुमने जो पाथ लिया है उस पाथ की लेंथ क्या थी। इसका कोई मैग्नीट्यूड नहीं होता बच्चों, इसकी कोई आ, मतलब ऑब्वियसली बात है ये इसका मैग्नीट्यूड होता है लेकिन डायरेक्शन नहीं होती। इसका मतलब ये जो है एक स्केलर क्वांटिटी है। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई ये तुम्हारा घर है, ये तुम्हारा स्कूल है, ठीक है, तुम ये वाला रास्ता लेके गए और मानो जिस स्कूटी को तुम लोग चला रहे थे उस स्कूटी के ऊपर आए कि तुम सिक्सटी किलोमीटर चले हो, तो तुम्हारा डिस्टेंस आ गया सिक्सटी किलोमीटर्स। लेकिन डिस्प्लेसमेंट होता है तुम कितना खिसके हो कि what is the shortest distance between the initial position and the final position, that is displacement. तो एक इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाने में काफ़ी डिस्टेंसेस मैं कवर कर सकती हूँ, काफ़ी पाथ मैं ले सकती हूँ, काफ़ी डिफरेंट उनकी पाथ लेंथ हो सकती है, लेकिन एक इनिशियल पॉइंट और एक फाइनल पॉइंट के लिए एक ही डिस्प्लेसमेंट होता है जो इनिशियल पॉइंट से शुरू होगा और फाइनल पॉइंट तक खत्म होगा। तो तुम देख पा रहे हो डिस्टेंस की कोई डायरेक्शन नहीं है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट इज तुम किस डायरेक्शन में खिसके हो, कितने मैग्नीट्यूड से। जैसे कि मानो अगर तुम लोग यहाँ से लेके यहाँ तक गए हो तो ये तुम्हारी डिस्प्लेसमेंट आ गई, क्योंकि ये तुम्हारा इनिशियल पॉइंट था, ये तुम्हारा फाइनल पॉइंट था। तो यही जो वेक्टर है इसको डिस्प्लेसमेंट वेक्टर बोला जाता है, है ना। तो डिस्प्लेसमेंट क्या है? डिस्प्लेसमेंट मेरे पास एक वेक्टर है जो शुरू होगा इनिशियल पॉइंट से लेके खत्म होगा फाइनल पॉइंट के ऊपर। इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा? इस वेक्टर की जो लेंथ है। जैसे कि मानो मैं तुम लोगों को दो, दो एग्जाम्पल्स देती हूँ। मानो बच्चों अगर मैं ए से लेके बी तक कुछ इस तरीके से जाऊं, लेट अस अज्यूम मैं ए से लेके इस तरीके तक, ए से लेके बी तरी, बी से, ए से लेके बी तक मैं ऐसे गई। अब मानो अगर मैं तुमसे पूछती हूँ कि भाई बताओ तुमने कितना डिस्टेंस कवर किया, it is not complicated, it is तुम कितने पाथ चले हो, तुमने जो पाथ लिया है उसकी लेंथ कितनी थी। तो तुम देखो तुम पहले इस तरीके से सौ मीटर और पाँच मीटर, एक सौ पाँच मीटर चले, फिर तुम और पाँच मीटर चले, तो तुम टोटल कितना चले, तुम टोटल एक सौ दस मीटर चले।
ये होता है डिस्टेंस। अब अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूं तो डिस्प्लेसमेंट यार वेक्टर है जो शुरू होता है इनिशियल पॉइंट से लेके खत्म होता है फाइनल पॉइंट के ऊपर। This is my displacement. तो अभी अगर आप मुझसे पूछते हैं कि भाई बताओ यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई है, तो मैं बता सकती हूँ कि भाई जो डिस्प्लेसमेंट है 100 के मैग्नीट्यूड की हुई है एक्स की डायरेक्शन में, 100 के मैग्नीट्यूड की हुई है एक्स की डायरेक्शन में। अब की बात मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई तुम ऐसे मूव किए हो, ए से लेके बी तक ऐसे मूव किए हो। अब मैं तुमसे पूछूं कि भाई बताओ डिस्टेंस कितना है, तो डिस्टेंस हो गया तुम कितने कदम चले, तो तुम देख लो मतलब तुम कितनी लेंथ चले, तो तुम 100 मीटर की लेंथ ही चले हो। अब अगर मैं तुमसे पूछूं कि भाई बताओ यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट कितना है, तो अब की बार तो मैं स्ट्रेट लाइन में मूव की हूँ ना, मैं बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में मूव की हूँ, मैं कोई टेढ़ा मेढ़ा नहीं मूव की। तो जब मैं स्ट्रेट लाइन में मूव करती हूँ तो जो डिस्टेंस का मैग्नीट्यूड है वही देखो डिस्प्लेसमेंट का भी मैग्नीट्यूड हो जाता है। तुम देख पा रहे हो that when the body is moving back, sorry, when the body is moving in a straight line without turning back, the magnitude of distance, it is equal to the magnitude of displacement. तो I can say distance और dis और डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के मैग्नीट्यूड का सेम होना पॉसिबल है। अब मानो अगर मैं यहाँ पर तीसरा सिनेरियो लेती हूँ to close this, this discussion, it is, मानो अगर मैं यहाँ पर ए से शुरू करूं और फिर बाद में मैं ए के ऊपर ही खत्म कर दूं, मानो अगर मैं ऐसे मूव करूं, ए से लेके बी तक गई, बी से लेके सी तक गई, सी से लेके बी तक गई, बी से लेके ए तक आई। अब मैं इस जर्नी के लिए तुमसे, तुमसे पूछ रही हूँ कि भाई बताओ डिस्टेंस का कितना मैग्नीट्यूड है। तो डिस्टेंस क्या होता है कि तुमने जो पाथ लिया है उसकी लेंथ क्या है। तो ऐसे 100 मीटर चल लिए, ऐसे 100 मीटर चल लिए, तो तुम टोटल 200 मीटर चले हो। डिस्टेंस की कोई डायरेक्शन नहीं होती। देखिए डिस्टेंस की बच्चों कोई डायरेक्शन नहीं होती। अब मानो अगर मैं तुमसे पूछूं डिस्प्लेसमेंट कितना है, तो तुम बोलोगे यार दी डिस्प्लेसमेंट तो नहीं है यार, मैं जहां पर हम पह-, पहले जहां पर थे हम बाद में भी वहां वहीं पे, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट का वेक्टर तो वो है ना जो इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाता है। जो हमारा इनिशियल पॉइंट था वही हमारा फाइनल पॉइंट है। तो डिस्प्लेसमेंट क्या यहाँ पर है? डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर नहीं है। So can I say that the body, when the body returns back to its original position, displacement is zero. Displacement क्या होती है? जीरो होती है। मानते हैं सब ये बच्चे कि अगर मानो बॉडी मूव करे और अपने इनिशियल पोजीशन के ऊपर वापस आ जाए, डिस्प्लेसमेंट जीरो होती है। तो ऐसा हो सकता है कि जो डिस्प्लेसमेंट है वो डिस्टेंस से छोटी हो, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं होगा कि डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड बड़ा हो और डिस्टेंस का मैग्नीट्यूड छोटा हो। तो मैं एक बात बताऊं, क्या ऐसा कभी भी हो सकता है कि तुम जिस लेंथ से चले हो अच्छा, यहाँ पर 210 मीटर आ गया, बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो। यहाँ पर इस तरीके से एक सौ, एक सौ पाँच, यहाँ पर आ गया 105, 210। अब मानो अगर मैं उस कंसेप्ट पे आऊँ जिसके ऊपर मैं फोकस कर रही थी, तो तुम देख पा रहे हो ना, ऐसा हो सकता है कि डिस्प्लेसमेंट ना हुई हो लेकिन बॉडी मूव की हो। जैसे कि ये वाले सिनेरियो में बॉडी मूव की लेकिन डिस्प्लेसमेंट नहीं था। ऐसा भी हो सकता है बॉडी जितना मूव की है उतनी ही उसकी डिस्प्लेसमेंट है। It is when body is moving in the straight line without turning back. तो मैं बोल सकती हूँ ऐसा हो सकता है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड सेम हो। ऐसा भी हो सकता है डिस्टेंस का मैग्नीट्यूड बड़ा हो, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड छोटा हो। लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता कि बॉडी ने मूव करते हुए जो पाथ लेंथ कवर की है वो छोटी है और इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक का डिस्टेंस बड़ा है। ऐसा कभी नहीं होगा कि जो डिस्टेंस है वो छोटा है और डिस्प्लेसमेंट बड़ा है। कैसे होगा बताओ? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट का मतलब ही होता है सीधा रास्ता इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक। तो तुम इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक इससे छोटे डिस्टेंस के ऊपर पहुंच ही नहीं सकते। Because what is displacement? Displacement is the shortest distance between the initial position and final position ना। तुम इनिशियल से लेके फाइनल तक जब सीधा जाओ तब तुम्हारा डिस्प्लेसमेंट आता है। तो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं होगा कि तुम इससे छोटा रास्ता लेके इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जा सको। इसीलिए इट इज नॉट पॉसिबल कि जो मेरे पास डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड है वो बड़ा हो और डिस्टेंस का मैग्नीट्यूड छोटा हो। तो डिस्टेंस तुम्हारी पाथ लेंथ है जो एक स्केलर क्वांटिटी है, हमेशा पॉजिटिव होगी। डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर है जो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलती कि यहाँ से बॉडी ऐसे 4 मीटर जाती है, फिर बॉडी इस तरीके से ऐसे 6 मीटर जाती है। तो देखो ना, ये मेरे पास इनिशियल पॉइंट आ गया, ये मेरे पास फाइनल पॉइंट आ गया। मैं तुमसे डिस्टेंस पूछूं तो पहले 4 मीटर मूव किए, फिर 6 मीटर मूव किए, तो तुम्हारा डिस्टेंस तो आ गया 10 मीटर। लेकिन अगर मानो मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूं तो तुम देखो ना, तुम इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक गए हो, तो डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड तो 2 मीटर का है, लेकिन डायरेक्शन क्या आ गई, नेगेटिव आई का। सो ऑब्वियसली बात है, vectors में पॉजिटिव और नेगेटिव डायरेक्शन सिग्निफाई करती हैं। डिस्प्लेसमेंट भी एक वेक्टर है, तो डिस्प्लेसमेंट भी इस तरीके से पॉजिटिव या फिर नेगेटिव हो सकता है। एक और क्वेश्चन मैं यहाँ पर कराती हूँ, फिर बाद में हम लोग आगे बढ़ते हैं। मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि बॉडी ने क्या किया, बॉडी ए से लेके सी तक गई, फिर बी तक वापस आई, फिर दोबारा से सी तक चली गई। मैं तुम्हें बोल रही हूँ डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बताओ, तो डिस्टेंस तो बहुत ईजी, डिस्टेंस होता है आप कितने कदम चले हो, वो तो नॉर्मल वो तो मेरे पास नॉर्मल स्केलर क्वांटिटी, उसको मैं नॉर्मली ऐड करूंगी। तो पहले हम ऐसे चले 25 मीटर, पहले ऐसे चले 25 मीटर, फिर ऐसे चले 5 मीटर, फिर दोबारा से ऐसे चले 5 मीटर, तो हम 35 मीटर चले ना। हम कितना डिस्टेंस चले, हम यहाँ पर 35 मीटर का डिस्टेंस चले।
थर्टी, थर्टी फाइव का डिस्टेंस चले ना, पहले पच्चीस फिर पाँच और फिर पाँच। अब अगर आप हमसे डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं तो भाई देखो बहुत सीधी बात है, डिस्प्लेसमेंट का वेक्टर इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाता है। तो अगर मानो मैंने मूव करना यहाँ से शुरू किया था और ख़त्म मैं यहाँ पर कर रही हूँ, so this is my displacement vector. तो मैं देख पा रही हूँ मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी। मैग्नीट्यूड के ऊपर फोकस करूँ तो पच्चीस का मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन के ऊपर फोकस करूँ तो आई कैप है। वेरी जेन्युइन है ना, टू डायमेंशन पे तो जाना ही नहीं है हम लोगों को, वन डायमेंशन के ऊपर ही रहना है। बस ये है, this is my distance and this is my displacement. इतना तुम्हें समझ आना चाहिए, क्योंकि जिस रेट से बॉडी डिस्टेंस कवर कर रही है उसको स्पीड बोला जाता है, और जिस रेट से बॉडी डिस्प्लेसमेंट शो कर रही है उसको वेलोसिटी बोला जाता है। ध्यान दीजिएगा, motion in 1D के ऊपर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में से इससे ज्यादा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आप सिर्फ स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहे हैं, है ना। आप सिर्फ स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहे हैं, आप कभी भी एक्स से लेके वाई एक्सिस तक नहीं जा रहे, वाई से लेके जेड तक नहीं जा रहे। एक्स में है तो एक्स में है, वाई में है तो वाई में है, जेड में है तो जेड में है। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ ये डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट था। अब मैं तुम्हें कह रही हूँ जिस रेट से डिस्टेंस बॉडी कवर कर रही है वो स्पीड है। तो ऑब्वियस सी बात है, डिस्टेंस अगर स्केलर क्वांटिटी है तो स्पीड भी स्केलर क्वांटिटी होगी। वैसे ही बॉडी जिस रेट से डिस्प्लेसमेंट कवर कर रही है वो वेलोसिटी है। डिस्प्लेसमेंट अगर एक वेक्टर है तो वेलोसिटी भी वेक्टर हो गया। जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है उस डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी, क्योंकि मानो अगर मैं बोलूं velocity is displacement divided by time, तो ऑब्वियस सी बात है जो डायरेक्शन इसकी है वही डायरेक्शन इसकी है, है कि नहीं। तो ये जो स्पीड है या फिर बच्चों ये जो वेलोसिटी है वो दो तरीके से डिफाइन की जाती है। सबसे पहले तो होते हैं एवरेज, जो सबसे जेन्युइन है। मतलब जब तुम छोटे हुआ करते थे ना नाइन्थ टेंथ में, जब भी तुम्हारे स्पीड या फिर वेलोसिटी आया था तब जैसे निकालते थे, that is average और वेलोसिटी। कि मानो तुमसे पूछा जाए कि भाई time is equal to one second से लेके time is equal to four second के बीच में बताओ कितनी स्पीड है, तो तुम देखोगे वन सेकेंड से लेके चार सेकेंड तक कितना डिस्टेंस कवर किया है और उसको इस तीन सेकेंड के टाइम इंटरवल से डिवाइड कर दोगे, है ना, कि बॉडी ने इतना डिस्टेंस कवर किया तीन सेकेंड में, तो उन तीन सेकेंड्स के लिए एवरेज स्पीड ये है। या फिर बॉडी ने इतना डिस्प्लेसमेंट कवर किया है उन तीन सेकेंड में डिवाइडेड बाय तीन सेकेंड, वो उसकी एवरेज वेलोसिटी है। जैसे कि मानो मैं एक क्वेश्चन की हेल्प से समझाऊं यहाँ पर तुम लोगों को। मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई बॉडी ना यहाँ से मोशन कर, शो करना शुरू करती है, मानो this is my initial point, ठीक है। अब बॉडी क्या किया, बॉडी यहाँ से लेके यहाँ तक गई और यहाँ से लेके यहाँ तक आई। अब मैं तुम्हें बोलूँ कि पूरी की पूरी जर्नी के लिए आप जरा सा बताइए एवरेज स्पीड कितना है और एवरेज वेलोसिटी कितना है। तो मैं बोलूँ एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी तुम्हारे बचपन वाली बातें हैं। कितना डिस्टेंस डिवाइडेड बाय कितने टाइम में वो एवरेज स्पीड है, कितना डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय कितने टाइम में वो आपकी एवरेज वेलोसिटी है। तो सबसे पहले ऐसा करते हैं, one step at a time.
एवरेज स्पीड के ऊपर फोकस करते हैं। तो आप हमें बोल रहे हैं कि बॉडी सबसे पहले यहाँ से लेके यहाँ तक गई, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक आई और पूरा का पूरा टाइम उसको ट्वेंटी सेकेंड्स लगा। तो मुझे यहाँ पर यही देखना है ना कि इन ट्वेंटी सेकेंड्स में, गौर फरमाइएगा, मुझे यही तो देखना है कि time is equal to zero से time is equal to twenty seconds के बीच में बॉडी ने कितना डिस्टेंस कवर किया है, डिवाइडेड बाय जीरो से लेके ट्वेंटी सेकेंड्स तक कितने, कितना टाइम है। This is my average speed, distance by time. तो अब देखो अगर मैं डिस्टेंस की बात करूं तो तुम देखो ना, यहाँ से लेके यहाँ तक आगे मेरे पास सोलह मीटर, देखो ना यहाँ से लेके यहाँ तक आगे मेरे पास सोलह मीटर, यहाँ से लेके यहाँ तक आगे मेरे पास अठारह मीटर, थर्टी फोर मीटर। तो मैं बोलूंगी कि यार आपने, क्योंकि आप एवरेज स्पीड को एक इंटरवल के लिए निकालते हैं कि तुम्हें बोला हुआ है कि जीरो सेकंड से बीस सेकंड के बीच में, तुम्हें बोला हुआ है इस पूरी की पूरी जर्नी के लिए एवरेज स्पीड बताओ, तो तुम देखोगे पूरी की पूरी जर्नी में कितना डिस्टेंस कवर हुआ है डिवाइडेड बाय पूरी की पूरी जर्नी का टाइम कितना है। तो मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि पूरी की पूरी जर्नी में मैंने यहाँ पर कितना सिक्सटीन मीटर प्लस एटीन मीटर इतना डिस्टेंस कवर किया है, कितने टाइम में, ट्वेंटी सेकेंड्स में। तो मैं बोलूँगी मैंने थर्टी फोर मीटर का डिस्टेंस कवर किया है ट्वेंटी सेकेंड्स में, वैल्यू कितनी आ गई, one point seven metre per second. This is not complicated. Motion in two D है ही नहीं, मैं वही तो बोल रही थी, तुम लोग स्ट्रेस में आ गए थे जब मैं vectors करा रही थी, motion in one D R I P, motion in one D R I P. Don't you think it is a little arrogant to assume that you know how to teach better than I do? Nothing is R I P, सब बिल्कुल अच्छे से होगा, जैसे कल यूनिट्स एंड डिमेंशंस हुआ है वैसे ही आज ये होगा। काइनेमेटिक्स बड़ा चैप्टर नहीं है, पूरी काइनेमेटिक्स को एक घंटे में करा सकती हूँ सारे के सारे कंसेप्ट्स को मैं, समझे? मेजरली तो क्वेश्चन प्रैक्टिस ही है ना, और ये तो फिर भी वन डी है, टू डी में तो दस हजार क्वेश्चंस बन सकते हैं, वन डी में क्या एक ही लाइन में आप इधर उधर हो रहे हो। ये आ गया one point seven metre per second. अब मानो अगर तुमसे पूछा जाए कि पूरी की पूरी जर्नी के लिए एवरेज वेलोसिटी निकालो, हाँ जी, तुम्हें बोला जाए एवरेज वेलोसिटी निकालो, तो पूरी की पूरी जर्नी के लिए एवरेज वेलोसिटी हो जाएगा कि पूरी की पूरी जर्नी में पहले तो आप ये बताओ मैंने कितना डिस्प्लेसमेंट शो किया है और पूरी की पूरी जर्नी में कितना टाइम लगा है। ये टाइम इस तरीके से डिवीजन में आ गया। तो तुम देखो ना, तुम ऐसे करके ऐसे गए हो ना, ये इनिशियल पॉइंट है, ये फाइनल पॉइंट है। तो आप देखिए ये मेरे पास इनिशियल पॉइंट है, ये मेरे पास फाइनल पॉइंट है। तो मेरा डिस्प्लेसमेंट दो मीटर का है। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या करता है, इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाता है ना। तो तुम बोलोगे कि दी डिस्प्लेसमेंट दो के मैग्नीट्यूड का है नेगेटिव एक्स की डायरेक्शन में। ये देखो दो के मैग्नीट्यूड का है नेगेटिव एक्स की डायरेक्शन में, और ये डिस्प्लेसमेंट आया है हमारी पूरी की पूरी जर्नी में जो बीस सेकेंड की थी। तो आंसर मेरे पास देखो कितना आया, आंसर मेरे पास आ गया negative zero point one I cap metre per second.
देख पा रहे हो कि भाई जो मेरे पास वेलोसिटी है नेगेटिव की डायरेक्शन में है, जो एवरेज वेलोसिटी है नेगेटिव की डायरेक्शन में है और मैग्नीट्यूड है 0.1 मीटर पर सेकेंड। और कोई क्वेश्चन वन डायमेंशन में बनता ही नहीं है क्योंकि आप स्ट्रेट लाइन में मूव करे जा रहे हैं। So this is what I mean by average speed and average velocity कि एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल में आपने कितना डिस्टेंस कवर किया है divided by the time of that time interval is average speed. आपने कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया एक टाइम इंटरवल में divided by the time of that time interval is the average velocity. तो कभी भी हम लोग एवरेज स्पीड को डिफाइन करें या फिर एवरेज वेलोसिटी को डिफाइन करें, वो हम हमेशा एक टाइम इंटरवल के लिए डिफाइन करते हैं, हमेशा एक टाइम इंटरवल के लिए हम लोग डिफाइन करते हैं, ठीक है। अब मैं तुम्हें यहाँ पर ये बोल रही हूँ कि मुझे अच्छे से पता है कि मानो अगर बच्चों में एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल लूँ, मानो मैंने एक टाइम इंटरवल लिया, मुझे अच्छे से पता है उस टाइम इंटरवल में डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड सेम हो सकता है, मतलब उस टाइम इंटरवल के लिए एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड सेम हो सकता है। हम जानते हैं कि एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल के लिए डिस्टेंस का मैग्नीट्यूड बड़ा हो सकता है, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड छोटा हो सकता है। इसका मतलब एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल के लिए एवरेज स्पीड बड़ी, एवरेज वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड छोटा हो सकता है। हुआ है ना ये डिस्कशन, यहीं से हम लोगों ने शुरू किया था। हमें अच्छे से पता है कि एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल के लिए डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड कभी डिस्टेंस से बड़ा नहीं होगा। मतलब एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल के लिए एवरेज वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड एवरेज स्पीड से कभी बड़ा नहीं होगा। यही तो कंसेप्ट्स हैं। We just discuss the we just discuss this कि एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल के लिए, एक स्पेसिफिक इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जाने के लिए डिस्प्लेसमेंट ज्यादा से ज्यादा डिस्टेंस के इक्वल टू हो सकता है, कभी भी बड़ा नहीं हो सकता। वैसे, वैसे ही एवरेज वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड है which is displacement by time, तो ये जो एवरेज वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड है ज्यादा से ज्यादा एवरेज स्पीड के इक्वल टू हो सकता है, कभी भी बड़ा नहीं हो सकता, ठीक है। अब यहाँ पर देखो इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन आएगा, तो इन दो रूल्स के बारे में, इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन के इन दो रूल्स के बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन के ऊपर एक घंटा और एक घंटा देना है तो मेरे लेक्चर्स ऑलरेडी यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल है। काइनेमेटिक्स में जितनी भी इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन है तुम्हारे 99% ऑफ क्वेश्चंस में वो सिर्फ ये दो रूल्स हैं। तो ध्यान दीजिएगा फटाफट से ये दो रूल्स क्या हैं, ताकि मैं इनकी हेल्प से तुम्हें और क्वेश्चंस करा सकूँ एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी के ऊपर। तो मानो सबसे पहले तुम्हारे पास, अ, तुम्हें बोला हुआ है कि x raise to power n की डिफरेंशिएशन कर दो x के साथ। तो इस दौरान क्या होता है ना, जो पावर है वो मल्टीप्लिकेशन में आ जाती है और नई पावर एक से छोटी हो जाती है।
This is the basic rule of differentiation कि अगर मानो तुम x raise to power n की डिफरेंशिएशन कर रहे हो x के साथ, तो जो पावर है वो मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगी, नई पावर एक से छोटी हो जाएगी। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ t raise to power three की डिफरेंशिएशन t के साथ करो, तो जो इनिशियल पावर थी देखो तीन मल्टीप्लिकेशन में आ गई और जो फाइनल पावर है एक से कम हो गई, मतलब जो पहले तीन थी वो दो हो गई। Let me repeat one more time. मानो अगर मैं x की, मैं तुम्हें बोलूँ x की डिफरेंशिएशन x के साथ कर दो, मतलब मैंने तुम्हें बोला x raise to power one की डिफरेंशिएशन x के साथ कर दो, तो जो इनिशियल पावर थी वन मल्टीप्लिकेशन में आ गई और अब जो x की पावर है वन से छोटी होगी, पहले वन थी अब जीरो हो गई। So x raise to power anything raise to power zero is one, तो ये वाली वैल्यू आ जाती है वन। इसलिए बोला जाता है x की डिफरेंशिएशन x के साथ करो वन आता है, t की डिफरेंशिएशन t के साथ करो वन आता है, y की डिफरेंशिएशन y के साथ करो वन आता है। कांस्टेंट की डिफरेंशिएशन हमेशा जीरो होती है। The differentiation of a constant, कोई भी कांस्टेंट, वो तीन का डिफरेंशिएशन, जैसे मैं तुम्हें बोलूँ तीन का डिफरेंशिएशन करो, चाहे तुम x के साथ करो या तुम y के साथ करो या तुम t के साथ करो या तुम p के साथ करो, किसी के साथ भी करो, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन हमेशा जीरो होता है। मैथमेटिक्स समझा रही हूँ मैं, ये सिर्फ एक बेसिक रूल के जो डिफरेंशिएशन से एसोसिएटेड है, क्योंकि मुझे इसकी रिक्वायरमेंट है आज वाली ये वाली क्लास में भी और जो हमारा हमारा शाम को प्रैक्टिस सेशन होगा उसमें भी। वैसे ही मानो अगर मैं इंटीग्रेशन के सिनेरियो में बात करूँ, सो, जैसे मोशन और रेस्ट दो ऑपोजिट चीजें हैं ना, वैसे इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन भी दो ऑपोजिट चीजें हैं। यहाँ पर क्या होता है, इनिशियल पावर मल्टीप्लिकेशन में आती है और फाइनल पावर एक से कम हो जाती है। इंटीग्रेशन के दौरान आप because multiply कर रहे हैं यहाँ पे, तो पावर एक से बढ़ जाएगी और नई पावर डिवीजन में आएगी। कि जैसे कि मानो आप x raise to power n का इंटीग्रेशन कर रहे हो x के साथ, तो नई पावर एक से बढ़ जाएगी, मतलब अगर मतलब पावर एक से बढ़ जाएगी, अगर पहले n थी तो अब n प्लस वन हो गई, और यही नई पावर डिवीजन में भी आती है। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ t raise to power two का इंटीग्रेशन करो टाइम के साथ, तो तुम क्या करोगे, पावर को एक से बढ़ा दोगे, ये देखो दो से तीन हो गया, वही नई पावर डिवीजन में आ जाती है। मानो मैंने बोला t का इंटीग्रेशन t के साथ करो, t डॉट डी टी, तो t की पावर अभी यहाँ पर वन है, तो इंटीग्रेशन करूंगी तो पावर एक से बढ़ जाएगी, पहले वन थी अब टू हो गई, और यही नई पावर डिवीजन में इस तरीके से आ जाती है। अब की बार मानो मैंने तुम्हें बोला कि भाई ये जो मेरे पास थ्री है, ठीक है, मैंने तुम्हें बोला थ्री की इंटीग्रेशन करो टाइम के साथ, तो तुम बोलोगे दी यहाँ पर तो टी है ही नहीं, तो थ्री मल्टीप्लाइड बाय वन को मैं लिख सकती हूँ थ्री मल्टीप्लाइड बाय टी की पावर जीरो, बोल सकती हूँ ना मैं कि थ्री की इंटीग्रेशन टाइम के साथ करने का मतलब है थ्री मल्टीप्लाइड बाय वन की इंटीग्रेशन टाइम के साथ करना, मतलब three multiplied three multiplied by t की पावर जीरो के साथ इंटीग्रेशन करना। अब मैं इंटीग्रेशन कर सकती हूँ, क्या हो जाएगा, टी की पावर एक से बढ़ जाएगी तो जीरो से वन आ गई, वही चीज़ डिनोमिनेटर में आ जाता है, तो ये मेरे पास आ गया थ्री टी।
एक बार देख लो, ये मैं बेसिक रूल कराना चाहती थी, तीन बार मैंने इसको यहाँ पर डिस्कस कर लिया, आगे जितने भी क्वेश्चन है हर में डिस्कशन होगा। वैसे ये बेसिक रूल ऑफ इंटीग्रेशन है जहाँ पर मैंने, जिसके बाद में यहाँ पर डिस्कशन मैंने कर लिया। Motion in 1D तो बहुत छोटा है क्योंकि आप सीधा ही मूव कर रहे हैं, आप मुड़ भी नहीं सकते, वरना कितने क्वेश्चन मैं तुम लोगों को देखना कल की क्लास में डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस के ऊपर कराऊँगी जब टू डायमेंशन आएगा। <clears throat> ये ठीक है, दी कांस्टेंट का इंटीग्रेशन क्या होगा, ये कांस्टेंट का ही तो इंटीग्रेशन था, देखो तीन का इंटीग्रेशन किया ना, तो अगर मानो तुम के कांस्टेंट है, तुम कांस्टेंट का इंटीग्रेशन कर रहे हो मानो एक्स के साथ, तो वो के एक्स हो जाएगा। मानो तुम इसका इंटीग्रेशन कर रहे हो टी के साथ, तो वो मेरे पास के टी हो जाएगा। जैसे अभी मैंने तीन का इंटीग्रेशन किया, अ, टी के साथ, तो ये मेरे पास थ्री टी आ गया। वैसे मानो अगर मैं फोर का इंटीग्रेशन करूँगी टी के साथ, तो वो फोर टी आ जाएगा। लॉग वगैरह एक्सपोनेंट वगैरह का इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन आप खुद से सीखेंगे, ठीक है। उसका काइनामेटिक्स से कोई लेना देना नहीं है, हमारी आज की क्लास से कोई लेना देना नहीं है, तो तुम्हें उसके बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है। काइनामेटिक्स सीखने आए हो, काइनामेटिक्स सीखो, ठीक है। अब देखो मैंने तुम लोगों को ये दो रूल्स क्यों बताया ना, क्योंकि मैं इसके ऊपर मानो मैं तुम्हें अभी क्वेश्चन पूछना चाहूँ कि भाई बॉडी की पोजीशन टी टाइम के ऊपर ऐसे गिवन है, मतलब this is how, uh, you can calculate कि मानो अगर टाइम को वन पुट करो तो तुम्हें बॉडी की पोजीशन पता लग जाएगी टाइम वन पे, टाइम टू को पुट करो तो टू सेकेंड पे पोजीशन पता लग जाएगी, थ्री सेकेंड पुट करो तो थ्री सेकेंड पे पोजीशन पता लग जाएगी। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ तो कि भाई बताओ कितनी एवरेज वेलोसिटी है वन सेकेंड से लेके तीन सेकेंड के बीच में, तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ मैं जितना मर्जी चीज़ों को कॉम्प्लेक्स कर लूँ, एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी का वही डेफिनेशन होता है जो मैंने तुम्हें अभी बताया है। जैसे अगर तुम्हें पूछा जाए what is the average velocity one second से लेके तीन सेकेंड के बीच में, तो तुम क्या देखोगे, तुम यही देखोगे ना कि भाई इस दौरान डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है, कि जब मैं वन सेकेंड से लेके तीन सेकेंड तक जा रही हूँ कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है, और वन सेकेंड से लेके तीन सेकेंड के बीच में कितना टाइम है। ऐसे ही सॉल्व करोगे ना। इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन के बारे में मत सोचो, डिफाइन करो, how do you define average velocity. Class integration differentiation के ऊपर नहीं है, मोशन इन वन डायमेंशन के ऊपर है, vectors के ऊपर है। तो एवरेज वेलोसिटी मैं अगर पूछती हूँ एक से लेके तीन के बीच में कि-, कितनी है, तो तुम देखोगे एक से लेके तीन के बीच में कितना डिस्प्लेसमेंट है डिवाइडेड बाय एक से लेके तीन के बीच में कितना टाइम है। तो एक से लेके तीन के बीच में तो दो सेकेंड का टाइम है। अब तुम्हें डिस्प्लेसमेंट निकालनी है तो तुम देख लो ना, बॉडी की पोजीशन तुम देख लो ना वन सेकेंड पे कितनी है, तो वो मेरे पास आ गया फोर मल्टीप्लाइड बाय वन का स्क्वायर प्लस थ्री, जो कि आ गया सात मीटर। फिर तुम देखो बॉडी की पोजीशन जो है तीन सेकंड के ऊपर कितनी है, which is four multiplied by three का square plus three, which is what nine three multiplied by, ये मेरे पास आया है, ठीक है, ये वाली वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई four multiplied by nine plus three, ये वाली वैल्यू आ गई मेरे पास कितनी थर्टी सिक्स प्लस थ्री, ये वाली वैल्यू आ गई थर्टी नाइन, है ना। तो तुम देख लो ना, ये प्रैक्टिस सेशन थोड़ी है बच्चों, देखो this is not a practice session, मैं तुम्हें समझा रही हूँ।
मैं तुम्हें मतलब समझा रही हूँ कि तुम देखो ना बॉडी कितनी खिसकी है। एवरेज वेलोसिटी क्या होता है कि बॉडी कितनी खिसकी है डिवाइडेड बाय कितने टाइम में। तुम, तुम देख पा रहे हो, तुम सात मीटर से लेके थर्टी नाइन मीटर तक आ रहे हो, देख लो। तो तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, थर्टी टू मीटर से खिसक रहे हो ना, तो तुम खिसक गए थर्टी टू मीटर से, कितने टाइम में, दो सेकंड के टाइम में। तुम थर्टी टू मीटर से खिसके हो दो सेकंड के टाइम में, तो ये वाली वैल्यू आ गई सिक्सटीन मीटर पर सेकेंड। वन सेकेंड से लेके थ्री सेकेंड दिया हुआ ना, ध्यान दो एक सेकेंड और तीन सेकेंड के बीच में कितना टाइम होता है। अब मानो मैं तुम लोगों को यहाँ पर एक और क्वेश्चन दूं, मैं तुम्हें बोलूं कि पहले बॉडी we one की स्पीड के साथ मूव करिए डी के डिस्टेंस के लिए, फिर we to की स्पीड के साथ मूव करिए डी के डिस्टेंस के लिए। अब मैं तुमसे एवरेज स्पीड पूछती हूँ, प्रैक्टिस सेशन नहीं है, मैं कंसेप्ट क्लियर कर रही हूँ कि मैं तुम्हें बोल रही हूँ यहाँ से लेके यहाँ तक तुम वी वन की स्पीड के साथ मूव किए, यहाँ से लेके यहाँ तक तुम लोग we to की स्पीड के साथ मूव किए। अब मैं तुमसे पूछती हूँ एवरेज स्पीड कितना है, तो मैं बोल रही हूँ एवरेज स्पीड क्या होता है। एवरेज स्पीड होता है कि पूरे की पूरी जर्नी में हम लोगों ने कितना डिस्टेंस कवर किया है डिवाइडेड बाय पूरे की पूरी जर्नी में कितना टाइम लगा है। तो आप देखिए पूरे के पूरे जर्नी में आप कितना डिस्टेंस कवर, कवर कर रहे हो, पहले डी कर रहे हो फिर डी कर रहे हो, तो पूरे के पूरे जर्नी में तुमने टू डी का डिस्टेंस कवर कर दिया। बस यही लिखना है ना कितने टाइम में। तो मान लो कि यहाँ से लेके यहाँ तक जाने में तुम्हें टी वन का टाइम लगा, यहाँ से लेके यहाँ तक जाने में तुम्हें टी टू का टाइम लगा, तो जो टोटल टाइम, टाइम जर्नी का लगा है it is T one plus T two. बस टी वन और टी टू की ढंग से सब्सटीट्यूशन करनी है। जैसे V one can be written as equal to D by T one, V two can be written as equal to D by T two. तो टी वन को सब्सटीट्यूट करूं वो मेरे पास आ गया D by V one, T two को सब्सटीट्यूट करूं वो मेरे पास आ गया D by V two. Answer मेरे पास आ गया two times of V one V two by V one plus V two. Plus minus में मत फंसो, चाहे इस यहाँ ये कैसे आ रहा है तुम्हें बिल्कुल ना समझ आए हो, because this is addition subtraction multiplication division. तुम देखो what am I doing, because this is not a practice session. Question कैसे सॉल्व करते हैं is not the basis of these questions. What I am trying to say is look how I am changing how what is asked, but while calculating what is asked, I am using the same steps. चाहे ऐसा क्वेश्चन आए या ऐसा क्वेश्चन आए या फिर ऐसा क्वेश्चन आए, मैंने सेम कंसेप्ट्स का इस्तेमाल किया है। अगर आप मुझसे पूछेंगे एवरेज स्पीड कितना है, तो मैं देखूँगी आप किस टाइम इंटरवल में पूछ रहे हैं, उसमें कितना डिस्टेंस है डिवाइडेड बाय उस टाइम इंटरवल का टाइम कितना है। अगर आप मुझसे पूछते हैं वन से लेके तीन, वन से लेके थ्री सेकेंड के बीच में कितना एवरेज वेलोसिटी है, तो मैं देखूँगी वन से लेके थ्री सेकेंड के बीच में बॉडी कितनी खिसकी है, which is the displacement, divided by one से लेके थ्री सेकेंड के बीच में टाइम कितना है। My approach is remaining the same. अगर आप मुझसे पूछते हैं पूरी की पूरी जर्नी के लिए एवरेज स्पीड कितनी है, तो मैं दो-, देखूँगी पूरी की पूरी जर्नी में कितना डिस्टेंस मैं मूव की हूँ, which is two D, divided by पूरी की पूरी जर्नी में कितना टाइम लगा है, पहले लग गया टी वन फिर लग गया टी टू, तो डिवीजन में आ गया T one plus T two.
Speed is equal to distance by time कर सकते हो ना, टी वन आ जाएगा, speed is equal to distance by time करते हो, टी टू आ जाएगा, वही सब्सटीट्यूशन किया है, देर आर नो फॉर्मूलाज। ये फॉर्मूला रट के मत बैठना, कभी जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी। मानो मैं अभी तुम लोगों को यहाँ पर ना एक और क्वेश्चन दूँ, देखना एक बार। मानो मैं आपकी बार तुम लोगों को ये क्वेश्चन दूं कि बॉडी सबसे पहले ना दो सेकंड के लिए मूव करती है तीन मीटर पर सेकंड से, फिर चार सेकंड के लिए मूव करती है, अ, चार सेकंड के लिए मूव करती है छः मीटर पर सेकंड से, फिर एक सेकंड के लिए मूव करती है दो मीटर पर सेकंड से। मानो मैंने तुम्हें बोला कि भाई बताओ यहाँ पर एवरेज स्पीड कितना है, तो तुम देख लो मैं क्वेश्चंस को चेंज कर रही हूँ, मेरा अप्रोच नहीं चेंज हो रहा है, क्योंकि अभी इन सेशंस का अप्रोच तुम्हारी, इन सेशंस का मायना, इन सेशन का बेसिस तुम्हारी कंसेप्चुअल क्लैरिटी है। तो मैं क्वेश्चन चेंज कर रही हूँ, फिर भी कहाँ चीज़ें चेंज हो रही है। अब भी मैं कभी भी किसी भी स्पेसिफिक टाइम इंटरवल के ऊपर अगर टाइम इंटरवल के अंदर तुमसे एवरेज स्पीड पूछूं तो तुम देखोगे कि उस टाइम इंटरवल में बॉडी जो है कितना डिस्टेंस मूव की है डिवाइडेड बाय कितने टाइम में। तो मैं बोल रही हूँ कि जब तक बॉडी यहाँ से लेके यहाँ तक जाती है तब एवरेज स्पीड निकालो। तो तुम देख नहीं पा रहे हो यहाँ से लेके यहाँ तक जाने में कितना टाइम लग रहा है। यहाँ से लेके यहाँ तक देखो दो सेकेंड, चार सेकेंड, एक सेकेंड, यहाँ से लेके यहाँ तक जाने में सात सेकेंड लगे हैं ना। तो मैं देखूंगी कितना डिस्टेंस बॉडी मूव की है इन सात सेकेंड में डिवाइडेड बाय सात सेकेंड। अब D one, D two, D three को निकालना क्या बड़ी बात है भाई, करो स्पीड। मानो अगर मैं तुम्हें बोलूं कि भाई यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो डी वन है, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस डी टू है, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस डी थ्री है। तो मेरे पास आया, आया ना speed is equal to distance by time, मेरे पास आया speed is equal to distance by time, मेरे पास आया speed is equal to distance by time. तो मैं देख पा रही हूँ पहले मैं मूव की छः मीटर, फिर मैं मूव की ट्वेंटी फोर मीटर, फिर मैं मूव की दो मीटर। पूरी की पूरी जर्नी में मैंने इतना डिस्टेंस कवर किया है और पूरी की पूरी जर्नी में लग गए मेरे सात second. This is how I calculate the average speed. ठीक है, ये मैंने अब तुम्हें चार क्वेश्चंस की हेल्प से करा दिया है। I am hoping all of you have the intellect to understand one equation जो तुम लोगों ने क्लास एट्थ में भी किया होगा, नाइन्थ में भी किया होगा, टेंथ में भी किया होगा। Speed is distance by time. बस उस स्पीड के आगे मैं एवरेज लगा रही हूँ कि किसी भी टाइम इंटरवल के लिए एवरेज स्पीड हो जाएगा उस टाइम इंटरवल में कितना डिस्टेंस बॉडी मूव की है डिवाइडेड बाय वो टाइम इंटरवल में कितना टाइम गया है। ठीक है, वन जैसे कि यहाँ पर सात सेकंड गए हैं पूरे के पूरे इस जर्नी में जिसके लिए एवरेज स्पीड पूछी हुई थी। यहाँ पर T one plus T two time गया है, यहाँ पर दो सेकंड का टाइम गया है, यहाँ पर इस तरीके से देख लो बीस सेकंड का टाइम गया है। ये है मेरे पास एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी।
इंस्टेंटेनियस होता है एक वक्त के ऊपर, जैसे कि अभी तक हम लोग बात कर रहे थे एक टाइम इंटरवल में, मैं तुम्हें बोल रही थी एक सेकंड के, एक सेकंड से दस सेकंड के बीच में बताओ एवरेज स्पीड कितनी है, या फिर एक सेकंड से लेके दो सेकंड के बीच में बताओ, या फिर चार सेकंड से लेके छः सेकंड के बीच में बताओ। तो जब भी ऐसे टाइम इंटरवल आता है ना, हाँ जी, जब भी ऐसे इस तरीके से टाइम इंटरवल आता है, उसके बीच में जब हम स्पीड और वेलोसिटी को डिफाइन करें, उनके आगे एवरेज लगता है। लेकिन अगर मैं एक इंस्टेंट के ऊपर डिफाइन करूँ कि मैं तुम्हें बोलूँ time is equal to two second पे बताओ, बताओ time is equal to four second पे बताओ, उसको इंस्टेंटेनियस बोला जाता है। उसको इंस्टेंटेनियस बोला जाता है कि एक पल के ऊपर, एवरेज नहीं। मैं तुमसे ये नहीं पूछ रही कि आज तक तुम्हारे जितने भी टेस्ट आए हैं उन, उनका एवरेज मार्क्स कितना है। मैं तुम्हें बोलूँ तुमने जो तीसरा टेस्ट दिया था उसमें कितने मार्क्स हैं, तो मैंने पूछ रही वन सेकेंड से लेके टू सेकेंड तक कितनी वेलोसिटी है, या फिर वन सेकेंड से लेके टू सेकेंड तक कितनी स्पीड है। मैं तुमसे पूछ रही हूँ वन सेकेंड पे कितनी स्पीड है, इंस्टेंटेनियस स्पीड। मैं तुमसे पूछ रही हूँ वन पॉइंट वन सेकेंड के ऊपर कितनी वेलोसिटी है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। तो ऑब्वियसली बात है एक इंस्टेंट के ऊपर बॉडी की इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी और इंस्टेंटेनियस स्पीड का सेम मैग्नीट्यूड होगा। ऐसे थोड़ी होगा कि time is equal to two second के ऊपर बॉडी की वेलोसिटी है चार मीटर पर सेकेंड और स्पीड है दो मीटर पर सेकेंड, ऐसे थोड़ी हो सकता है। एक इंस्टेंट के ऊपर बॉडी का जो एवरेज, एक इंस्टेंट के ऊपर जो इंस्टेंटेनियस स्पीड है वही उसकी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है। जैसे कि जो तुम्हारा स्पीडोमीटर लगा होता है ना गाड़ी में, स्पीडोमीटर लगा होता है गाड़ी में, वो यही मेजर करता है कि मानो अगर वो स्पीडोमीटर फॉर एग्जांपल वो स्पीडोमीटर इस तरीके से 120 के ऊपर पॉइंट कर रहा है, मतलब उस पॉइंट पे तुम्हारी जो स्पीड है गाड़ी की 120 मीटर पर सेकेंड है, क्योंकि डायरेक्शन से तो लेना देना है नहीं। तो मैं तुम्हें यही बोल रही हूँ कि मानो फॉर एग्जाम्पल मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई बॉडी ना time is equal to two second पे ऐसे मूव कर रही थी दस मीटर पर सेकेंड से, तो अगर मानो मैं time is equal to two second के ऊपर तुमसे पूछूँ कि इंस्टेंटेनियस स्पीड कितनी है, मानो मैं तुमसे do not mind the spelling, अगर मानो मैं इंस्टेंटेनियस स्पीड पूछूँ तो तुम बोलोगे कि दी यार time is equal to two second के ऊपर तो दस मीटर पर सेकेंड है। बस अब अगर मानो मैं तुमसे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी पूछूँ, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी पूछूँ तो तुम बोलोगे कि दी इस पॉइंट पे तो हम दस मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहे हैं एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में। So this is what, this is exactly what I was talking about. Average speed और एवरेज, सॉरी, एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी सेम होगी जब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम होगा। जब डिस्टेंस बड़ा होगा डिस्प्लेसमेंट से, एवरेज स्पीड बड़ी होगी एवरेज वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड से।
है ना। लेकिन मैं एवरेज के ऊपर हो चुका है डिस्कशन, मैं अब इंस्टेंटेनियस की बात कर रही हूँ कि एक पल में दो स्पीड कैसे हो सकती है। एक पल में बॉडी जिस रेट से मूव कर रही है, अगर वो 10 मीटर पर सेकेंड है तो वही 10 मीटर पर सेकेंड इंस्टेंटेनियस स्पीड भी है और वही 10 मीटर पर सेकेंड इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड भी है। So this is what I am talking about, that the instantaneous speed is always going to be equal to the magnitude of the instantaneous velocity. These are the concepts. कि एक पल में जिस रेट से बॉडी मूव करी है वो एक ही होगा। एक ही पल में बॉडी तीन चार रेट से नहीं मूव करेगी। जैसे इस पल में time is equal to 2 second के ऊपर बॉडी 10 मीटर पर सेकेंड के रेट से मूव कर रही है, तो यही इंस्टेंटेनियस स्पीड है और यही इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड भी है। तो ये इंस्टेंटेनियस, अ, स्पीड या फिर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकालने के लिए हम सिर्फ डिफरेंशिएशन करते हैं टाइम के साथ। देखो, हम सिर्फ डिफरेंशिएशन करते हैं टा-, अ, डिस्प्लेसमेंट के टाइम के साथ। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूं कि this is the equation of the position of the body, कि बॉडी की पोजीशन टाइम के साथ ऐसे वेरी कर रही है। तो अब मैं अगर तुमसे पूछूँ कि वेलोसिटी कितने है इतने टाइम के ऊपर, तो तुम्हें क्या करना है, सिर्फ डिफरेंशिएशन करना है। वेलोसिटी की इक्वेशन निकालो, वेलोसिटी की इक्वेशन आ जाएगी d x by d t करके। अब डिफरेंशिएशन करो, थ्री टी स्क्वायर की डिफरेंशिएशन कर दूं सिक्सटी आ गया, छः की डिफरेंशिएशन कर दूं छः आ गया, कांस्टेंट की डिफरेंशिएशन जीरो होती है। तो जब तुम्हारे पास डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन है टाइम, तो जब भी तुम्हारे पास डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन है कि डिस्प्लेसमेंट टाइम के ऊपर कैसे वेरी कर रहा है, याद रखना उसी की टाइम के साथ डिफरेंशिएशन करके मेरे पास ये इक्वेशन आएगी कि वेलोसिटी टाइम के साथ कैसे वेरी करती है। तो मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि भाई वेलोसिटी जिस तरीके से टाइम के साथ वेरी करती है उसकी वैल्यू आ गई सिक्स टी प्लस सिक्स। अब आप मुझसे जिस मर्जी टाइम के ऊपर वेलोसिटी पूछ सकते हैं। आप अगर मुझसे पूछते कि भाई बताओ बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, अगर आप मुझसे पूछते कि टाइम इज इक्वल टू जीरो पे वेलोसिटी कितनी थी, तो वो वाली वैल्यू हो जाती six multiplied by zero plus six. अगर आप मुझसे पूछ रहे हैं time is equal to 2 second के ऊपर कितनी वेलोसिटी है, तो मुझे यहाँ पर सिर्फ टाइम को 2 की, अ, वैल्यू से सब्सटीट्यूट करना है, वैल्यू आ गई 18 मीटर पर सेकेंड। तो एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी में कंसेप्ट्स हैं, लेकिन इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी में तो सिर्फ मैथमेटिक्स है। तो एक पल पे जो वेलोसिटी है वो मेरी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है और इसी का मैग्नीट्यूड तुम्हें इंस्टेंटेनियस स्पीड देता है। जैसे कि if I have to bring one more question, है ना, देखिएगा, मानो बच्चों अब की बार ना मैं यहाँ पर एक और क्वेश्चन लेके आऊँ, मैं तुम्हें अब की बार ये बोल रही हूँ कि वेलोसिटी जिस तरीके से टी टाइम से वेरी कर रही है उसकी इक्वेशन ये है। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ वेलोसिटी की value time is equal to 1 second पे बताओ। अब कोई बच्चा इसकी डिफरेंशिएशन करने लग जाए, ऐसे काम मत करना। The reason that you make silly mistakes is because you are not paying attention to what is asked and what is given.
अगर तुमसे वेलोसिटी एक पल पे पूछी हुई है और इक्वेशन भी दी हुई है कि इस पल पे इतनी वेलोसिटी है, तो वो पल सब्सटीट्यूट कर दो। ये देखो जो बच्चे पांच का आंसर दे रहे हैं, या नहीं नहीं पांच तो सही आंसर है। हाँ जी, डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन तुम्हारे दिमाग में पहला थॉट नहीं होना चाहिए। तुम्हारे दिमाग में पहला थॉट ये होना चाहिए कि भाई अगर मैं वेलोसिटी को किसी भी टाइम पे निकालना चाहती हूँ तो मुझे चाहिए वेलोसिटी टी टाइम के ऊपर कैसे डिपेंड करती है। अगर गिवन है वेल एंड गुड, नहीं गिवन है तो हम निकाल लेंगे। जैसे कि यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन गिवन थी, बस टाइम के साथ डिफरेंशिएशन करना था और वेलोसिटी की इक्वेशन आ गई। यहाँ पर वेलोसिटी की इक्वेशन ही गिवन थी तो हमें कुछ करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं पड़ी, सीधा सीधा टाइम को सब्सटीट्यूट कर दिया, पांच आंसर आ गया। तो इंटीग्रेशन करना है या डिफरेंशिएशन करना है, अगर ये दिमाग में आपके पहला थॉट आ रहा है आपको काइनेमेटिक्स नहीं आएगी। क्या पूछा गया है डिफाइन करो। मुझसे पूछा हुआ है वेलोसिटी इस टाइम पे कितनी है, तो मुझे एक ऐसी इक्वेशन चाहिए जो मुझे ये बता रही हो कि किस टाइम पे कितनी वेलोसिटी होती है, और वो इक्वेशन है मेरे पास। नहीं हो तो दिक्कत है। हाँ जी, बहुत क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, अभी तो सिर्फ हम लोग कंसेप्चुअल क्लैरिटी के ऊपर फोकस करें। I am hoping this is clear as well everyone. Everyone will like the session. जिन जिन बच्चों ने अभी तक सेशन नहीं लाइक किया है, बच्चों फटाफट से सेशन को लाइक करो। दो घंटे सात मिनट हो चुके हैं इस क्लास को, ठीक है, twenty three minutes more to go. साढ़े नौ बजे क्लास नहीं एंड करूंगी, दो और आधे घंटे में क्लास एंड करूंगी। सात बज के वट एवर मिनट के ऊपर मैं आई थी, दो घंटे सात मिनट की क्लास अभी हमारी हो चुकी है। और देखो काइनेमेटिक्स कितना कवर कर लिया है, क्योंकि काइनेमेटिक्स नहीं, this is motion in one dimension. One dimension में चीजें कितनी रिस्ट्रिक्टेड है, आप सिर्फ एक ही लाइन में घूमते रहते हैं। हाँ जी, लाइक करेंगे सारे के सारे बच्चे इस सेशन को। और अब हम करते हैं आगे रिज्यूम। अब की बार हम लोगों ने देखा, देखो कैसे स्टोरी लाइन किस तरीके से, क्योंकि motion in one dimension, motion in two dimension का बेसिस है। तो हमने देखा कि बॉडी जब भी मूव करती है ना, तो जैसे वो मूव कर रही है उसको मैं दो तरीके से डिफाइन कर सकती हूँ, एक डिस्टेंस की टर्म्स में, एक डिस्प्लेसमेंट की टर्म्स में। किस रेट से वो मूव कर रही है उसको भी मैं दो टर्म्स में डिफाइन कर सकती हूँ, एक स्पीड की टर्म्स में, एक वेलोसिटी की टर्म्स में। किस रेट से उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है उसको भी मैं दो टर्म्स में डिफाइन कर सकती हूँ, लेकिन एक ही टर्म में करेंगे जो कि है एक्सेलरेशन। जैसे कि हमने देखा बॉडी मूव कर रही है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट डिफाइन किया जाता है, बॉडी किस रेट से मूव की कर रही है एवरेज वेलोसिटी और एवरेज स्पीड डिफाइन किया जाता है, स्पीड और वेलोसिटी डिफाइन किया जाता है। अब मैं बोल रही हूँ कि स्पीड की वैल्यू या फिर वेलोसिटी की वैल्यू किस रेट से चेंज हो रही है उसके लिए एक्सेलरेशन आ गया, तो चीज़ें तो चेंज हुई नहीं ना। अगर मुझे ये समझ आ गया कि डिस्प्लेसमेंट चेंज कैसे होता है और फिर कैसे वेलोसिटी आती है, तो कैसे वेलोसिटी के चेंज होने से एक्सेलरेशन आएगा, वो बड़ी बात थोड़ी है।
सो एक्सेलरेशन क्या है? एक्सेलरेशन एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जो आपको बताती है कि वेलोसिटी टाइम के साथ कैसे चेंज हो रही है। जैसे कि जब वेलोसिटी नहीं है तो डिस्प्लेसमेंट नहीं है, जब वेलोसिटी है तो डिस्प्लेसमेंट है, जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी है उस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है। सेम चीज, अगर एक्सेलरेशन नहीं है तो वेलोसिटी में चेंज नहीं है, अगर एक्सेलरेशन है तो वेलोसिटी में चेंज है। जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है उसी डायरेक्शन में वेलोसिटी में चेंज है। Acceleration will not be in the direction of velocity. ध्यान से सुनिए, acceleration will be in the direction of velocity. Acceleration will be in the direction of, not in the direction of velocity, acceleration will be in the direction of change in velocity. Velocity जिस डायरेक्शन में चेंज होती है उस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन आता है। तुम्हारे दिमाग ने अभी ऐसा सोचना सीखा है कि जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है, मतलब जिस डायरेक्शन में चेंज इन पोजिशन है, उस डायरेक्शन में वेलोसिटी आ जाते हैं। वैसे जिस डायरेक्शन में चेंज इन वेलोसिटी है उस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन आ जाता है। अगर आप एक्सेलरेशन को एक टाइम इंटरवल के लिए डिफाइन करते हैं, देखो दोबारा से बिल्कुल सेम चीज़ है, अगर आप एक्सेलरेशन को एक टाइम इंटरवल के लिए डिफाइन करते हैं कि जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूं डेल्टा टी के टाइम इंटरवल में कितना एक्सेलरेशन है, तो तुम देखोगे उस टाइम इंटरवल में कितना वेलोसिटी में चेंज आया है डिवाइडेड बाय वो वाला टाइम इंटरवल कितने टाइम का है। अगर आपसे पूछा जाए ये वाले टाइम के ऊपर बताओ, इस इंस्टेंट के ऊपर बताओ, ठीक है, तुम्हें ये नहीं बोला जा रहा है इतने सेकंड से इतने सेकंड के बीच में कितना एक्सेलरेशन है, तुम्हें बोला जा रहा है इस टाइम पे कितना एक्सेलरेशन है, तो तुम क्या करोगे, एक्सेलरेशन की इक्वेशन निकालोगे टी टाइम के साथ। कैसे निकालोगे? वेलोसिटी की जो इक्वेशन है टी टाइम के साथ उसका डिफरेंशिएशन करके। बिल्कुल सेम अभी जो हम लोगों ने एवरेज वेलोसिटी और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी किया ना, सेम चीज ही तो है, क्या नया बताया। एवरेज वेलोसिटी था, बॉडी ने कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया टी टाइम में divided by T time. Average acceleration आ गया, बॉडी ने कितना चेंज इन वेलोसिटी शो किया टी टाइम में डिवाइडेड बाय टी टाइम। क्योंकि एवरेज और इंस्टेंटेनियस काइनेमेटिक्स से नहीं एसोसिएटेड है, बहुत ही जनरल टर्म्स हैं। जैसे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी था, इस टाइम के ऊपर बॉडी का रेट ऑफ मोशन क्या है, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन भी यही है कि इस पॉइंट के ऊपर वेलोसिटी किस रेट से चेंज हो रही है, which is D V by D T. जैसे वेलोसिटी था in the direction of displacement, acceleration भी direction of change in velocity में होगा। जैसे कि मानो अगर मैं तुम्हें बोलूं कि यही चार सिनेरियोज हो सकते हैं वन डायमेंशन में, मानो बॉडी ऐसे मूव करिए चार मीटर पर सेकेंड, पांच मीटर पर सेकेंड, छह मीटर पर सेकेंड।
ठीक है, या फिर ऐसे चार मीटर पर सेकेंड, तीन मीटर पर सेकेंड, दो मीटर पर सेकेंड, यही चार सिनेरियोज पॉसिबल हैं वन वन डायमेंशन में। ऐसे मूव करिए, चार मीटर पर सेकेंड, तीन मीटर पर सेकेंड, दो मीटर पर सेकेंड, या फिर ऐसे मूव करिए, चार मीटर पर सेकेंड, पाँच मीटर पर सेकेंड, छः मीटर पर सेकेंड। मैं तुमसे पूछूँ डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन बताओ क्या है, तो डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन है जिस डायरेक्शन में धक्का लगता है, इतना तुम्हें सोचना भी नहीं है। Direction of acceleration, direction of force same direction में होगा, F is equal to M A तो सभी जानते हैं। तो तुम बस ये देखो कि धक्का किस डायरेक्शन में लगा है। जैसे कि बॉडी पहले इस डायरेक्शन में मूव कर रही थी, ले-, लेकिन अब इस डायरेक्शन में तेजी तेजी से मूव कर रही है, मतलब ऑब्वियस सी बात है धक्का इस डायरेक्शन में लगा है, मतलब एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में है। अगर बॉडी मानो पहले ऐसे चार मीटर पर सेकेंड से मूव कर रही थी, लेकिन अब वो स्लो डाउन कर रही है, मतलब बॉडी ऐसे तेजी तेजी से मूव कर रही थी लेकिन उसको धक्का लगा ऐसे, तो अब की बार जो एक्सेलरेशन है वो इस डायरेक्शन में है। कॉम्प्लेक्स नहीं करना है, we need to make it easier for us to get to the answer. अगर मानो पहले बॉडी चार मीटर पर सेकेंड से मूव करती है, अब धीरे धीरे होती जा रही है, मतलब धक्का ऐसे लग रहा है, तुम ऐसे भाग के आ रहे थे, तुम्हारे दोस्त ने तुम्हें धक्का दिया तो तुम्हारी स्पीड हुई ना डिक्रीज, तो अब तुम देख पा रहे हो कि धक्का इस डायरेक्शन में लगा होगा तो एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में है। पहले तुम चार मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहे थे, फिर तुम भागने लग गए, फिर तुम और भागने लग गए, मतलब तुम इसी डायरेक्शन में तुम्हारे ऊपर धक्का लगा है तो एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में है। So what I want to say is, please pay attention, what I want to say is when acceleration is in the direction of velocity, speed increases. देखना, when acceleration is in the direction of velocity, concepts clear कीजिए, when acceleration is in the direction of velocity, speed increases. जिस स्पीड के साथ बॉडी मूव कर रही है वो वाली स्पीड इंक्रीज हो गई कि बॉडी इस डायरेक्शन में मूव कर रही थी और इसी डायरेक्शन में धक्का लग गया तो तेजी से मूव कर रही है। बॉडी इस डायरेक्शन में मूव कर रही थी, इसी डायरेक्शन में धक्का लग गया तो बॉडी तेजी से मूव कर रही है। मतलब when velocity is negative but acceleration is also negative, speed increases. When velocity is positive and acceleration is positive, speed increases. बच्चों को ये नहीं पता होता, यही कंसेप्चुअल क्लैरिटी मैं बोल रही हूँ। बच्चों को लगता है पॉजिटिव एक्सेलरेशन का मतलब बॉडी की स्पीड इंक्रीज हो रही है, नेगेटिव एक्सेलरेशन का मतलब बॉडी की स्पीड डिक्रीज हो रही है। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जब वेलोसिटी पॉजिटिव है और एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव है, स्पीड इंक्रीज होगी। जब बॉडी की वेलोसिटी नेगेटिव है और एक्सेलरेशन भी नेगेटिव है तब भी स्पीड इंक्रीज होगी। अगर बॉडी की बॉडी एक्स की डायरेक्शन, पॉजिटिव एक्स की डायरेक्शन में जा रही है और पॉजिटिव एक्स की डायरेक्शन में ही धक्का लग रहा है तो तेजी तेजी से मूव करेगी। अगर बॉडी नेगेटिव एक्स की डायरेक्शन में जा रही है, नेगेटिव एक्स की डायरेक्शन में ही धक्का लग रहा है तो तेजी तेजी से मूव करेगी।
वैसे ही है ना, उसी तरीके से अगर मानो बॉडी जिस डायरेक्शन में मूव कर रही है, अगर मानो एक्सेलरेशन उसको सपोर्ट ना करे, है ना, ये दोनों सिनेरियोज भी देखो। When acceleration is opposite to velocity, when acceleration is opposite to velocity, तो अब की बार जो स्पीड है ऑब्वियसली बात, ऑब्वियसली बात है डिक्रीज करेगी कि भाई बॉडी एक्स के डायरेक्शन में मूव कर रही थी, क्यों तुमने धक्का लगाया नेगेटिव एक्स की डायरेक्शन में, या फिर बॉडी जब नेगेटिव एक्स की डायरेक्शन में मूव कर रही थी क्यों तुमने धक्का लगाया यार पॉजिटिव एक्स की डायरेक्शन में। तो ऐसे में जो स्पीड है डिक्रीज करती है। तो मानो जब मेरे पास वेलोसिटी पॉजिटिव है लेकिन एक्सेलरेशन नेगेटिव हो जाए तब स्पीड डिक्रीज करती है, जब वेलोसिटी नेगेटिव है और एक्सेलरेशन पॉजिटिव हो जाए तब स्पीड डिक्रीज करती है। ये रटने वाली चीजें नहीं है, ये रटने वाली चीज नहीं है। अगर आप जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में आप पे धक्का भी लगे तो तेजी तेजी से मूव करोगे। अगर आप जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में आपको धक्का लगे, इस डायरेक्शन में धक्का लगे, इस डायरेक्शन में धक्का लगे, तो आप धीरे धीरे मूव करोगे। So I am hoping acceleration के पॉजिटिव होने का मतलब और एक्सेलरेशन के नेगेटिव होने का मतलब तुम्हें क्लियर हो चुका है, क्योंकि एक्सेलरेशन के पॉजिटिव होने का मतलब स्पीड में इंक्रीज आना और एक्सेलरेशन के नेगेटिव होने का मतलब स्पीड में डिक्रीज आना नहीं होता। ठीक है, अब मानो अगर मैं एवरेज एक्सेलरेशन की बात करूं तो देखो एवरेज एक्सेलरेशन क्या था बच्चों हमारे पास, हमने ये सीखा कि एवरेज एक्सेलरेशन क्या है। एवरेज एक्सेलरेशन है वेलोसिटी में कितना चेंज आया है टी टाइम में डिवाइडेड बाय टी टाइम, यही था। देख लो फटाफट से। इंस्टेंटेनियस की कोई दिक्कत नहीं है, जैसे कि मैं तुम लोगों को इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन के ऊपर क्वेश्चन कराऊं, ये क्या हो रहा है, तो उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं आएगी, उसके ऊपर भी चलेंगे। सबसे पहले एक बार जरा सा एवरेज एक्सेलरेशन के बारे में बात करते हैं। जस्ट वन सेकेंड, हाँ जी एक मिनट, हाँ। Okay, so coming back to what I wanted to discuss, मैं सबसे पहले एवरेज एक्सेलरेशन के बारे में बात करना चाहूँगी। तो मैं तुम्हें कह रही थी कि मानो तो मैं तुम्हें ये बोलूँ कि कितना वेलोसिटी में चेंज आया है, तो तुम बोलोगे कि दी ये तो ईजी है, देखो ना कितना वेलोसिटी में चेंज आया है टी टाइम में, वो मेरे पास आ जाएगा एक्सेलरेशन मल्टीप्लाइड बाय टाइम। तो तुम यही करोगे जब कांस्टेंट एक्सेलरेशन है। जब कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो तुम सिंपली मल्टीप्लाई कर सकते हो, क्योंकि मानो अगर मैं तुम्हें बोलूं एक्सेलरेशन दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, मतलब दो मीटर पर सेकेंड की स्पीड चेंज हो रही है एक सेकेंड में, तो ऑब्वियस सी बात है चार मीटर पर सेकेंड की स्पीड चेंज होगी दो सेकेंड में, तो ऑब्वियस सी बात है छः मीटर पर सेकेंड की स्पीड चेंज होगी तीन सेकेंड में।
तो जब मेरे पास कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो मल्टीप्लिकेशन करने से काम चल जाएगा, लेकिन जब वेरिएबल एक्सेलरेशन हो ना तब इंटीग्रेशन करोगे। कि मानो अगर मैं तुमसे पूछूँ टी टाइम में बताओ कितना वेलोसिटी में चेंज आया है, लेकिन मैं तुम्हें एक वेरिएबल एक्सेलरेशन दे दूँ तो उस वेरिएबल एक्सेलरेशन की तुम्हें इंटीग्रेशन करनी पड़ेगी टाइम के साथ, ताकि तुम ये निकाल पाओ कि जीरो से लेके टी टाइम तक कितना चेंज आया है वेलोसिटी में। जैसे कि मानो एक क्वेश्चन की हेल्प से करा दूं तो बेहतर रहेगा। मानो मैं तुम्हें बोलूं एक्सेलरेशन ना छः मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, देखना बच्चों, मैं तुम्हें बोलूं एक्सेलरेशन छः मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी इतनी थी, तो बताओ वेलोसिटी दो सेकेंड में कितनी है। तो तुम देख पा रहे हो मैं जीरो से लेके दो सेकेंड में जा रही हूँ ना, ध्यान देना कंसेप्ट के ऊपर फोकस करना। अभी कितने घंटे की क्लास हो गई, दो घंटे अठारह मिनट की क्लास हो चुकी है, बारह मिनट अभी रहते हैं, प्लीज फोकस कीजिए। तो हम time is equal to zero से लेके time is equal to two second तक जा रहे हैं। आपने मुझे क्या किया, आपने मुझे इनिशियल वेलोसिटी दे दी और आप मुझसे फाइनल वेलोसिटी पूछ रहे हैं, तो मुझे चेंज इन वेलोसिटी चाहिए ना। तो चेंज इन वेलोसिटी निकालना बहुत ईजी है जब कांस्टेंट एक्सेलरेशन हो। तुम सिर्फ बोल दो कि भाई देखो कांस्टेंट एक्सेलरेशन है छः मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का, और इस कांस्टेंट एक्सेलरेशन में बॉडी अगर दो सेकेंड के लिए मूव करती है तो स्पीड में चेंज आता है बारह मीटर पर सेकेंड से। तो पहले दस था, पहले जो वेलोसिटी थी वो दस थी, फिर वेलोसिटी में चेंज आ गया बारह मीटर पर सेकेंड का, तो ऑब्वियस सी बात है फाइनल वेलोसिटी मेरे पास बाईस मीटर पर सेकेंड हो गई। क्या तुम लोगों ने लॉजिक लगाया बताना? अगर मेरे पास इनिशियल वेलोसिटी दस है, बॉडी बार बॉडी की वेलोसिटी बारह से चेंज हो रही है, जैसे कि पहले तुम्हारे दस मार्क्स आ रहे थे, फिर तुम्हारे मार्क्स में बारह से चेंज आ गया, तो अब तुम्हारे मार्क्स बाईस आ रहे हैं। तो इनिशियल वेलोसिटी दस थी, बारह से चेंज आ गया, फाइनल वेलोसिटी बाईस हो गई। मैं तुम्हें बोलूँ कंसेप्ट में डिफरेंस नहीं है, मैथमेटिकल अप्रोच में डिफरेंस है। अब भी यहाँ पर देखो, अब की बार मैंने तुम्हें क्या बोला कि तुम time is equal to zero से लेके time is equal to two तक जा रहे हो। Time is equal to zero के ऊपर वेलोसिटी है दस metre per second, time is equal to two के ऊपर मैं वेलोसिटी पूछ रही हूँ। लेकिन अब की बार मैंने एक्सेलरेशन तुम लोगों को वेरिएबल दे दिया, अब की बार मैंने तुम्हें बोला एक्सेलरेशन है सिक्सटी, तो because ये वेरिएबल एक्सेलरेशन है मल्टीप्लिकेशन से काम नहीं चलेगा। अब की बार अगर आपको चेंज इन वेलोसिटी निकालना है तो आप एक्सेलरेशन की इंटीग्रेशन करेंगे टाइम के साथ। So I just want to use two statements to make all of you understand this. Constant acceleration की वजह से टी टाइम में चेंज इन वेलोसिटी निकालना चाहते हो तो मल्टीप्लिकेशन से काम चल जाएगा। वेरिएबल एक्सेलरेशन की वजह से निकालना चाहते हो अगर जीरो से लेके टी टाइम में कितना वेलोसिटी में चेंज आए, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा।
ठीक है, तो अब तुम देखो सिक्स टी से इंटीग्रेशन करना पड़ेगा मुझे, तो मैंने इंटीग्रेशन अभी सिखाया है कि पावर एक से बढ़ जाएगी, न्यू पावर डिवीजन में आ जाएगी, तो ये मेरे पास आ गया थ्री टी स्क्वायर। जीरो से लेके हम लोग कितने टाइम तक जा रहे हैं, टू सेकेंड तक जा रहे हैं, तो upper limit minus lower limit, upper limit आ गया थ्री मल्टीप्लाइड बाई टू का स्क्वायर, लोअर लिमिट मेरे पास आ गया थ्री मल्टीप्लाइड बाई जीरो का स्क्वायर। ऐसे करते हैं अपर लिमिट और लोअर लिमिट करके, तो ये वाली वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, बारह मीटर पर सेकेंड। इत्तेफाक है सेम आंसर आया है, ठीक है जी, जरा सा देख लीजिएगा, ये इत्तेफाक है सेम आंसर आया है। कभी तुम्हें लगे कि हमेशा ऐसा होगा, हमेशा ऐसा नहीं होगा। तो तुम देखो वेलोसिटी जो थी पहले दस थी, वेलोसिटी में चेंज आ गया बारह मीटर पर सेकेंड का, तो ऑब्वियसली बात है फाइनल हो गई मेरे पास कितने, बाईस metre per second. Focus on the concept, practice session नहीं है ये, मैं तुम्हें कंसेप्ट समझाना चाहती हूँ, ठीक है जी। एक बार जरा सा देख लीजिए। I am hoping इसमें किसी भी बच्चे को कोई भी दिक्कत नहीं है। कंसेप्ट पकड़ने हैं, हम एक और आधे घंटे की अभी प्रैक्टिस करने वाले हैं दोपहर को तीन बजे बैठ के। कंसेप्ट पकड़ो ताकि उन क्वेश्चंस में जो कंसेप्ट अप्लाई हो, उन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए जब मैं तुम्हें बताऊं कि ये क्वेश्चन ऐसे किया जाता है, ये क्वेश्चन ऐसे किया जाता है, तो तुम्हें वो समझ आए। देयर इज अ रीजन कि ये वाले सेशंस के बाद मैं डीपीपी नहीं देती हूँ। There is a reason practice sessions के बाद ही मैं डीपीपी देती हूँ, क्योंकि प्रैक्टिस सेशन के बाद ही ए, एक टीचर जितना कर सकता है कि तुम्हारी क्वेश्चन सॉल्विंग एबिलिटी बढ़े वो हो जाए। ये सिर्फ कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए है, ठीक है। I am hoping this is clear कि अगर मेरे पास एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन हो जिसकी वजह से टी टाइम में मैं चेंज इन वेलोसिटी निकालना चाहती हूँ तो सिंपल मल्टीप्लिकेशन करना है, लेकिन अगर वेरिएबल हो तो मुझे इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। अब देखिएगा, अब मानो मैं तुम्हें यहाँ पर ना आ, ये सब ये क्वेश्चंस वगैरह, चलो हमारे पास ऑलरेडी एक प्रैक्टिस सेशन है, तो ये अभी आई एम होपिंग तुम लोगों को समझ आ चुका है वेलोसिटी क्या होता है, तुम्हें समझ आ चुका है एक्सेलरेशन क्या होता है, तुम्हें समझ आ, आ चुका है स्पीड क्या होता है, तुम्हें ये फिजिकल क्वांटिटीज इतनी समझ आ चुकी है कि जब मैं तुम्हें तीन बजे इसके ऊपर क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊं तो तुम्हारे दिमाग में ये ना आए कि यार एक्सेलरेशन क्या होता था, कांस्टेंट एक्सेलरेशन की वजह से क्या करते थे, वेरिएबल एक्सेलरेशन की वजह से क्या करते थे, दैट ऑल इज क्लियर, ठीक है। अब मैं तुम लोगों को बचा बताना चाहती हूँ काइनेमेटिक इक्वेशंस के बारे में, क्योंकि ये काइनेमेटिक इक्वेशंस हम सिर्फ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए करते हैं। ये वो इक्वेशंस है जो आप क्लास इलेवेंथ से पहले करते हैं। V is equal to U plus A T, V square minus U square is equal to two A S, S is equal to U T plus half A T square. एक बच्चे ने बोला कि दी एक क्वेश्चन एक बार जरा सा इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन पे भी करा दो, तो यार this is like simply wasting the time. देखना, मानो मैं तुम्हें ये इक्वेशन दे दूं, वेलोसिटी की वैल्यू आ गई four T square plus ten T, मैं तुम्हें बोलूं एक्सेलरेशन की वैल्यू वन सेकेंड पे कितनी हो गई, ये कोई क्वेश्चन है करने लायक कंसेप्चुअल क्लैरिटी वाली क्लास में? ऑब्वियसली बात है ऐसे क्वेश्चन तीन बजे तो करेंगे ही करेंगे। अभी तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकालना सीखा है डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन से, तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन निकालना वेलोसिटी की इक्वेशन से क्या बड़ी बात है, नहीं किया हम लोगों ने। डिस्प्लेसमेंट से वेलोसिटी तक आए तो हैं, वेलोसिटी से एक्सेलरेशन तक ऐसे ही तो जाना है कि तुमसे पूछा जाए कि भाई कितना एक्सेलरेशन है वन सेकेंड पे, तो तुम्हें चाहिए एक्सेलरेशन की इक्वेशन टी टाइम के साथ। तो तुम क्या करोगे, वेलोसिटी की डिफरेंशिएशन करोगे टी टाइम के साथ। तो वेलोसिटी की इक्वेशन तुम लोग की डिफरेंशिएशन कर दो टी टाइम के साथ, ये मेरे पास आ जाता है एट टी प्लस टेन। तो जब मेरे पास ये इक्वेशन आ गई कि एक्सेलरेशन टी टाइम के ऊपर कैसे वेरी कर रहा है, अब मैं किसी भी टाइम के ऊपर एक्सेलरेशन निकाल सकती हूँ। जैसे कि देखो मैं यहाँ पर अगर time is equal to one second put कर दूँ तो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाती है eight times of one plus ten metre per second square. ठीक है, एक बार जरा सा देख लीजिए। नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं काइनेमेटिक इक्वेशंस। देखिएगा काइनेमेटिक इक्वेशंस क्या टॉपिक है। Kinematic equations, v is equal to u plus a t, v square minus u square is equal to two a s, s is equal to u t plus half a t square. तो इसके अंदर कंसेप्ट मैं तुम्हें क्या बता सकती हूँ, सिर्फ अप्रोच बता सकती हूँ। और तो ये ऐसा टॉपिक है ना जो सिर्फ क्वेश्चन बेस्ड है। देयर इज अ रीजन मैंने तुम्हें बोला था कि motion in 1D को मैं एक घंटे में कंप्लीट करा दूंगी, 45 मिनट्स में कंप्लीट करा दूंगी, क्योंकि ज़्यादातर कंसेप्ट्स बहुत कम है यहाँ पे, कंसेप्ट्स के एप्लीकेशंस जो हैं क्वेश्चंस में वो ज़्यादा हैं, तो उसके लिए हमारे तीन बजे वाला सेशन है। तो मैं तुम्हें बोलूँ now that you have a vague picture in your head, velocity क्या होता है, एक्सेलरेशन क्या होता है, तो इन तीन इक्वेशंस के बारे में तुम लोग ऑलरेडी जानते हो। बात अब बताऊँ क्या है कि दी इक्वेशन के बारे में तो जानते हैं, सॉल्व नहीं करना आता। हम क्या करते हैं ना, हम पॉजिटिव नेगेटिव में दिक्कत कर देते हैं, ठीक है, हमारे साइन कन्वेंशंस में दिक्कत हो जाते हैं, हमें पता नहीं लगता कौन सी इक्वेशन कब लगती है। तो ये कैसे समझ आएगा इक्वेशन कैसे लगती है, that is practice, this is not a practice session. अभी के लिए मैं तुम्हें बता सकती हूँ सिर्फ इतना कि साइन कन्वेंशंस में कैसे ना दिक्कत हो। So things are pretty basic. देखो अगर मानो तुम कभी भी किसी भी इक्वेशन का इस्तेमाल करते हो, मानो तुम लोग ये वाली इक्वेशन का इस्तेमाल कर रहे हो और तुम ये वाली इक्वेशन से एक्सेलरेशन निकालना चाहते हो, so the way of solving is आप अपना साइन कन्वेंशन डिसाइड कीजिए, उस साइन कन्वेंशन के हिसाब से सबको सब्सटीट्यूट कीजिए, इसका आंसर आप ही के साइन कन्वेंशन में आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, सिर्फ इसी के ऊपर मैं 45 मिनट्स क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगी तुम्हें, लेकिन अभी ध्यान दो कंसेप्ट के ऊपर जो मैं सिखाना चाहती हूँ, ठीक है। मैं तुम्हें कह रही हूँ कि कभी तुम, कभी भी तुम किसी भी इक्वेशन का इस्तेमाल कर रहे हो, मानो तुम लोग ये वाली इक्वेशन का इस्तेमाल कर रहे हो, तो जिस चीज़ को निकालना चाहते हो ना इस इक्वेशन से, उस चीज़ को बिल्कुल मत छेड़ना। जैसे कि मानो तुम यहाँ पर एक्सेलरेशन को निकालना चाहते हो, तो एक्सेलरेशन को बिल्कुल नहीं छेड़ोगे, तुम अपने साइन कन्वेंशंस डिसाइड करो, इन सारी के सारी चीज़ों को अपने साइन कन्वेंशंस में सब्सटीट्यूट करो, आंसर तुम्हें अपने साइन कन्वेंशंस में मिलेगा।
बाकी I am hoping सब बच्चों को अच्छे से पता है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हमेशा नीचे की डायरेक्शन में लगता है। हाँ जी, देखिएगा जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है वो हमेशा नीचे की डायरेक्शन में लगता है, जिसकी वैल्यू आ जाती है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो अगर मानो मुझे मैग्नीट्यूड लिखना हो तो मैं सिंपली सिंपली 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लिखूंगी। अगर आप मुझे मानो वेक्टर की फॉर्मेट में बोलते हैं तो 10 का मैग्नीट्यूड है, नेगेटिव जे कैप की डायरेक्शन है, है ना। जैसे कि मानो मैं इसकी हेल्प से एक दो क्वेश्चंस कराती हूँ। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई मेरे पास एक टावर था, 20 मीटर का टावर था, मैंने क्या किया, एक बॉडी को 10 मीटर पर सेकेंड से ऊपर फेंका, अब वो इस तरीके से ग्राउंड को हिट कर रहा है। तो तुमसे यहाँ पर यही पूछा जाएगा कि भाई बताओ कितनी वेलोसिटी से वो ग्राउंड को हिट कर रहा है। तो देखो अप्रोच कैसे किया जाता है बच्चों, कंसेप्ट के ऊपर बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। तो सबसे बेस्ट वे बताऊं क्या होता है, और मेरे जितने भी पेड प्लेटफॉर्म के स्टूडेंट्स हैं उनको भी मैंने सेम चीज़ बताई थी। सबसे बेस्ट होता है साइड में लिख लो क्या क्या चीज़ें गिवन है और क्या क्या चीज़ें निकालनी है। जैसे कि तुम देख पा रहे हो तुम्हारे पास इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, है ना, ये इनिशियल पॉइंट था, ये फाइनल पॉइंट था, तो तुम्हारे पास डिस्प्लेसमेंट का वेक्टर भी तो है, तो तुम्हारे पास डिस्प्लेसमेंट भी गिवन है। मोशन अंडर दी ग्रेविटी है, मुझे ऐसे अच्छे से पता है एक्सेलरेशन 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का नीचे की डायरेक्शन में लग रहा है, तो एक्सेलरेशन भी है। v की वैल्यू पूछी गई है, जैसे लिख दोगे ना तुम्हारे दिमाग में क्लिक कर जाएगा कौन सी इक्वेशन का इस्तेमाल होना चाहिए। So this is a mental way, this is a way of getting to the decision that which equation to use faster. लिख दो साइड में क्या क्या चीज़ें प्रोवाइडेड है और क्या चीज़ पूछी गई है। इसको जैसे ही मैं देखती हूँ ऊपर से नीचे तो मेरे पास एक ही इक्वेशन आती है, v का स्क्वायर माइनस u का स्क्वायर इज टू ए एस। अब मैंने क्या बोला, कोई भी साइन कन्वेंशन ले लो, जैसे कि मानो मैं जनरली यही साइन कन्वेंशन लेती हूँ, ग्राउंड से ऊपर पॉजिटिव लूंगी, ग्राउंड से मतलब ऊपर की डायरेक्शन को पॉजिटिव, नीचे की डायरेक्शन को नेगेटिव लूंगी। अब मैंने ये वाली इक्वेशन से बात की, मैंने इस इक्वेशन को बोला कि इक्वेशन तुमसे ना वेलोसिटी जाननी है, तो ये बोलेगा तो ठीक है इसको बिल्कुल मत छेड़ना और सारी चीज़ों को प्रॉपर साइन कन्वेंशन में सब्सटीट्यूट कर दो। मैंने बोला ठीक है, तो देखो मैंने v को बिल्कुल नहीं छेड़ा, v वैसे भी मैग्नीट्यूड के टर्म्स में है, u को अगर मैं सब्सटीट्यूट कर दूं तो 10 का स्क्वायर आ जाता है, एक्सेलरेशन को वेक्टर फॉर्म में सब्सटीट्यूट कर दूं तो नेगेटिव 10 आ जाता है, डिस्प्लेसमेंट को वेक्टर फॉर्म में सब्सटीट्यूट कर दूं तो नेगेटिव 20 आ जाता है। क्वेश्चंस नहीं कर रहे हैं, मैं तुम्हें बताती हूँ सॉल्व कैसे किया जाता है, कंसेप्चुअल क्लैरिटी क्या है। 45 मिनट्स क्वेश्चन प्रैक्टिस सिर्फ इन्हीं तीन इक्वेशंस के ऊपर होगी।
So this is what I am talking about. Write down in a tabular form, write down in a tabular form what all things are provided, what do you have to calculate. Generally उन्हीं को देख के तुम्हें पता लग जाएगा कि कौन सी इक्वेशन का इस्तेमाल करना है, क्योंकि इनके बीच में एक ही रिलेशनशिप है जो कि है ये। अब ये मैग्नीट्यूड के टर्म्स में, ये मैग्नीट्यूड की टर्म्स में, वेक्टर की टर्म्स में, वेक्टर की टर्म्स में। तो मैंने एक साइन कन्वेंशंस डिसाइड किए। मैंने सोचा ऊपर की डायरेक्शन को पॉजिटिव, नीचे की डायरेक्शन को नेगेटिव लूंगी। अब मैं बोल रही हूँ जिस चीज़ को तुम निकालना चाहते हो उसको मत छेड़ो, तो इसको मैंने बिल्कुल नहीं छेड़ा और सारी चीज़ों को प्रॉपर साइन कन्वेंशन में सब्सटीट्यूट कर दिया। वेक्टर था तो देखो नेगेटिव टेन, वेक्टर था तो नेगेटिव ट्वेंटी, ये सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड था तो टेन। अब mathematics, the mathematics is not the reason why you are not able to solve the questions. Mathematics is never the reason why you are not able to solve the questions. Velocity की वैल्यू आ जाएगी तुम्हारे पास टेन अंडर रूट फाइव, मैग्नीट्यूड की टर्म्स में आई है। ये देखो आपने v का मैग्नीट्यूड निकाला है तो आपको आंसर v के मैग्नीट्यूड के टर्म्स में मिला है। Let me give you one more question. मानो मैं तुम्हें बोलूं कि भाई m मास की बॉडी थी, मैंने उसको u की वेलोसिटी से ऊपर फेंका। मैं तुम्हें बोल रही हूँ, मानो m मास की बॉडी थी, मैंने उसको इस तरीके से 20 मीटर पर सेकेंड से ऊपर फेंका और मैं तुमसे पूछ रही हूँ बताओ कितनी मैक्सिमम हाइट वो राइज करेगा, कितनी मैक्सिमम हाइट वो राइज करेगा। तो तुम देखो ना, ये तुम्हारा इनिशियल पॉइंट है, ये तुम्हारा फाइनल पॉइंट है, यही है ना डिस्प्लेसमेंट। अब पॉजिटिव नेगेटिव में अगर अब भी दिक्कत है ना, you are complicating things और you are not simply thinking. तुम सोच ही नहीं रहे हो, तुम देख ही नहीं रहे हो। मैंने तो तुम्हें इतनी छूट दे दी, अपने साइन कन्वेंशंस का इस्तेमाल करो। तो मैं ऊपर पॉजिटिव लूंगी, नीचे नेगेटिव लूंगी, ग्राउंड से ऊपर ग्राउंड से नीचे नहीं, ऊपर की डायरेक्शन और नीचे की डायरेक्शन। तो तुम देख पा रहे हो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हमेशा नीचे की डायरेक्शन में लगता है, तो वो आ गया नेगेटिव। मैं देख पा रही हूँ ना कि भाई जो एक्सेलरेशन है दस के मैग्नीट्यूड का है लेकिन नेगेटिव की डायरेक्शन में। जो इनिशियल वेलोसिटी है, ठीक है, बीस के मैग्नीट्यूड की है, पॉजिटिव की डायरेक्शन में, ठीक है। और मुझे क्या निकालना है बच्चों, मुझे यहाँ पर क्या निकालना है, मुझे यहाँ पर निकालना है डिस्प्लेसमेंट। फाइनल वेलोसिटी भी तो है, मैक्सिमम हाइट के ऊपर बॉडी रेस्ट के ऊपर आ जाएगी ना, तो फाइनल वेलोसिटी भी मेरे पास है। तो मैं तुम्हें ये बोलती हूँ, तुम देखो तुम इक्वेशन कौन सी जर्नी के लिए लिखना चाहते हो, तुम ऐसा नहीं कर सकते, मतलब you have to decide what journey are you talking about. इसलिए लिख दो इनिशियल पॉइंट कौन सा है, फाइनल पॉइंट कौन सा है, तो तुम्हें पता लग गया तुम इक्वेशन ये वाली लाइन के लिए लिख रहे हो। तो इसका इनिशियल पॉइंट ये है, फाइनल पॉइंट ये है, तो डिस्प्लेसमेंट यही है ना। तो डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव की डायरेक्शन, तो डिस तो डिस्प्लेसमेंट ये है, एक्सेलरेशन ये है। हाईएस्ट पॉइंट, अगर ये वाला पॉइंट हाईएस्ट पॉइंट है, मतलब यहाँ पर आके बॉडी रुक गई ना, that is it. V is equal to V square minus U square is equal to two A S. देखो अब मैंने क्या बोला है, इक्वेशन से बात करूं, मैंने इस इक्वेशन से बात की, मैंने बोला इक्वेशन तुमसे डिस्प्लेसमेंट निकालना है, तो इक्वेशन बोलेगी डिस्प्लेसमेंट को बिल्कुल मत छेड़ना, तेरे ही साइन कन्वेंशंस में मैं आंसर कर दूंगी डिस्प्लेसमेंट का अगर वो वेक्टर है। मैंने बोला ठीक है, और सारी चीज़ों को सब्सटीट्यूट करने पे मैं चली तो ये आ गया जीरो का स्क्वायर, ये मेरे पास आ गया इनिशियल वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, ये आ गया टू टाइम्स द एक्सेलरेशन का वेक्टर, और ये मेरे पास आ गया डिस्प्लेसमेंट। तो ये मेरे पास कितना आया, negative four hundred, it is equal to negative twenty multiplied by displacement. Displacement आ गया पॉजिटिव ट्वेंटी मीटर। देखो तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ योर साइन कन्वेंशंस, मैंने तुम्हें इतनी खुली छूट दे दी, अपने साइन कन्वेंशंस, अपने साइन कन्वेंशंस डिसाइड करो, सब्सटीट्यूट अपने साइन कन्वेंशंस के हिसाब से करो। अगर तुम एक वेक्टर निकाल रहे हो तो आंसर तुम्हारे ही साइन कन्वेंशंस के हिसाब से आएगा। तो मेरे साइन कन्वेंशन से कि ऊपर की डायरेक्शन को पॉजिटिव लेना है, तो तुम यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो डिस्प्लेसमेंट है, मतलब मेरी जो इक्वेशन है, मेरा जो आंसर है, वो मुझे बता रहा है कि डिस्प्लेसमेंट आपके साइन कन्वेंशंस के में जो पॉजिटिव डायरेक्शन थी उस डायरेक्शन में आ रहा है ट्वेंटी के मैग्नीट्यूड का। This is not a practice session, we are discussing about the concepts. ठीक है, एक बार जरा सा देखिए, I am hoping things are extremely clear everyone. ठीक है, इसके ऊपर खूब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। आज की क्लास में हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ क्या किया है, कंसेप्ट्स किए हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर मैंने एक और आधा घंटा मोशन इन वन डायमेंशन में vectors को दिया है तो मोशन इन टू डायमेंशन में किसी और चीज को देंगे। तो ये मत समझना काइनेमेटिक ग्राफ्स रहता है, ठीक है, कि दी ने काइनेमेटिक ग्राफ्स नहीं कराया, क्यों नहीं करवाऊंगी। ये मत समझना कि दी ने रिलेटिव मोशन नहीं कराया है, क्यों नहीं कराऊंगी, डेफिनेटली करवाऊंगी ना। लेकिन सब मोशन इन वन डायमेंशन के साथ कैसे होगा, सब कैसे मोशन इन वन डायमेंशन के साथ होगा? मोशन इन वन डायमेंशन के साथ वेक्टर भी करा दूं, मोशन इन वन डायमेंशन के साथ ग्राफ्स भी करा दूं, मोशन इन वन डायमेंशन के साथ रिलेटिव मोशन भी करा दूं, ऐसे थोड़ी होता है, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें हम लोग करेंगे किसके साथ, मोशन इन टू डायमेंशन के साथ, and that is more productive, that is more productive. Relative motion one dimension और टू डायमेंशन का एक साथ खत्म हो सबसे प्रोडक्टिव होता है। कंसेप्ट तो सेम ही है ना। और ये बच्चों हमारी आज की जो क्लास है खत्म होती हुई, क्वेश्चंस टाइप्स इससे बहुत ज्यादा है। दो घंटे की प्रैक्टिस करेंगे बच्चों हम लोग आज तीन बजे। उन दो घंटों में आधा घंटा क्वेश्चन प्रैक्टिस होगा vectors के से एसोसिएटेड स्पेसिफिक, एक और आधा घंटा अ, हमारा होगा सिर्फ और सिर्फ अ, मोशन इन वन डी से, 1D से स्पेसिफिक। मैंने तुम्हें ये वाली क्लास में सिर्फ कंसेप्ट्स बताए हैं कि यही वो कंसेप्ट्स हैं, अगर तुम्हें ये कंसेप्ट पता है तो तुम किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के काबिल हो। अब क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं, कितने तरीके के क्वेश्चंस हैं, कितने तरीके के क्वेश्चन तुम्हारे फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, वो सारा का सारा हमारा तीन बजे वाला काम है।
लाइक कर देंगे सेशन को अगर कंसेप्चुअल क्लैरिटी आई है, क्योंकि बच्चों वही कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए हमारे सुबह सात बजे वाले सेशंस हैं। आई एम होपिंग तुम्हें बिल्कुल समझ आया है। हैशटैग डे टू का कमेंट कमेंट सेक्शन में कर देना। जिन जिन बच्चों ने क्लास पूरी अटेंड की है, हैशटैग डे टू का कमेंट कमेंट सेक्शन में कर देना। आज मैं टोटल 35 टू 40 क्वेश्चंस लेके आऊंगी और दो घंटे प्रैक्टिस करेंगे। 45 क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, दो घंटे प्रैक्टिस करेंगे 45 टू 50 क्वेश्चंस की, क्योंकि बीच में कंसेप्चुअल क्वेश्चंस भी होंगे। उसके बाद दूंगी डीपीपी, सारी डीपीपी भी सॉल्व हो जाएगी, तुम्हारे सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी सॉल्व हो जाएंगे। जो कॉम्प्लेक्स चीजें हैं उन कॉम्प्लेक्सिटी पे हमें जाना ही नहीं है, ठीक है। चलो, that is all everyone, thank you so much. Please like the session अगर ये सेशन पसंद आए, और मुझे सब बच्चों का कमेंट कमेंट सेक्शन में चाहिए। तीन हजार बच्चे बैठ रहे हैं, क्यों नहीं है तीन हजार कमेंट यार, क्यों नहीं है तीन हजार कमेंट? अपने टीचर को नहीं बताना चाहोगे तुम्हारी टीचर तुम्हारे लिए इतना इतना कर रही है और वो सिर्फ एक चीज़ एक्सपेक्ट करती है कि तुम बता जाओ कि तुम क्लास में आए थे ताकि मुझे अच्छा लगे, तो इतना अच्छा लगना तो मैं भी डिजर्व करती हूँ, ठीक है। That is all for this session everyone, thank you so much. ये हो गया motion in one dimension and vector के सारे के सारे concepts that you will ever need to understand the solution of any question, to approach any question. Let's learn that approach at 3 p.m. Bye-bye everyone. Goodbye to all of you. Subscribe to the channel. इस Telegram.